मुझा अच्छा अच्छा में सम या एडिशन करना तो आप पहले ही सीख चुके हैं आज हम आपको डी सम फॉर्मुले के बारे में बताएंगे डी सम फॉर्मुले की साहता से आप कोई भी कंडीशन या क्राइटिरियन के अधार पर डेटा बेस में से किसी एक स्पेसिफिक कॉलम के नंबर्स को एड़ करके उनका सम निकाल सकते हैं यह फॉर्मुला तब ज्यादा उपयोगी होता है जब आप किसी बड़े डेटाबेस पर काम कर रहे हों चलिए देखते हैं यह फॉर्मुला किस तरह काम करता है यहां हमने एक एक एक्जाम्पल डेटाबेस बनाया हुआ है इस डेटाबेस में एक स्टेशनरी स्टोर का डेटा है जिसमें सभी प्रोडक्ट्स की डीटेल्स यहां पर दी हुई है जैसे कि प्रोडक्ट्स के नाम वो किस कंपनी के हैं स्टॉक में उनके कितने बॉक्सेज हैं, हर बॉक्स की प्राइस कितनी हैं, एचेटरा उदारन के लिए यहां स्टोर में पारकर फाउंटेन पैन के 25 बॉक्सेज हैं और एक बॉक्स की कीमत 85 रुपए है इसी तरह दूसरे जो प्राइस हैं, उनकी डिटेल्स भी इस डिटाबेस में दी हुई है अब हमें ये जानना है कि फाउंटेन पैन के टोटल कितने बॉक्सेज स्टॉक में हैं जिनकी कीमत 80 रुपए से ज्यादा है तो उसके लिए हम दी सम फॉर्मूला टाइप करेंगे फॉर्मूला टाइप करने से पहले आपको जो भी कंडिशन फॉर्मूले में लगानी हैं उसे अलग से लिख लें जैसे कि हमने यहाँ पर लिखा वो फॉर्टेन पैन जिनकी कीमत 80 रुपए से ज्यादा हो कंडिशन की और डेटाबेस की हैडिंग्स सेम होनी चाहिए नहीं तो फॉर्मूला वैल्यू को रीद नहीं कर पाएगा जिस तरह कि यहाँ पर प्रॉडक्ट नेम है और यहाँ पर प्राइस पर बॉक्स है तो कंडिशन में भी हमने हैडिंग्स सेम रखी है अब हम यहाँ पर फॉर्मूला टाइप करेंगे इकुल टू का साइन लगाएंगे फिर टाइप करेंगे दी सम यह देखिए यहाँ पर फॉर्मूला आ गया है इस पर डबल क्लिक करके इसको ले लेंगे अब यहाँ पर ब्रैकेट में सबसे पहले है डेटाबेस इसके सबसे पहली लाइन इसकी हेडिंग की है जिसमें प्रोडक्ट नेम, कंपनी, बॉक्सेज, इन स्टॉक और प्राइस पर बॉक्स हैं यह हमने पूरा डेटाबेस सेलेक कर लिया है अब यहां पर जो डेटाबेस की रेंज है वो प्रोडक्ट नेम से शुरू होती है और यहां 85 छत्म होती है इसलिए हमारे डेटाबेस की रेंज जो यहां पर आई है वो है एमन से टीटी थृ तक यहें लिए से लेक्ट करने के बाद हम कॉमा लगाएंगे. नेकस्ट है फील्ड इसके लिए हमें वो कॉलम सिलेक करना है जिसमें से हमें डेटा को एड करना है इसके लिए हमें पूरा कॉलम सिलेक करने की ज़रूरत नहीं है केवल हैडिंग पर क्लिक करना है यहाँ पर हम बॉक्सेज इन स्टॉक जो हैडिंग है उस पर क्लिक करेंगे तो यह देखिए यहाँ पर सीवन लिखा हुआ आगया है अब हम इस सेल रेंज को सिलेक करके यानि यहाँ पर यह जो सीवन लिखा हुआ आया है इसको सिलेक करके एफ नाइन की प्रेस करेंगे अब यह देखिए यहाँ पर डबल इन्वर्टे कॉमास के अंदर बॉक्सेज इन स्टॉक लिखा हुआ आ गया है इसका मतलब इस कॉलम की सभी वैल्यू इसमें काउंट हो जाएंगी यहाँ पर हम रेंज सिलेक नहीं कर सकते थे इसलिए हमने ऐसा किया अब हम कॉमा लगाएंगे फॉर्मुले में आखिरी ओप्शन है क्राइटेरिया इसके लिए हमें वो कंडीशन सिलेक करनी है जिसके आधार पर हमें फील्ड या कॉलम के डेटा का सम निकालना है तो यह यहाँ पर हमने क्राइटेरिया लिखा हुआ है इसे हम सिलेक कर लेंगे और याद रखें कि इसे हेडिंग के साथ सिलेक करना है तो यह पूरी कंडीशन जो है उसको हमने सिलेक कर लिया है अब रैकेट क्लोज करके एंटर प्रेस कर देंगे यह देखिए यहाँ पर जो रिजल्ट आया है वो है 77 इसका मतलब कि वो फाउंटेंग पैन जिनकी कीमत 80 रुपए से ज्यादा है उनके टोटल 77 बॉक्से स्टॉक में है चलिए एक बार फिर से हम इस फॉर्मिले को लगाते हैं एक नई कंडीशन के साथ दूसरी कंडीशन हम यह लगाना चाहते हैं कि हमें उन पैंसिल्स का टोटल प्राइज मिले जिनके स्टॉक में 25 से कम बॉक्सेज हों तो यह यहाँ पर हमने कंडीशन लिग दी है प्रोडक्ट नेम में पैंसिल्स और बॉक्सेज इन स्टॉक लेस देन 25 अब यहाँ पर नीचे हम फार्मूला टाइप करेंगे एकवल टू का साइन लगा करके लिखेंगे दी सम यह फार्मूला यहाँ पर आ गया है इसको ले लेंगे सबसे पहले है डेटाबेस तो डेटाबेस सिल्क कर लेंगे अब कॉमा लगा करके field की heading select करेंगे जो है price per box price per box की जो heading यह उसको select कर लेंगे अब यह यहाँ पर D1 आ गया है इसको select करके F9 की press करेंगे तो यह देखें double inverted commas के अंदर price per box यह जो heading यह वो लिखी हुई आ गई है इसका मतलब यह कि इस heading की जो भी values है वो इसमें count हो जाएंगी अब हम कॉमा लगाएंगे, क्राइटेरिया में हमें कंडीशन सिलेक करनी है, तो इस कंडीशन को हम हेडिंग सहीद सिलेक कर लेंगे, अब हम ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस करेंगे, यह देखे रिजल्ट आया है 130, इसका मतलब वो पैंसर्स जिनके स्टॉक में 25 से कम ब अब इस डेटाबेस में हम उन फांटेन पैंस जिनकी कीमत 80 रुपै से ज्यादा है उन्हें हाइलाइट कर देते हैं, तो यह हमने 80 रुपै से ज्यादा की पर हम चैमत वाले फांटेन पैंस को हाइलाइट कर दिया है, अब उनके कितने बॉख्स स्टॉक में हैं वो हम और यह 91 रुपीज वाले जो हैं उसके 30 बॉक्स हैं यहां अगर हम इसका सम टूटल करेंगे तो यह आता है 77 तो यह देखिए मैनियली एड करने पर भी सम 77 ही आ रहा है जो की फॉर्मूला लगाने पर य्हां इसका मतलब हम ने जो फॉर्मूला लगारा है वो सही लगाया है ऐसे ही हम पैंसल्स के लिए भी मैन्योली इसको चेक कर लेते हैं हम वो पैंसल्स जिनके स्टॉक में 25 से कम बॉक्सेस हैं उन्हें हाइलाइट कर लेते हैं यह रैड कलर से हमने वो पैंसल्स जिनके बॉक्सेस 25 से कम हैं स्टॉक में उनको हमने रैड कलर से highlight कर दिया है अब उनकी total price हम यहाँ पर लिख लेते हैं 45 और 85 इसका sum total हम करेंगे तो हो आएगा 130 रुपी इस तरह से manually add करने पर इसकी value भी हमें वही मिली जो formula यूज़ करने पर मिली थी इस तरह से आप d sum formula का उपयोग कर सकते हैं database functions के तहट इस फीडियो में हम आपको बता रहे हैं d gate formula के बारे में d gate formula दी गई condition या criteria के आधार पर database में से सिर्फ एक value निकालने के लिए उपयोग में आता है यदि दी गई condition के आधार पर कोई भी value नहीं मिलती है तो वहाँ पर value error आ जाती है या फिर दो या उससे अधिक values एक जैसी मिलती है तो num error आ जाती है चलिए देखते हैं कि ये formula कैसे काम करता है इस example database में एक electric store का data है जिसमें कुछ products की details दी हुई है जैसे की products के नाम वो कौन सी company के हैं कितने watt के हैं, stock में उनके कितने boxes हैं और per box price कितनी है माली जै हमें ये पता करना है कि store में 28 watt का mini bulb है या नहीं यदि है तो उसकी per box price कितनी है उसके लिए हम dgate formula का उप्योग करेंगे जैसे कि हम आपको पहले के कुछ database formula के लिए बता चुके हैं कि formula type करने के पहले जो भी condition formula में लगानी हो उसे अलग से लिख लें जैसे कि हमने यहां पर यह condition लिख रखी है यहां पर अभी हमने condition दी है product name में mini bulb और watt में 28 एक बात का ध्यान रखें कि condition और database की heading सेन होनी चाहिए नहीं तो formula और value को read नहीं कर पाएगा अब हम यहां पर formula type करते हैं equal to का sign लगाएंगे फिर type करेंगे डी gate यह देखें यहां formula दिखाई दे रहा है डबल क्लिक करके हम इसको ले लेंगे bracket open होने के बाद पहला option है database इसके लिए हमें पूरा database heading सहीच सेलेक करना होगा अब कॉमा लगाएंगे next option है field इसके लिए हम price पर box वाली heading को सेलेक करेंगे क्योंकि हमें यह चेक करना है कि यदि 28 watt वाले mini bulb store में है तो उसकी पर box की price कितनी है अब हम कॉमा लगाएंगे formula में आखरी option है criteria इसके लिए हमें condition सेलेक करनी है जिसके आधार पर हमें database में से particular data चाहिए यहां पर हमने criteria लिखा हुआ है product name minibulb watt 28 अब heading सहीच इस criteria को हम सेलेक कर लेंगे bracket close करके enterprise करेंगे यहां आप देख सकते हैं कि 8 watt के mini bulb की सिर्फ एक ही entry है जिसकी price पर box है 19 रुपए इसलिए यहां पर हमारा result 19 आया है अब यदि हम condition में change करेंगे तो result भी change हो जाएगा यदि हम watt या फिर product name में change करके enterprise करेंगे तो result बदर जाएगा अब माल लेजिए हम condition में product name change कर रहे है mini bulb की जगह हमने कर दिया tube light यह देखिए यहां पर value error आ रहे है इसका मतलब यह हुआ कि हमारे store में 28 watt वाली कोई tube light नहीं है अब अगर हम watt change करते हैं यह 28 के जगह हमने डाल दिया 10 watt और अब जब enterprise करेंगे तो यह देखिए यहां पर value आ गई है 43 यह यहां पर हमने इसको highlight करके बताया है यहां से आप देख सकते हैं अब हमारी जो दूसरी condition यहां पर दी हुई है इसके लिए हम insert function option का उप्योग करेंगे दूसरी condition में हम यह check करना चाहते हैं कि वो CFL जिनकी per box price 25 रुपए है ऐसे box stock में है या नहीं और अगर हैं तो कितने हैं उसके लिए formulas tab में जाएंगे और यहां से insert function option पर क्लिक करेंगे यहां पर type करेंगे डी गेट और गो पर क्लिक कर देंगे यह नीचे formula आ गया है ओके पर क्लिक करेंगे database वाले option के लिए उसके सामने वाले box में क्लिक करके पुरा database सेलेक कर लेंगे फिल्ड वाले option के लिए उसके सामने वाले box में क्लिक करेंगे और फिर field वाली heading पर क्लिक करेंगे यहाँ पर boxes in stock हमारी field है इस पर हम क्लिक कर देंगे criteria वाले option के लिए उसके box में क्लिक करके criteria सिलेक्ट करेंगे तो हम यह जो हमारा criteria इसको heading सहीच select कर लेंगे, अब OK पर click करेंगे. यहाँ पर देखिए हमारा जो result है उसमें num error आ रही है. यहाँ पर हमने highlight करके बताया है कि यह जो error आ रही है वो उसलिए आ रही है क्योंकि यहाँ पर CFL के 25 रुपीज पर box वाली एक से ज्यादा entries है. यहाँ पर price per box change कर देते हैं, इस value को change करके हम कर देते हैं 50. इसका मतलब अब हम यह जानना चाहते हैं कि वो CFL जिनकी per box price 50 रुपए है ऐसे box stock में है या नहीं और अगर हैं तो कितने. तो यह price per box condition हमने change की 50 कर दी और अब हम enterprise करेंगे. देखें यहाँ पर पहले नम error आ रही थी क्योंकि दो entries थी, अब यहाँ पर value error आ रही है, इसका मतलब कि हमारे पास ऐसे कोई CFL नहीं है जिनकी per box price 50 रुपीज हो. हम इसको further change करते हैं, इस condition को change करके हम price per box कर देते हैं 55, अब enterprise करेंगे, यह देखें रिजल्ट वाले box में अब 9 आया है, इसका मतलब, store में 55 रुपीज पर box वाले CFL के 9 boxes हैं, यह यहाँ पर निचे हमने इसको highlight करके भी दिखा दिया है, तो इस तरह से आप de-get formula यूज़ कर सकते हैं. यह formula हमारे द्वारा दी गई condition या criteria के अधार पर, database में से किसी एक specific column के numbers की average निकाल कर देता है. चलिए, example की सहायता से इस formula को समझ लेते हैं, यहाँ हमने एक database बनाया हुआ है, इस database में एक electronics showroom में काम करने वाले employees का data है. जैसे कि उनके नाम, वो किस department में काम करते हैं, उनकी उम्र कितनी हैं, और उन्होंने पिछले 5 महिनों में कितने की cell की है. यह जो cell है, यह thousands में है. उदारन के लिए, एक employee है रोहन मिश्रा, उसकी उम्र है 25 साल, वो LCD TV department में हैं, और पिछले 5 महिनों में उसने 85,000 रुपए की cell की है. इसी तरह से, बाकी जो employees हैं, उन सभी employees के details इस database में हैं. अब मान लीजे, आप यह जानना चाहते हैं, कि LCD TV वाले department में काम कर रहे, वो employees जिनकी उम्र 25 वर्ष से अधिक है, उन सब की average cell कितनी हुई है? उसके लिए हम the average formula यूज करेंगे, formula उप्योग करने से पहले, आपको जो भी criteria या condition फॉर्मुले में लगानी हैं, उसे अलग से लिख लें, जैसे कि हमने यहाँ उपर condition दे रखी है, कि वे employees जो LCD TV department में हो, और जिनकी उम्र 25 वर्ष से अधिक हो, उनकी cell का average हमको निकालना है तो यह condition हमने अलग से रिख दी, और अब हम यहाँ पर formula टाइप करते हैं, सबसे पहले, equal to का निशान लगाएंगे, फिर type करेंगे, d average, यह देखें, initials टाइप करते ही, यह formula यहाँ पर आ गया है, हम यहीं से double click करके इस formula को ले लेते हैं, प्रैकेट ओपन होने के बाद सबसे पहले है database, इसके लिए हमने अपना पूरा database सिलेक करना होगा, इसमें database की headings भी सिलेक करनी होगी, पर यहाँ सबसे ऊपर जो हमारी heading डली हुई है, in thousands, यह वाली हमको नहीं चाहिए, यह हमने केवल समझाने के लिए लिखी हुई है, तो main जो heading वाली line है हमारी, वो दूसरी है, जिसमें के हमने name of employees, department, age, sales, यह heading डाल रखी है, यहाँ से हम इसको सिलेक करेंगे, तो यहाँ पर जो database की range है, वो name of employees से शुरू होती है, और यहाँ 36 पर खतम होती है, इसलिए यहाँ पर हमारी जो database की range है, वो आ गई है, A2 से लेकर के D22 तक, अब हम यहाँ पर कॉमा लगा देंगे, formula में next है, field, इसके लिए हमें वो column सिलेक करना है, जिसमें से हमें data का average निकालना है, इसके लिए हमें पूरा column सिलेक करने की आवश्यक्ता नहीं, हम केवल heading पर click करेंगे, चुकि हमको cells का average चाहिए, इसलिए हम cells वाला जो heading है, उसको सिलेक कर लेंगे, अब यह देखिए, इसको सिलेक करते ही, यहाँ formula में D2 आ गया है, क्योंकि यह जो हमारा cells वाला heading है, वो D2 cell में है, अब हम इस formula में D2 cell range को select करके F9 प्रेस कर देंगे, यह देखिए, यहाँ पर double inverted commas के अंदर cells लिखा हुआ आ गया है, इसका मतलब cells column की जो सभी values हैं, वो इसमें count हो जाएंगी, हम यहाँ पर range select नहीं कर सकते थे, इसलिए हमने ऐसा किया, अब हम comma लगाएंगे, formula में आखरी option है, criteria, इसके लिए हमें वो condition select करनी हैं, जिसके आधार पर हमें field या column के data का average निकालना है, तो यहाँ उपर हमने जो है वो condition लिखी हुई है, यानि यह हमारा criteria है कि LCD TV department में जो काम करने वाले employees हैं और जो 25 साल से उपर के हैं, यह हमारी condition है, तो हम इस condition को heading के साथ select कर लेंगे, अब bracket बन करके enterprise करेंगे, यह देखिए यहाँ पर हमारा result आया है 46.66, मतलब वे employees जो LCD TV वाले department में काम कर रहे हैं और जिनकी उम्र 25 वर्ष से अधिक है, उन सभी employees की पिछले 5 मेनों की जो average cell है वो है 46.66,000, चलिए अब हम manually check करके देख लेते हैं कि हमने जो formula लगाया है, वो सही लगाया है या नहीं और जो answer हमको मिला है, वो सही मिला है या नहीं, हम LCD TV department के उन सभी employees की details को highlight कर लेते हैं, जिनकी उम्र 25 साल से उपर है, यह देखिए, यहां हमने ऐसे सभी employees की details highlight कर ली है, अब इनकी cells का average निकालने के लिए, यहां पर हम average formula लगाएंगे, पहले लगाएंगे equal to का sign, फिर type करेंगे average, यहां पर formula आ गया है, double click करके इसको ले लेंगे, अब हमें जिन भी cells का average निकालना है, उनको एके करके select करते जाएंगे, हर cell select करने के बाद हमको कॉमा लगाना है, यह हमने employees की cells फाली, सभी cells जिनका average निकालना था, उनको यहां select कर लिया है, अब bracket close करेंगे और enter press कर देंगे, यह देखिए, यहां पर वो ही result आया है, जो formula लगाने पर आया था, इसका मतलब हमने formula सही लगाया है, सम product एक ही formula है, यह दो अलग-अलग formula नहीं है, और इसका उप्योग एक से अधिक cell ranges में दिये गए numbers की product का, सम निकालने के लिए किया जाता है, ज्यादा तर यह invoice बनाते समय काम आता है, इसकी सहायता से हम invoice का total amount निकाल सकते हैं, यहाँ पर हमने एक example लिया है, जिसमें यहाँ कुछ fruits के नाम है, और यहाँ पर उनकी quantity दी हुई है, और यहाँ per unit उनकी price है, अब यदि हम इन fruits की total price manually calculate करेंगे, तो उसके लिए पहले हमें हर fruit की quantity और per unit price को multiply करना होगा, यहाँ पर हम यह करके देखते हैं, सबसे पहले हम equal to का निशान लगाएंगे, पहले fruit का total निकाल रहे हैं, इसलिए उसकी quantity select कर लेंगे, अब हम multiplication का निशान लगाएंगे, और उसके बाद price per unit वाला cell select कर लेंगे, अब enterprise करेंगे, तो यह देखिए हमारा जो पहला fruit है guava, उसकी total price आ गई है 240, quantity के हिसाब से total price यह हुई, अब अगर हम इसको drag करेंगे, तो सारे fruits की total price आ जाएगी, अब यहाँ पर नीचे हम इसका sum निकाल सकते हैं, उसके लिए equal to का sign लगा करके, इस formula को हमने ले लिया है, अब सारी जो यह sales हैं, इनको हम select कर लेंगे, bracket close करके हमने enterprise किया, तो यह total price जो है वो आ गया है, अब जब यह हमने manually total price calculate की, तो इसमें थोड़ा हमको समय लगा, इसी काम को हम और आसानी से और जल्दी कर सकते हैं, sum product formula का उप्योग करके, तो अब हम यहाँ पर आपको sum product formula लगा कर बता रहे हैं, सबसे पहले equal to का sign लगाएंगे, उसके बाद हम type करेंगे, sump, यह यहाँ पर formula हमको नजर आ रहा है, double click करके, इसको हम ले लेंगे, अब यहाँ पर सबसे पहला argument है, array 1, यानि cell range हमको चुणनी है, तो सबसे पहले हम quantity वाली जो cell range है, वो select कर लेंगे, अब कॉमा लगाएंगे, और अब array 2 के लिए हम price per unit वाली जो cell range है, उसको select करेंगे, bracket close करके, enter प्रेस कर देंगे, यह देखिए, sum product formula की मदद से, यह total price यहाँ पर आ गया है, तो इस formula को लगा करके, कुछी step में हम यह काम कर सकते हैं, division करते समय कई बार ऐसा होता है, कि result point में, यानि दशमलव में आता है, तो हम उस result को दो तरीके से, integer मतलब वो number जिसमें दशमलव नहीं आता है, यानि जिसे हम पूर्णांक कह सकते हैं, उसमें convert कर सकते हैं, यदि हम चाहते हैं, कि दशमलव हटाने के पाद, हमें अधिक्तम संख्या मिले, तो हम ceiling formula का उप्योग करेंगे, और यदि हम चाहते हैं, कि दशमलव हटाने के पाद, हमें निउन्तम संख्या मिले, तो हम floor formula का उप्योग करेंगे, क्याने का मतलब ये हुआ, कि मान लीजे, हमारे पास जो value आई है, वो है 10.5, हम इसको पूर्णांक में convert करना चाहते हैं, तो अगर हम ये चाहते हैं, कि 10.5 से उपर की संख्या हमें मिले, चाहे वो 11 हो, चाहे 12 हो, तो हम ceiling formula यूज़ करेंगे, और यदि हम 10.5 से नीचे की संख्या पूर्णांक के रूप में चाहते हैं, चाहे वो 10 हो, या 9 हो, या 8 हो, तो हम floor formula का उप्योग करेंगे, चलिए हम इसको एक उधारण से समझ लेते हैं, यहां हमने कुछ products के नाम लिखे हैं, यहां पर उनकी price है, और यहां पर जो हम discount दे रहे हैं वो है, discount के बाद उनकी price क्या होगी, वो हमने यहां पर लिखा है, आप देख सकते हैं कि discount के बाद जो price आ रही है, उसमें तशमलव आ रहा है, अब यदि हम चाहते हैं कि final price में, तशमलव हट कर अधिक्तम संख्या मिले, तो उसके लिए हम ceiling formula का उप्योग करेंगे, यहां पर हम formula टाइप करेंगे, equal to का निशान लगाएंगे और फिर लिखेंगे ceiling, यह देखिए यहां पर नीचे यह formula दिखाई दे रहा है, इस पर double click करेंगे, तो यह formula उपर आ गया है, पहला option है number, तो इसके लिए हम वो cell select करेंगे, जिसकी value को हमें round off करना है, तो हमारी यह जो 22.6 वाली value है, after discount price की, हम इसको select करेंगे, और फिर कॉमा लगाएंगे, next option है significance, यहां पर वो number लिखना है, जितने से round off होकर, आपको यहां पर answer मिलेगा, यहां पर हम आपको एक जरूरी बात बता दें, कि round off होने के पाद जो भी answer आएगा, वो इस significance का multiple होगा, यानि, answer दिये गए significance नंबर में से, आसाने से divide हो जाएगा, यहां पर हम लिख रहे हैं 2, अब bracket close करने के बाद, एंटर प्रेस करेंगे, यह देखिए, हमें अधिक्तम round of value जो मिली है, वो है 24, चूँकि हमने significance में, दो नंबर की ceiling set की थी, और 24 जो है, वो दो का multiple भी है, यानि 24 में दो से, आसानी से भाग चला जाता है, अब इस formula को drag करके, हम नीचे तक copy कर लेंगे, यह देखिए, हमारे पास सारे products की final price आ गई है, सभी products की अधिक्तम round of value जो है, वो हमको यहां पर मिल गई है, जैसा कि आप यहां देख सकते हैं, sun feast biscuit को छोड़ कर, बाकी products की final price, after discount price से लगभग 2 अंक ज्यादा है, जबकि sun feast biscuit की ceiling, 2 set करने पर भी round of 37 के बतले, हमें 36 मिला है, इसके पिछे 2 कारण है, एक तो हम अधिक्तम round of value चाहते थे, जो की 35.7 से 2 अंक ज्यादा, मतलब 37 के बराबर आए, या फिर 37 और 35 के बीच में आए, तो यह यहां पर 36 मिल गया, दूसरा कारण यह कि हम significance का multiple चाहते थे, 35 और 37 दोनों ही संख्याएं, 2 से divide नहीं होती हैं, जबकि 36 में 2 का भाग जाता है, इसलिए हमें अधिक्तम round of number यह मिला है, अब यहां पर अभी हमने जो significance में ceiling set की थी, वो 2 की थी, बाकि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप दो ही लें, आप चाहें तो कोई भी संख्या ले सकते हैं, हम एक बार फिर से यह formula लगाते हैं, जिसमें की significance में हम ceiling number जो set करेंगे, वो कुछ और करेंगे, हम पहले इसको यहां से हटा देते हैं, और अब एक बार फिर से formula लगाते हैं, equal to का sign लगाएंगे, ceiling लिखेंगे, यहां से double click करके formula ले लेंगे, अब हमको number यहां पर select करना है, तो यह हमने यह वाली cell select कर ली, comma लगाएंगे, अब हमको significance में ceiling set करना है, पहले हमने ceiling set की थी 2, अब हम इसको ले रहे हैं 3, हम bracket close करके enter press करेंगे, अब देखिए यहां पर 3 set करने के बावजूद 24 आया है, इसलिए क्योंकि 22.6 के बाद, उपर की तरफ अगर हम कोई ऐसा number लें, जिसमें की हम जो ceiling set कर रहे हैं, उसका भाग चला जाए, तो वो है 24, क्योंकि 23 में 3 का भाग नहीं जाएगा, 24 में जा सकता है, 22.6 से उपर का कोई पुर्णाक अगर हमें चाहिए, जिसमें की 3 का पुरा-पुरा भाग जा सके, तो वो 24 है, इसलिए यहाँ पर answer 24 आया, अगर हम ceiling 4 सेट करेंगे, तो भी यह 24 ही आएगा, क्योंकि 24 में 4 का भाग भी चला जाता है, अगर हम ceiling 6 सेट करेंगे, तो भी 24 ही answer आएगा, क्योंकि 24 में 6 का भाग भी चला जाता है, पर अगर हम ceiling 5 सेट करेंगे, तो क्या उत्तर आएगा, यह हम देखते हैं, हम एक बार फिर से यहाँ पर formula लगाते हैं, equal to का sign लगाया, ceiling लिखा, double click करके इसको ले लिया, अब number सेट कर लेंगे, कॉमा लगाएंगे, और significance अब हम, यहाँ पर ceiling सेट कर रहें, 5, यह bracket close किया, अब देखिए, यहाँ पर जो final price है, वो change हो गया है, 24 की बज़र 25 आया है, क्यूंकि 22.6 के उपर हमको अगर कोई पूर्णांक चाहिए, जिसमें 5 का पूरा-पूरा भाग चला जाए, तो वो ना तो 23 है, ना 24 है, वो है 25, इसलिए यहाँ पर 25 आया है, और अगर हम इसको नीचे तक ड्रैक करते हैं, इस formula को copy करते हैं, तो यहाँ पर देखिए, यह सारा जो final price है, यह हमने जो ceiling change की, उसके हिसाब से final price change हो गया है, यह तो हुआ ceiling formula, जिसकी मदद से हमें अधिक्तम round of value मिली है, अब यदि हम यह चाहते हैं, कि final price में, दशमलव हट कर हमको नियूनतम संख्या मिले, यानि, after discount जो price है, उसमें दशमलव हटने के बाद, इससे बड़ी संख्या की बजाए, इससे छोटी संख्या मिले, तो हमको floor formula लगाना होगा, floor formula लगाने के लिए भी हम same example ले रहे हैं, यह यहाँ पर हमने same example ले लिया है, ताकि दोनों formula में हम आसानी से अंतर समझ सकें, अब हम यहाँ पर final price में formula लगाएंगे, equal to का sign लगाएंगे, फिर लिखेंगे floor, यहाँ पर हमको नजर आ रहा है formula, इस पर double click कर देंगे, पहला option है number, तो हम number चुन लेंगे जिसको हमको round off करना है, अब कॉमा लगाएंगे, अब significance में हम वो number लिखेंगे, जिससे round off होकर हमको answer मिलेगा, यहाँ भी आपको उसी बात का ध्यान रखना है, कि round off होने के बाद जो भी answer आएगा, वो इस significance का multiple होगा, यानि answer दिये गए significance नबर से आसानी से divide हो जाएगा, यहाँ पर हम significance में तीन नंबर की flooring सेट कर रहे हैं, मतलब after discount price से, कम से कम तीन अंग कम तक की संख्याक में उत्तर मिले, उससे कम नहीं, अब हम bracket close कर देंगे, enterprise करेंगे, यह देखिए यहाँ पर हमको new thumb round of value जो मिली है, वो है 21, क्यूंकि हमने significance में तीन नंबर का floor सेट किया था, और 21 तीन का multiple भी है, यानि 21 में तीन से आसानी से भाग चला जाता है, इस formula को drag करके हम नीचे तक copy कर लेंगे, यह देखिए सभी products के लिए new thumb round of value हमें मिल गई है, अब हम आपको इन दोनों में मुख्यंतर बता देते हैं, उसके लिए हम यहाँ पर वो ही significance नंबर लेते हैं, जो हमने ceiling formula के लिया था, यानि यहाँ पर हम significance set करेंगे 5, formula लगाते हैं, number select कर लेंगे, कॉमा लगा करके significance select करेंगे 5, जैसा कि हमने उपर select किया था, अब यहाँ पर देखिए, पारले जी बिस्किट के लिए new thumb round of value जो है, वो 20 आ रही है, जबकि ceiling formula में पारले जी बिस्किट के लिए 5 significance value देने पर, अधिक्तम round of value जो है वो 25 आ रही थी, यानि दोनों formulas में हमने significance value सेम रखी है, पर ceiling में जो answer हमको मिलेगा, वो हमारे number से उपर का पूर्णांख होगा, 22.6 से उपर का पूर्णांख है ये 25, और floor formula में जो आपको answer मिलेगा, वो आपकी value से नीचे का पूर्णांख होगा, यानि 25.6 से छोटी संख्या हमको यहाँ पर मिली है, ceiling और floor formula का basic अंतर यही है, कि ceiling formula से अधिक्तम round of value मिलती है, और floor formula से new thumb round of value मिलती है, forecast यानि भविश्यवानी, Excel हमें forecast formula की सहयता से, वर्तमान values का उप्योग करके, भविश्य के मुल्य की गणना करने में मदद करता है, यह खासकर तब काम आता है जब हमारे पास, पिछले कुछ महिनों या वर्षों का data पहले से हो, उसी के आधार पर यह हमें, आगामी महिनों का data प्रेडिक्ट करके बता देता है, जैसे कि आगामी महिनों में, sales क्या होगी, या expenses क्या होंगे इत्यादी, चलिए देखते हैं कि यह कैसे काम करता है, यहाँ पर हमने, सन 2018 के, जनवरी महिने से लेकर, दिसंबर महिने तक की, earnings यानि कमाई, और expenses यानि, खर्चे लिख रखे हैं, अब हमें यह जानना है, कि इन महिनों की कमाई, और, खर्चे के हिसाब से, और खर्चा कितना होगा, उसके लिए हम, forecast formula का उप्योग करेंगे, सबसे पहले हम, predict करते हैं, जनवरी 2019 की कमाई, तो यहाँ पर हम formula लगाएंगे, equal to का sign लगाकर, forecast टाइप करना शुरू करेंगे, initials टाइप करते ही, हमको यह formula दिख जाएगा, इस पर double click करके, इसे ले लेंगे, अब यहाँ पर bracket के अंदर, पहला option है, X, मतलब, कौन से महने के लिए, हमको value predict करनी है, हम जनवरी 2019 के लिए value predict करना चाहते हैं, इसलिए हम इसको select कर लेंगे, कॉमा लगाएंगे, next option है, known wise, यानि वो range, या वो पहले वाले results, जिसके आधार पर हम आगे की value predict करना चाहते हैं, तो इसके लिए हम, जनवरी से लेकर के, यानि जनवरी 2018 से लेकर के, दिसंबर 2018 तक की जो हमारी earning है, वो वाली range select कर लेंगे, कॉमा लगाएंगे, आखिरी option है, known axis, मतलब की, जो range या पहले वाले results, जो हमने select किये हैं, वो कौन से महिनों में से आए हैं, तो उसके लिए हम, ये जो months हमने लिखें, जनवरी 2018 से दिसंबर 2018 तक, इनको select कर लेंगे, अब bracket close करके, एंटर प्रेस करेंगे, ये देखें, यहाँ पर ये result आगया है, इसके जो दशमलव के बाद की संख्या हैं, उसको हम अटा देते हैं, तो यहाँ पर ये जो हमारी earning, प्रेटिक्ट हुई है, वो है 460, अब इसी तरह से हम, खर्चा जो है, उसको भी प्रेटिक्ट कर सकते हैं, उसके लिए हम यहाँ पर, एक बाद फिर से formula लगाएंगे, forecast वाला, वो equal to का दिशान लगाएंगे, उसके बाद type करना शुरू करेंगे, जैसी formula दिखें, उसपर double click कर लें, और X में, जनवरी 19 का, खर्चा जो है, वो पता करना है, इसलिए इसको हमने चुन लिया, कॉमा लगाएंगे, नोन वाइज में, अब हमको, खर्चे वाली जो cells है, उस cell range को, select करना है, तो यह हमने, इनको select कर लिया, अब कॉमा लगाएंगे, नोन एक्सेज में, यह जो values हैं, यह आई हैं, जनवरी 18 से लेकर के, देसंबर 18 तक के महिनों में, तो अब हम इनको select कर लेंगे, प्रैकेट क्लोस करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे, तो यह देखिए, यहाँ पर हमारा खर्चा आया है, 796, इसका मतलब, जनवरी 2019 में, 796 रुपए के expensive, यानि की खर्चे हो सकते हैं, यह जो result है, वो हमें, पहले के महिनों के आधार पर मिला है, एक जरूरी बात यहाँ पर हम आपको बता दें, कि यह जरूरी नहीं, कि यह जो formula है, वो हमेशा सतीक अनुमान निकाले, यह पिछले data के आधार पर ही, आगामी महिनों या वर्षों के लिए prediction करता है, तो इससे हम अन्दाजा लगा सकते हैं, कि क्या हमारी आगे की values होगी, बिल्कुल सतीक उत्तर आएगा, यह जरूरी नहीं है, यदि आपके पास कोई बड़ा data है, जिसमें आपको यह check करना है, कि कोई entry repeat तो नहीं हुई है, यानि कोई duplicate data तो नहीं है, तो यह manually check करने में, और duplicate data को delete करने में, बहुत ज्यादा समय लगता है, लेकिन यह काम आप remove duplicates option की सहता से, बहुत ही आसानी से कर सकते हैं, तो आईए देखते हैं, इस option का उप्योग करना, इस Excel sheet में हमने पहले से कुछ data enter करके रखा है, यहाँ पर employees के नाम, उनके department और उनकी salary है, अब हम यह देखना चाहते हैं, कि कहीं हमने किसी employee का नाम double enter तो नहीं कर दिया है, उसके लिए हम इस data को select कर लेंगे, अब होम टैब के अंतरगर दिखाई पढ़ रहे, conditional formatting option पर click करेंग, इस option की shortcut की है, alter h l, click करते ही एक drop down menu open होगा, उसके अंतरगर highlight cells rules option में, माउस को ले जाएं, sub menu में से duplicate values पर click करें, इस पर click करते ही देखिए, सभी duplicate values highlight हो जाएंगी, और साथ ही एक dialogue box भी open हो जाएगा, इस dialogue box में drop down menu की सहायता से, आप formatting option चुन सकते हैं, यहाँ पर light red fill with dark red text by default selected है, हम इसी को selected रहने दे रहे हैं, अब okay पर click करेंगे, जैसे कि हमने आपको बताया था, हमारे पास तीन columns हैं, name, department और salary, इन तीनों columns में कोई न कोई data repeat हो रहा है, जैसे कि मीना नाम दो बार आ रहा है, पर दोनों बार उसका department और उसकी salary अलग हैं, मतलब मीना नाम के यहाँ पर दो लोग हैं, पर जब हम मीरा नाम देखते हैं, तो एक तो यह यहाँ पर है, जिसका department marketing है और salary है 25,000 रुपए, और उसके बाद जब हम दूसरा मीरा नाम देखते हैं, जो नीचे है, उसका भी department marketing और salary है 25,000 रुपए, इसका मतलब यह हुआ कि यह duplicate data है, तो ऐसे duplicate data को remove करने के लिए data को select कर लें, अब data tab के अंतरगर data tools में remove duplicates option आपको यहाँ मिलता है, इस पर क्लिक करें, इस option की shortcut की है alter plus a plus m, यहाँ पर क्लिक करते ही यह देखिए remove duplicates का एक dialogue box उपन हुआ है, इस box में पहले से ही आपके data के column headers दिये हुए है, और by default वो selected भी है, यहाँ से आप वो column select कर सकते हैं, जिसमें से आप duplicate data remove करना चाहते हैं, हम यह तीनो column selected रहने देंगे, क्योंकि हम चाहते हैं कि जब selected rows में, इन तीनो columns का data एक जिसा हो, तभी वो row delete हो, अब हम ओके पर क्लिक कर देंगे, ओके पर क्लिक करते ही, बैग्राउंड में आप देख सकते हैं, कि duplicate data remove हो गया है, और साथ ही dialogue box open हुआ है, जिसमें लिखा है, कि चार duplicate values मिली, और वो remove कर दी गई, और यहाँ पर 22 unique values हैं, यहाँ values का मतलब data से है, अब हम ओके पर क्लिक कर देंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि जो भी duplicate data था, वो remove हो गया है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि मीरा नाम दो बार था, पर अब यह एक ही बार है, इसलिए यहाँ पर मीरा नाम से red color हट गया है, इस formula की साहता से, आप भविश्यकाल की किसी भी तारीख पर कौन सा दिन होगा, या फिर भूद काल की किसी भी तारीख पर कौन सा दिन था, यह जान सकते हैं, मान लिजी आपको अपने जॉब से छुटियां लेकर कहीं घूमने जाना है, और आप जानना चाहते हैं कि सेम डेट पर आज से चार महिने बाद कौन सा दिन आएगा, ताकि आप उसी हिसाब से छुट्टी ले सकें, तो इडेट फॉर्मुले का उप्योग करके, आप ये कैसे के अल्कुलेट कर सकते हैं, आएए देखते हैं, यहाँ पर हम फॉर्मुला लगा रहे हैं, तो सबसे पहले एक्वल टू का साइन लगा करके फॉर्मुला टाइप करेंगे, इडेट, ये टाइप करते ही नीचे फॉर्मुला आगया है, डबल क्लिक करके इसको ले लें, फॉर्मुले का पहला आगयूमेंट है स्टार्ट डेट, इसका मतलब वो डेट जिसके चार महिने बाद का दिन आप देखना चाहते हैं, तो यहाँ पर हमने स्टार्ट डेट कॉलम में वो डेट लिख रखी है, इसको हम सेलेक कर लेंगे, कॉमा लगाएंगे, नेक्स्ट अग्यूमेंट है मंस, मंस वाले कॉलम में हमने लिख रखा है कि हमको स्टार्टिंग डेट के कितने महिने बाद की डेट का दिन चाहिए, तो यहाँ पर हमने लिखा है चार यानि चार महिने बाद का, इसके लिए हम इस सेल को सिलेक कर लेंगे, अब रेकेट क्लोज करेंगे और एंटर प्रेस कर देंगे, अब यह देखिए जहाँ हमको रिजल्ट डेट चाहिए थी, वहाँ पर यह नमबर्स लिखे हुए आ गए हैं, ऐसा इसलिए कि हमने इसका फॉर्मेट चेंज नहीं किया था, अब हम इस सेल का फॉर्मेट चेंज कर देते हैं, उसके लिए हम यहाँ उपर नमबर ब्लॉक में, उपर यहाँ जहाँ जनरल लिखा हुआ है, वहाँ ड्रॉप डाउन मेन्यू पर क्लिक करेंगे, यहाँ से जिस तरह की डेट का फॉर्मेट चाहिए, वह सेलेक कर लेंगे, तो यहाँ पर हमने लॉंग डेट चुना, अब यह देखिए, यहाँ पर दिन और तारीख दोनों आ गए हैं, यानि कि चार महने बाद 12 तारीख को मंडे होगा, हम एक बार और यह फामुला उप्योग करके देख लेते हैं, लेकिन भविश्य की किसी तारीख के लिए नहीं, भूत काल की कोई तारीख जानने के लिए, तो चलिए अब हम यह पता करके देखते हैं कि, 15 अगस्त 2018 से 5 महिने पहले इसी तारीख पर कौनसा दिन था, उसके लिए हम 5 के आगे माइनस का निशान लगा देंगे, क्योंकि हम बात की नहीं, पहले की तारीख देखना चाह रहे हैं, अब यहाँ पर हम फार्मुला लगाएंगे, इक्वल्टू का निशान लगाकर लिखेंगे इडेट, फार्मुला यहाँ से ले लेंगे, अब सबसे पहले स्टार्ट डेट सेलेक कर लेंगे, यह है 15 अगस 2018, कॉमा लगाके मन सेलेक करेंगे, और अब बैकेट प्लोस करके इंटर प्रेस कर देंगे, यहाँ पर भी हमें सेल का फॉर्मिट फ़र चेंज कर देंगे, यह देखे हमें भूत काल में 15 अगस से 5 महिने पहले इस तारिक पर कौनसा दिन था, वो मिल गया है, यह था 15 मार्च गुरुवार, आज हम जानेंगे, LCM मतलब, लोएस्ट या लीस्ट कॉमन मल्टिपल कैसे कैल्कुलेट किया जाता है, LCM बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक्स में से एक है, इसका क्वेश्चन कॉंपिटिटिव एक्जाम्स में भी पूचा जाता है, LCM वो छोटी से छोटी संख्या होती है, जिसमें दी गई सभी संख्याओं का भाग पूरा चला जाता है, चलिए हम इसे एक एक्जाम्पल से समझ लेते हैं, यहाँ पर हमने कुछ नंबर्स लिये हैं, और यहाँ पर उनका LCM पहले से ही मैनियूली कैल्कुलेट किया हुआ है, अब फॉर्मुले से चेक करते हैं कि LCM कैसे कैल्कुलेट करना है, तो यहाँ पर हम इक्वल टू का साइन लगा कर टाइप करेंगे LCM, यह देखें यहाँ पर नीचे यह फॉर्मुला दिखाई दे रहा है, इस पर डबल क्लिक कर लेंगे, अब यहाँ पर पहला अउग्यूमेंट है नमबर वन, इसके लिए पहले नमबर के सेल पर क्लिक करेंगे, फिर कॉमा लगा कर, नमबर टू के लिए दूसरे नमबर वाला सेल सिलेक करेंगे, और इसके बाद तीसरे वाले सेल में कोई नमबर नहीं है, तो bracket close कर देंगे और enter press करेंगे यह देखे फॉर्मुले में भी हमें LCM जो है वो मिला है 5 एक बार और फॉर्मुले का उपयोग करते हैं नीचे वाली cell में equal to का sign लगा कर वापस हम LCM टाइप करेंगे और यह जैसे ही यहाँ पर फॉर्मुला आएगा डबल क्लिक करके इसको ले लेंगे फिर से हम number 1 वाला cell जो है यानि पहला cell उसको select करेंगे कॉमा लगा करके दूसरा वाला cell select करेंगे फिर कॉमा लगाएंगे यहाँ पर तीसरे वाले cell में भी कुछ number है तो इसको भी select कर लेंगे और अब bracket close करके enter press करेंगे यह देखिए यहाँ पर फॉर्मुले से भी जो हमको LCM मिला है वो है 150 बाकी numbers का LCM निकालने के लिए हम इस formula को drag करके copy कर सकते हैं यह देखिए बाकी की cells का भी LCM यहाँ पर आ गया है तो इस तरह से Excel में हम आसानी से LCM calculate कर सकते हैं mathematics में दो या दो से अधिक संख्याओं के बीच की तुलना करने को ratio निकालना या अनुपात निकालना कहा जाता है नकेवल पढ़ाई अपितू रोजमर्रा की जिंदगी में अलग-अलग राशियों की आपस में तुलना करने के लिए अनुपात की साहता ली जाती है उधारन के लिए एक केक बनाने के लिए हमने दो कटोरी आटा और एक कटोरी चीनी ली है इसका मतलब ये कि केक में आटे और चीनी का रेशो 2 is to 1 है वैसे तो एकसल में रेशो निकालने का कोई डिरेक्ट फॉर्मूला नहीं है पर हम इसे जीसीडी यानि ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर फॉर्मूले की साहता से आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं तो चलिए पहले आपको जीसीडी फॉर्मूले की जानकारी दे देते हैं और उसके बाद आपको जीसीडी फॉर्मूले की साहता से रेशो निकालना बता देते हैं पहले हम आपको ये बता देते हैं कि जीसीडी यानि ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर क्या होता है जीसीडी वो बड़ी से बड़ी संख्या होती है जो प्रत्यक दी गई संख्याओं को पूरा-पूरा विभाजित कर देती है उधारण के लिए यहाँ पर हमने तीन नंबर्स लिए हैं इनका GCD निकालने के लिए हम फॉर्मुले का उप्योग करेंगे यहाँ हम फॉर्मुला लगा रहे हैं तो सबसे पहले इकुल टू का साइन लगा करके टाइप करेंगे GCD यह देखिए यहाँ पर एकसल ने हमको इस सजेशन दिया है फॉर्मुले का यहीं पर हम डबल क्लिक करके फॉर्मुला ले लेते हैं ब्रैकेट में सबसे पहला आग्यूमेंट है नमबर वन तो इसके लिए हम नमबर वन को सेलेक करेंगे कॉमा लगा करके दूसरा नमबर सेलेक करेंगे फिर कॉमा लगा करके हम तीसरा नमबर सेलेक कर लेंगे और ब्रैकेट क्लोस करके enterprise कर देंगे enterprise करते ही यहाँ पर हमको GCD मिला है 36 यानि 36 ही ऐसा सबसे बड़ा नंबर है जिस से 144, 180 और 108 पूरे पूरे डिवाइड हो जाएंगे चली अब हम आगे बढ़ते हैं और GCD का उप्योग करके आपको ratio निकलना बता देते हैं जैसा कि हम आपको बता चुके हैं कि किनी दो संख्याओं का comparison करने के लिए ratio का उप्योग किया जाता है और ratio calculate करने के लिए हमें पहले उन numbers का GCD पता करना होता है तो इस उधारन से हम इस प्रक्रिया को समझ लेते हैं यहाँ पर हमारे पास फलों की दो दुकानों का डेटा है जिनमें फलों को compare करने के लिए हमें उनका ratio निकालना है आसान भाशा में कहा जाए तो ratio का उप्योग करके हमें यह जानना है कि shop A के मुकाबले shop B में कितने फल कम या ज्यादा हैं तो पहले हम shop A और shop B में apples की तुलना कर लेते हैं उसके लिए पहले हम gcd calculate करेंगे equal to का sign लगाएंगे और उसके बाद हम type करना शुरू करेंगे gcd bracket के अंदर पहले हमें shop A से apples की value लेना है तो इस cell को select कर लेंगे comma लगा करके shop B में apples की जो value है उसको select करेंगे इसके बाद bracket close करके enterprise कर देंगे यह देखिए यहाँ पर हमने gcd calculate कर लिया है अब हम ratio निकालते हैं इसके लिए equal to का sign लगा करके हम shop A से apples की value को select करेंगे अब इसको gcd से divide करेंगे तो हम यहाँ पर division का sign लगाएंगे और उसके बाद यह जो हमारा gcd हमने calculate किया इस cell को select कर लेंगे इसी तरह से हम shop B के apples की value के लिए भी करेंगे पर उसके पहले इन दोनों values को आपस में जोडने के लिए हमको ratio का sign लगाना होगा और एक बाद का ध्यान रखें कि ratio का sign हम directly नहीं लगा सकते तो उसके लिए पहले हम ampersand का sign लगाएंगे और उसके बाद inverted commas लगा करके उसमें colon का sign लगाएंगे और फिर inverted commas close कर देंगे अब एक बार फिर से ampersand का sign लगाएंगे और अब हम shop B की apples की value को select करेंगे इसे भी हम GCD से divide करेंगे और अब हम enterprise करेंगे यह देखिए यहाँ पर ratio आ गया है 2 is to 5 यानि shop A के 2 apples की तुलना में shop B पर 5 apples हैं अब हम बाकी फलों का भी GCD calculate करना चाहते हैं तो उसके लिए इस formula को नीचे तक हम drag करके copy कर देंगे यह देखिए बाकी सबी फलों का GCD निकल आया है और अब इन सब का ratio जानने के लिए ratio वाला जो formula हमने लगाया था उसको भी नीचे तक drag करके copy कर लेंगे यह देखिए हमें shop A और B के बाकी के फलों का ratio भी यहाँ पर मिल गया है चलिए आपको एक और तरीके से ratio निकालना बता देते हैं उसके लिए हम दूसरा example लेते हैं इस example में हमने दो stationary shops का data लिया है जिनके products के stock को compare करने के लिए हमें उनका ratio निकालना है इस तरीके में हम GCD को अलग से calculate नहीं करेंगे इसमें हम ratio के formula के अंदर ही GCD को भी calculate करते जाएंगे देखते हैं कैसे सबसे पहले हम equal to का sign लगाएंगे और फिर shop A से pen का stock select करेंगे इसके बाद हम division का sign लगाएंगे और जैसा कि हमने आपको पहले बताया था कि जो भी value है उसको हम GCD से divide करते हैं अब GCD हमने यहाँ पर पहले से निकाल के नहीं रखा है तो यहाँ पर GCD calculate करने के लिए हम उसका formula type करेंगे अब हम A shop से pen का जो stock है उसकी value को select करेंगे और उसके बाद और bracket close कर देंगे इसी तरह से हम shop B के लिए भी करेंगे पर उसके पहले हमको इन दोनों values को जोड़ना है उसके लिए जैसा कि हमने आपको पहले बताया था ratio का sign लगाना है ratio का sign लगाने के लिए पहले हम ampersand का sign लगाएंगे फिर inverted commas के अंदर column का sign लगाएंगे उसके बाद फिर से ampersand का sign लगाएंगे और अब हम B shop के लिए values ले लेंगे तो सबसे पहले हमने B shop से pen का stock select किया फिर division का sign लगाया और अब इसका GCD निकालने के लिए GCD का formula लगाएंगे और वापस से दोनों shop से pen की जो value है वो हम select करेंगे बीच में हम लगादेंगे comma और अब bracket close कर देंगे अब हम enter press करेंगे यह देखिए हमें दोनों shops के stock के comparison का ratio यहाँ पर मिल गया है जो है 4 is to 5 इस formula को हम नीचे तक drag करके copy कर लेंगे तो यह देखिए बाकी के जो product हैं उनका ratio भी हमको यहाँ पर मिल गया है मान लीजिए आपने अपने office में एक हफ़ते के लिए overtime duty की है और आप खुद ही यह calculate करना चाहते हैं कि आपने कितने घंटे overtime किया है आईए देखते हैं यह आप कैसे calculate कर सकते हैं यहाँ पर हमने एक example sheet बनाई है इसमें सबसे पहले उपर हमने लिखा है working hours मतलब आपके office के compulsory working hours वो आप अपने अनुसार लिख सकते हैं यहाँ पर हमने 8 गंटे लिखे हैं अब जजबी तारिक की आप entry कर रहे हैं उसके सामने उस दिन का login टाइम डालिए मतलब वो टाइम जब आप office पहुँचे तो वो भी आप अपने अनुसार लिख सकते हैं यहाँ पर हमने लिखा 10 यहाँ हमने 10 तो लिखा है पर यह समझ नहीं आ रहा कि यह सुबर की 10 है रात की 10 है या फिर 10 गंटे हैं तो इसके लिए हमें टाइम फॉर्मेट सेट करना पड़ेगा फॉर्मेट बदलने के लिए पहले उस सेल को सिलेक कर लें जिसका कि आप फॉर्मेट बदलना चाहते हैं फिर होम टैप के नंबर ब्लॉक में ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करें ओपन हुए ड्रॉप डाउन मेन्यू से टाइम को सिलेक करें यह देखिया यहाँ पर टाइम चेंज होकर 10 एम हो गया है अब हम दूसरे दिनों का भी लॉग इन टाइम डाल देते हैं कि हमने सभी दिनों का टाइम डाल दिया है अब हम आगे बढ़ते हैं और सभी दिनों का लॉग आउट टाइम यानि ओफिस से निकलने का समय डाल देते हैं यह यहाँ पर सबसे पहले हमने टाइम डाला शाम के 6 बजे पर अब यहाँ पर न तो पी-म दिख रहा है ना 24 hours के format के अनुसार 18 लिखा हुआ आ रहा है जिससे कि हम समझ जाएं कि यह सुभ़े का टाइम है या शाम का हमें यहाँ PM format डालना है तो उसके लिए इस cell को सेलेक करके Home tab के number block में जहाँ general लिखा हुआ है उसके drop down arrow पर क्लिक करेंगे ओपन हुए drop down menu से more number formats पर क्लिक करेंगे यह देखे एक dialogue box open हो गया है इसमें number वाले tab में हम category में से चुनेंगे custom और अब यहाँ से हम यह hour, minute, seconds, am, pm वाला format चुनेंगे और उसके बाद okay पर क्लिक कर देंगे यह देखें यहाँ पर logout time का format change हो गया है पहले तो यहाँ भी am ही आएगा इसको हमको manually pm करना पड़ेगा इसको हम pm कर देते हैं अब हम दूसरे दिनों का भी logout time डाल देते हैं अब next column है total hours worked यानि किसी particular day पर हमने कितने घंटे काम किया तो उसके लिए equal to का sign लगाएंगे फिर logout time में से login time को minus करेंगे मतलब office से निकलने के समय में से office पहुचने के समय को minus करेंगे तो पहले logout time पर हमने क्लिक किया और अब minus का sign लगा करके login time को select कर लेंगे और फिर enter press करेंगे यह देखिए total worked hours तो आ गये हैं पर यहाँ पर am लिखा हुआ आया है तो इसका भी time format हमें बदलना पड़ेगा उसके लिए वापस हम यहाँ पर more number formats पर जाकर के यह dialogue box खोलेंगे अब इसके लिए हम am pm वाला format न चुनते हुए केवल hours, minutes, minutes, seconds वाला format चुनेंगे और फिर okay पर click कर देंगे यह देखिए यहाँ पर यह format चेंज हो गया है अब बाकी के दिनों के भी total working hours निकालने के लिए हम पहली cell को select करके यहाँ corner पर mouse ले जाकर के ड्रैक कर देंगे बाकी दिनों के भी total hours वर्क आ गये है चलिए अब overtime calculate कर लेते हैं overtime calculate करने के लिए हम एक दिन के total hours worked में से working hours को minus कर देंगे उसके लिए यहाँ पर equal to का sign लगाएंगे अब total hours worked वाले cell को select करेंगे minus का sign लगा कर working hours वाले cell को select करेंगे और enter press करेंगे यह देखिए यहाँ पर यह answer आ गया है अब हम इस formula को नीचे तक copy कर देंगे ड्रैक करके जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि हमने जिस cell में formula लगाया अभी वहाँ पर तो सही result है कि total hours जो worked थे वो 8 गंटे थे और हमारे working hours भी 8 गंटे हैं तो इस दिन overtime नहीं हुआ है पर अगर हम अगले दिन का देखें तो यहाँ पर यह 8 गंटे 10 मिनिट का overtime बता रहा है जबकि total hours जो हमने काम किया वो ही 8 गंटे 10 मिनिट है यानि कहीं पर formula में गड़बड हो रही है क्या गड़बड है वो देखने के लिए हम वापस पहली cell में चलते हैं और F2 की प्रेस करेंगे अब यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना है कि total hours वरक्ड जो है वो तो रोज चेंज हो रहे हैं किसी दिन वो 8 गंटे है किसी दिन 8 गंटा 10 मिनिट है किसी दिन 9 गंटा है यह तो रोज चेंज हो रहे हैं पर जो working hours हैं company के वो fixed हैं वो 8 गंटे ही है और वो हर दिन के लिए 8 खंटे ही रहेंगे इसलिए यहाँ पर फॉर्मूले में हमको यह जो working hours है इनको fixed करना होगा, total hours worked बदलते जाएंगे पर यह fixed रहेंगे, working hours को fixed करने के लिए फॉर्मूले में हम इस cell number को select करके F4 की press करेंगे, यह देखिए अब जो working hours हैं वो fixed हो गए हैं और total hours worked जो है वो change होते रहेंगे, तो हमारा answer सही आएगा, ये formula हमने change किया, अब enter press करेंगे, और अब इस formula को हम नीचे तक track कर देंगे, ये copy हो गया है, अब देखिए अब जो result आया है वो बिलकुल सही है, अब इनका sum निकालने के लिए ये सारी values को हम select कर लेंगे, और auto sum पर क्लिक कर देंगे, ये देखिए यहाँ पर नीचे पूरे हफते बर का total जो overtime हमने किया है, वो hours यहाँ आ गए हैं, डेटे डेफ फॉर्मुले का उप्योग करना सिखाने से पहले हम आपको एक जरूरी बात बता दें, कि Excel में ये फॉर्मुला होता तो है, पर दूसरे फॉर्मुलों की तरह दिखाई नहीं देता, इसे आपको manually type करना होगा, चलिए देखते हैं, इसे आप कैसे use कर सकते हैं, उधारन के लिए हमें company के employees का record बनाना है, जिसमें उनकी birth date दी हुई है, और हमें उनकी age numbers में लिखना है, मान लिजे हमें इस व्यक्ति की age calculate करनी है, तो यहां हम आपको एक अलग format में age calculate करना बता रहे हैं, जिसमें व्यक्ति की उम्र, साल, महिने और दिनों में दिखेगी, चलिए formula start करते हैं, सबसे पहले हम years निकालेंगे, इसलिए यहां पर हम formula लगाएंगे, यहां equal to का sign लगा करके, dated if लिखेंगे, यह देखें, यहां नीचे आप देख सकते हैं, जैसा कि हमने आपको बताया था, dated if formula एक्सल में होता तो है, पर दूसरे formula की तरह दिखाई नहीं देता, यहां पर आपको सिर्फ date और date value, यह दो formula ही दिखाई दे रहे हैं, dated if formula हमको पूरा manually type करना पड़ेगा, तो वो हम यहा formula का जो syntax होता है, उसमें पहला argument है, start date, start date के लिए हम date of birth जो है, वो select करेंगे, इसके बाद comma लगाएंगे, comma लगाने के बाद end date सिलेक करेंगे, end date यानी वो date सिलेक करेंगे, जिस तक हमको age calculate करना है, हमको आज की तारिक तक age calculate करना है, इसलिए हमने यहां पर current date डाली हुई है, end date के लिए हम इसको सिलेक कर रहे हैं, फिर comma लगाएंगे, और फिर है format type, इसमें हम double inverted commas के अंतरगत लिखेंगे y, क्योंकि इससे हमें दो दिन आंकों के बीच के total years मिल जाएंगे, अब bracket बन करके enter press कर देंगे, यह देखिए इस व्यक्ति की age, सालों में कितनी होनी चाहिए, वो हमको यहां पर मिल गई है, यानि यह जो दो dates हैं, इसके बीच में 31 years हो चुके हैं, वो हमको यहां पर मिल गए हैं, अब हमको months और days पता करना है, months calculate करने के लिए, यहां पर हम formula type करेंगे, equal to का sign लगाएंगे, फिर लिखेंगे dated if, bracket open करेंगे, start date के लिए, but date को select करेंगे, comma लगाएंगे, end date के लिए, current date को select करेंगे, फिर comma लगाएंगे, और अब double inverted comma लगा करके, लिखेंगे M, inverted commas close करके, bracket बंद कर देंगे, और enterpress कर देंगे, यह देखिए, यहां पर हमें इन दो dates के बीच के total months मिल गए हैं, पर हमें total months नहीं चाहिए, हमें यह चाहिए, कि months अगर 12 महिने से ज्यादा हो रहे हैं, तो वो years में convert हो जाएं, उसके लिए हम फिर से formula लगा रहे हैं, उसमें थोड़ा सा हम change करेंगे, यहां पर inverted commas के अंदर, M की जगह हम लिखेंगे, YM, इससे यह होगा कि 31 साल के उपर जितने महिने होंगे, वो यहां पर आ जाएंगे, हम enterprise करेंगे, तो यह देखिए, यहां पर total months आने की बजाए, बाकी सारे months तो साल में convert हो गए, तो वो हो गए 31 साल, अब इसके उपर जो महिने बचे हैं, वो हैं 11 महिने, वो यहां पर आ गए हैं, इसमें years और days included नहीं हैं, इसी तरह से अब हम 31 साल 11 महिने के उपर अगर कुछ days भी हुए हैं, तो उनको calculate कर लेंगे, यहां पर formula type करेंगे, equal to, फिर दिखेंगे data div, bracket open करेंगे, start date ले लेंगे, इसके बाद कॉमा लगा करके, end date ले लेंगे, फिर कॉमा लगा के, inverted commas के अंदर हम लिखेंगे, md, inverted commas close कर देंगे, और अब bracket लगा देंगे, अब हम enterprise करेंगे, यह देखिए यहां पर 31 साल 11 महिने के उपर जितने भी दिन हुए हैं, वो यहां आ गए हैं और वो है एक दिन, इसका मतलब यह जो employee है राधा महरा, इसकी उम्र है 31 साल 11 महिने एक दिन, अब चलिए आपको इस age को statement के form में भी लिखकर बता देते हैं, और यहां पर जो cell में y, ym और md लिखे हुए हैं, इनको change करके years, months और days लिख देते हैं, यह यहां पर हमने जो heading है उसको years, months और days कर दिया है, अब हम age को statement के form में लिखने के लिए यहां पर नीचे concatenate formula का उप्योग करेंगे, सबसे पहले equal to का sign लगाएंगे, फिर type करेंगे concatenate, यह देखे हैं यहां पर formula आगया, double click करके इसको ले लेंगे, bracket के अंदर सबसे पहले name वाला cell सिलेक करेंगे, अब m% का sign लगाएंगे, अब double inverted comma लगाकर space देंगे, फिर type करेंगे age is, फिर space देंगे, और inverted commas close कर देंगे, फिर m% का sign लगाएंगे, उसके बाद years के नीचे जो age लिखी हुई है, उस cell को सिलेक करेंगे, m% का sign लगाएंगे, फिर जहां years लिखा हुआ है, उस cell को सिलेक करेंगे, फिर m% वाला sign लगाएंगे, फिर ये जो 11 months लिखे हुए हैं, इस cell को सिलेक करेंगे, अब फिर से m% का sign लगाएंगे, months जो लिखा हुआ है, उस cell को सिलेक करेंगे, फिर m% का sign लगाएंगे, और ये जो days है, एक दिन वाला cell सिलेक करेंगे, एमपरसेंट का साइन लगा करके देज टाइटल वाला सल सेलेक करेंगे और आप ब्रैकेट बन करके एंटर प्रेस करेंगे यह देखिए यहाँ पर स्टेटमेंट में यह उसकी एज लिखी हुई आ गई है अब यदि हम उपर दिये हुए नाम स्टार डेट या फिर करेंट डेट में कोई चेंज करते हैं तो वो चेंज यहाँ नीचे भी रिफलेक्ट होंगे जैसे हमने पर्ड डेट जो है वो चेंज की और बारा मही की जगह इसको हमने कर दिया बारा जून तो यह देखिए यहाँ पर मंस चेंज हो गए है पहले यहाँ 11 मंस थे उसकी जगह यहाँ पर 10 मंस हो गए है अगर हम यहाँ पर नाम चेंज करते हैं राधा महरा की जगह हमने कर दिया राधा मालवीर तो ये देखिए, यहाँ पर नीचे जो statement था, वहाँ पर नाम अपने आप change हो गया है हम आपको ये formula उदाहरन की साहता से समझाएंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको ये समझा दें, कि जब कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति से या बैंक से रुपया उधार लेता है, तो उसे उस धन का प्रयोग करने के लिए जो किराया देना पड़ता है, उसे ब्याज कहते हैं, और उधार लिये गए धन को मूल धन कहा जाता है इसमें प्रिंसिपल अमाउंट जो है, वो है मूल धन, रेट यानी दर और टाइम यानी समय, तो फॉर्मूला हुआ, मूल धन, गुनित दर, गुनित समय, बटा 100 अब मान लीजिए, राम ने मोहन को पंदरा सो रुपए, दस प्रतिशत वार्शिक ब्याजदर से दो वर्श के लिए दिये, तो राम को कितने ब्याज की प्राप्ती होगी? simple interest calculate करने से पहले हम आपको ये बता दें, कि ब्याजदर जो होती है, वो प्रति 100 रुपए पर ही लागू होती है, जैसे कि हमने कहा 10 प्रतिशत ब्याज, इसका मतलब प्रति 100 रुपए पर 10 रुपए का ब्याज लगेगा, और ये जो ब्याजदर होती है, वो प्राया वार् कुछ विशेश परिस्थितियों में हो सकता है कि ये मासिक हो, वहाँ पर फिर इसका विशेश उलेख करना होता है, तो यहाँ पर 10 प्रतिशत वार्शिक ब्याज से तात पर ये हुआ, कि 100 रुपए का एक वर्ष का ब्याज 10 रुपए होगा, अब चलिए हम simple interest calculate कर लेते हैं यहाँ पर हम formula लगाएंगे, equal to का sign लगा करके, bracket open करेंगे, और फिर principal amount, rate और time को multiply करके, bracket close करेंगे, और उसके बाद divided by 100 करेंगे, अब हम enterprise करेंगे, यह देखिए हमें यह result मिल गया है, राम को 300 रुपए प्याज की प्राप्ति होगी, अगर हम यहाँ principal amount या rate या time में कुछ भी बदलाव करेंगे, तो result में भी बदलाव आ जाएगा, मान लिजिए हमने time को 2 की बज़ाए 3 साल कर दिया, अब जैसे ही enterprise करेंगे, तो देखिए यहाँ पर जो भी आज का amount है, वो बदल गया, इसी तरह अगर हमने principal amount में कोई change किया, 1500 की जग इसको 2000 रुपए कर दिया, फिर enterprise किया, तो देखिए यहाँ पर जो result है वो भी बदल गया है, अब हम इसको वापस पहले जिसा कर देते हैं, simple interest calculate करने का एक और तरीका भी है, उसके लिए हमने जो rate लिया है, उसके आगे percent का sign लगा दिया है, अब यहाँ पर simple interest का formula हम type करेंगे, अब चूंके इस बार formula में rate के आगे percent का sign हमने लगाया है, इसलिए हमें इस multiplication को 100 से divide करने की आवश्यक्ता नहीं है, अब हम सीधे enterprise करेंगे, यह देखे हमें result मिल गया है, जो वही है जो हमको पहले मिला था, तो यह हुआ simple interest निकालने का दूसरा तरीका, अब हम एक और example के साथ भी simple interest calculate करते हैं, इस बार हम अवधी यानि period महिनों में लेंगे, यह देखे, यहाँ पर हमने जो time लिया है, वो महिनों में लिया है, time है 26 महिने, चलिए देखते हैं इसके लिए simple interest कैसे calculate होगा, यहाँ इस example में principal amount है 1500 रुपए, rate है 8% वार्शिकदर के हिसाब से, और time जो है यहाँ इस बार हमने वर्ष की जगह महिनों में लिया है, तो यहाँ पर time है 26 महिने का, अब हम देखते हैं इसके लिए simple interest कैसे calculate होगा, यहाँ पर equal to का sign लगा करके bracket open करेंगे, अब हम principal amount को select करेंगे, उसके बाद multiply का निशान लगाएंगे, फिर हम rate select करेंगे, और फिर multiply का निशान लगाएंगे, फिर हम select करेंगे time, चुकि time months में हैं यानि महिनों में हैं और हमारी ब्याजदर वार्शिक है, इसलिए हम time जो की महिनों में हैं उसको 12 से भाग देंगे, तो यह time select करने के बाद हम इसको divide करेंगे 12 से, ऐसा करने से माह जो हैं वो वर्श में बदल जाएंगे, अब हम bracket close कर देंगे, अब हम यहाँ पर divide by 100 करेंगे, अब enter press करेंगे, यह देखिए हमको result मिल गया है, अब इस example में भी हम formula में percent का sign लगाकर simple interest calculate करके देखते हैं, यह देखिए यहाँ पर हमने interest rate लिया है, उसमें percent का sign लगा दिया है, अब वापस हम यहाँ नीचे वही formula टाइप करेंगे, equal to का sign लगाएंगे, bracket open करेंगे, और अब वापस से हम principal amount, rate, time इनको select करते जाएंगे, यह वापस हमने multiplication का sign लगा करके time को भी select कर लिया, और अब हम time को चुकि महिने में हैं, इसलिए उसको divide करेंगे 12 से, अब यहाँ पर एक चीज का ध्यान रखना है, कि चुकि rate जो हमने लिया है interest rate, इसमें percent का sign लगा हुआ है, इसलिए अब हमको यहाँ पर इसको hundred से divide करने की जरूरत नहीं है, एक और बात बता दें कि यह सारी जो values हैं इस formula में वो हमने select की हैं, आप चाहें तो उन्हें manually भी लिख सकते हैं, पर select करने का फायदा यह है कि अगर हम कोई भी change करते हैं किसी भी value में, तो उसका result अपने आप यहाँ पर change हो जाता है, अब हम enterprise करेंगे, यह देखिए यहाँ पर भी वही result आया है, जो कि पहले आया था, अब हम एक और different और simple example ले रहे हैं, इस example में हमें 1000 रुपए पर दो प्रतिशत प्रतिमाह की ब्याज दर से एक साल का simple interest calculate करना है, यहाँ पर हम इसे calculate करते हैं, equal to का sign लगा कर हमने principal amount लिया, into rate, जो है 2%, इसके बाद multiplication का sign लगा करके हमने डाला time, अब चुकि ब्याज दर जो है वो प्रतिमाह के हिसाब से है, तो यह जो हमारा period है याने time है, यह साल में है, इसको माह में convert करने के लिए हम इसको गुणा कर देंगे 12 से, अब enterprise करेंगे, यह देखिए यहाँ पर हमें result मिल गया है, हमें 240 रुपए ब्याज की प्राप्ति होगी, अब हम एक ऐसा example भी देख लेते हैं, जिसमें यदी समय दिनों में हो, तो फिर simple interest कैसे calculate करेंगे, यहाँ पर यह जो time है वो हमने days में डाला है, माली जिये हमारा principal amount है, 1500 रुपए, rate 10 प्रतिशत वार्शिक ब्याज दर्स और जो समय है, वो है 100 दिन, अब इसके लिए हमें simple interest कैलकुलेट करना है, यहाँ पर हम formula लगाएंगे, equal to का sign लगाया, सबसे पहले हमने लिया, principal amount, into, rate है 10%, into, time जो है, वो है 100 days, अब यदी period days में हो, या जो time है वो days में हो, तो इसे वर्शों में परिवर्टित करने के लिए, आप जिस वर्श की कैलकुलेशन कर रहे हैं, उसमें जितने दिन हैं, उतने से भाग देना होगा, हम इसको भाग दे रहे हैं 365 से, क्योंकि एक साल में 365 दिन है, ये देखिए, formula हमने वैसे ही type किया है, principal amount into rate into time, और चूंकि time दिनों में है, इसलिए इसको हमने divide किया है 365 से, जिसे कि ये वर्श में बदल जाए, अब हम enterprise करेंगे, ये देखिए, यहाँ पर हमें result मिल गया है, अब ये देखिए, यहाँ पर हमें result मिल गया है, जब कोई व्यक्ति किसी अने व्यक्ति से या बैंक से रुपया उधार लेता है, तो उसे उस धन का उप्योग करने के लिए जो किराया देना पड़ता है, उसे ब्याज कहते हैं, और उधार लिये गए धन को मूल धन कहा जाता है, जब उधार ली गई धन राशी का ब्याज न देकर उसे मूल धन राशी में जोड़ दिया जाता है, तो उसे मिश्रधन कहते हैं, और फिर मिश्रधन पर ब्याज लगाया जाता है, तो उसे compound interest यानि चक्रव्रधी ब्याज कहा जाता है, संक्षेप में हम ये कह सकते हैं कि इस पध्धती में ब्याज पर भी ब्याज लिया जाता है, यहां हम आपको एक जुरूरी बात बता दें कि सामान्य तह चक्रव्रधी ब्याज की कैलकुलेशन, monthly यानि हर महिने, quarterly यानि हर तीन महिने में, या फिर half yearly यानि हर छह महिने में की जाती है, compound interest किस तरह से calculate किया जाता है, ये हम आपको एक उधारण द्वारा समझा देते हैं, मान लिजिए आपने 40,000 रुपए 8 प्रतिशत वार्शिक ब्याज की दर से एक साल के लिए किसी व्यक्ति को दिये, जिसके compounding ब्याज की calculation प्रतीमा होना है, यहाँ पर 8 प्रतिशत वार्शिक ब्याजदर से मतलब है, 100 रुपए का एक वर्ष का साधरन ब्याज 8 रुपए देना होगा, पर यहाँ पर हमें प्रतीमा compounding interest calculate करना है, और एक वर्ष में 12 महिने होते हैं, तो प्रतिमा के हिसाब से हमें 12 बार ब्याज calculation करना होगा, और हर माह के ब्याज को अगले माह की calculation में मूलधन के साथ जोड़ कर, उस पर फिर से ब्याज निकालना होगा, और इस तरह निकाले गए ब्याज को जोड़ कर, हमें एक साल का compound interest यानि चक्र वृद्धी ब्याज प्राप्थ होगा, तो चलिए अब हम compound interest कल्कुलेट करके देखते हैं, चुकि एक वर्ष में 12 महिने होते हैं, और हर महिने का अलग-अलग ब्याज हमको निकालना है, इसलिए हमने यहाँ पर month में एक से बारह तक numbers लिख दिये हैं, यहाँ पर हमको principal amount यानि मुलधन लिखना है, तो उसके लिए हम यहाँ पर equal to का sign लगाएंगे, इसके बाद यहाँ पर जो principal amount लिखा हुआ है, उससे select कर लेंगे, और उसके बाद enter press करेंगे, तो यह देखिए, यह जो हमारा principal amount है, 40,000 रुपए वो यहाँ पर आ गया है, अब आप सोच रहे होंगे कि हम यहाँ पर सीधे 40,000 रुपए directly type कर सकते थे, पर वो हमने इसलिए नहीं किया है, ताकि अगर यहाँ पर हमारे किसी भी value में कोई change हो, तो इस data में वो change अपने आप आ जाए, अब इसके बाद हमें, एक माह का interest calculate करना है, तो उसके लिए यहाँ पर हम equal to का sign type करेंगे, और उसके बाद यह जो principal amount है, इसको select करेंगे, और उसके बाद multiplication का sign लगा करके, यह जो rate of interest है, इसको select करेंगे, अब चुकि यह जो rate of interest है, यह सभी 12 मेनों के लिए यही रहेगा, तो इसके लिए हम इसको fix कर देते हैं, इसको fix करने के लिए, यह वाली जो cell यहाँ पर लिखी हुई है, इसको हम select करेंगे, और F4 की press कर देंगे, यह देखिए, यहाँ पर अब यह value fix हो गई है, इसको हमने fix इसलिए किया है, कि जब हम इस formula को copy करने के लिए नीचे तक drag करेंगे, तो rate of interest की जो value है, वो नीचे तक के cells में same बनी रहेगी, अब यहाँ पर फिर से multiplication का sign लगा करके, हम अवधी यानि time लिखेंगे, और हमारी अवधी जो है, उसको हम लिख रहे हैं, एक बटा बारह, यहाँ पर हमने एक बटा बारह इसलिए लिखा है, क्योंकि हमारी ब्याज तर जो है, वो वार्शिक है, और हमें हर माह ब्याज की calculation करना है, तो एक माह को वर्ष में बदलने के लिए हमने 12 से भाग दिया है, अब हम enterprise करेंगे, यह देखे, यह हमारा एक महिने का ब्याज है, अब अगले महिने के लिए हमें जो ब्याज calculate करना है, वो इस महिने के ब्याज और मूलधन को जोड़ कर करना है, तो इसके लिए हम यहाँ पर new principal amount यानि मिश्रधन calculate करेंगे, उसके लिए यहाँ पर equal to का sign लगाएंगे, और उसके बाद principal amount और interest को add करेंगे, तो यह बीच में हमने plus का निशान लगाया और उसके बाद interest वली सल को select कर लिया, अब enterprise करेंगे, यह देखें यहाँ पर हमें मिश्रधन मिल गया है, अब अगले महिने का जो ब्याज निकलेगा, वो इसी मिश्रधन के लिए निकाला जाएगा, तो इसके लिए हमको इस मिश्रधन को principal amount वाले कॉलम में ले जाना है, क्योंकि अगले महिने के लिए अब हमारा जो principal amount है, वो ये वाला मिश्रधन होगा, इसको भी हम यहाँ से सीधे copy नहीं करेंगे, क्योंकि हम चाहते हैं कि हर माह का मिश्रधन अगले माह के principal amount में अपने आप आता जाए, तो उसके लिए यहाँ पर हम equal to का sign लगाएंगे, और उसके बाद इस cell को select करेंगे, और फिर enterprise कर देंगे, ये देखिए, ये जो new principal amount है, वो यहाँ पर आ गया है, अब हम इसे drag करके नीचे तक copy कर लेते हैं, जिससे कि पूरे 12 महिनों का ब्याज और मिश्रधन हम calculate कर सकें, पर यहाँ पर एक बाद ध्यान रखना है, कि जब आप इसे drag करके copy करें, तो वो आपको इसी second cell से करना है, यहाँ से नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पर जो principal amount हम लाए थे, वो हम यहाँ से उठा करके लाए थे, जबकि अब आगे की जितनी भी cells हैं, उसमें हम चाहते हैं कि यहाँ वाली जो value है, वो यहाँ पर आए, और वो formula हमने इस दूसरी वाली cell में लगाया है, इसलिए हम इसक copy करेंगे, पहली वाली cell को छोड़ देंगे, और यहाँ से हम इसको नीचे तक copy कर लेंगे, जहाँ तक हमने 12 लिखा है, यह देखिए जब हमने formula यहाँ नीचे तक drag किया, तो यहाँ सब जग़ 0 आ गया है, वो इसलिए क्योंकि अभी हमने केवल एक महिने का मिश्रधन ही calculate क करते जाएंगे, यहाँ पर 0 की जगह, जो भी principal amount यहाँ पर आएगा, वो अपने आप उठकर यहाँ आता जाएगा, अब आगे के महिनों के ब्याच के calculation के लिए, हमने इस cell में जो formula लगाया है, उसे drag करके नीचे तक copy कर लेते हैं, अब यहाँ पर तो आप देख सकते हैं कि ब्याच calculate हो गया है, क्योंकि इस वाली cell में principal amount लिखा हुआ है, पर चुंकि यहाँ 0 है, इसलिए आगे के months के लिए जो ब्याच है, वो अभी यहाँ पर 0 दिखाई दे रहा है, जैसे ही हम मिश्रधन calculate करेंगे, यहाँ पर ब्याच भी अपने आप update हो जाएगा, यहाँ से मि कालने के लिए जो formula हमने लगाया था, उसको भी हम नीचे तक drag करके copy कर लेते हैं, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसे ही हमने इस वाले column में formula को नीचे तक copy किया, तो principal amount और interest वाले column के सभी cells में 0 की जगह जो भी amount आना चाहिए था, वो calculate हो करके आ गया है, यहाँ प रही हैं, उसमें decimal के बाद दो अंक दिखाई दे रहे हैं, ऐसा इसलिए क्योंकि हमने number वाले block में यहाँ पर drop down menu में से number select करके रखा हुआ है, अगर यहाँ पर decimal के बाद आपके दो से ज्यादा अंक आ रहे हूं, तो आप इन columns को select करके number block में जाकर के drop down menu से number select कर लें, तो य अपने आप decimal के बाद दो अंक हो जाएंगे, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, और वर्ष भर का compound interest calculate कर लेते हैं, compound interest calculate करने के लिए हमें 12 महिनों के ब्याज को जोड़ना पड़ेगा, उसके लिए ये जो 12 महिनों का interest है, इसको हम select करके auto sum पर click करेंगे, तो ये देखिए, यहाँ पर हमें एक वर्ष का compound interest मिल गया है, अब ये जो result हमें मिला है, इसको एक बार re-check कर लेते हैं, इसके लिए हमें ये जो आखरी वाला मिश्रधन है, इसमें से हमारा जो मूलधन था, 40,000 रुपए उसको घटाना होगा, तो उसके लिए यहाँ पर हम equal to का sign लगाएंगे, और उसके बाद आखरी वाला जो मिश्रधन है, इसमें से हम minus करेंगे मूलधन को, और फिर enterprise करेंगे, ये देखिए, ऐसा करते ही हमें वर्ष भर के compound interest का amount मिल गया है, और आप देख सकते हैं, कि ये जो दोनों राश हैं, ये सेम हैं, अब हम एक और उधारन लेते हैं, और देखते हैं कि 40,000 रुपए principal amount के लिए 8 प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से 2 साल का quarterly basis पर compound interest कैसे calculate करेंगे, calculation करने से पहले आपको एक जरूरी बात बता दें कि चूंकि हम quarterly basis पर compound interest कैलकुलेट कर रहे हैं, तो उसके लिए जो calculation होगी, वो प्रती तीन माह में होगी, यानि एक वर्ष में चार बार ब्याज कैलकुलेट होगा, और चूंकि हम 2 साल का ब्याज निकालना चाह रहे हैं, जिसमें की 8 quarters होँगे, तो उसके लिए यहाँ जो month वाला column है, उसकी बजाए हम इसको कर देते हैं quarter, और यहाँ पर 1 से 8 numbers डाल देते हैं, यहाँ पर हमने 8 quarters लिख दिये हैं, अब हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर हमको चाहिए principal amount, तो जैसा कि हमने आपको पहले बताया था, equal to का sign लगाएं, और यहाँ से principal amount, select कर लें, enter प्रेस कर दें, तो यह देखिए यहाँ पर principal amount आ गई है, अब इसके बाद interest वाले कॉलम में equal to का sign लगा करके, पहले principal amount, select करेंगे, और फिर multiplication का sign लगा करके, rate of interest select करेंगे, चूंकि rate of interest सभी quarters के लिए यही रहेगा, इसलिए हमको इसको fix करना है, इसको हम select करेंगे, और F4 की press कर देंगे, अब यहाँ हमें multiplication का sign लगा कर अवधी लिखना होगी, अब चूंकि हम quarterly ब्याज की calculation कर रहे हैं, और एक quarter तीन महा का होता है, इसका मतलब कि ब्याज की calculation हर तीन महा में होगी, इसलिए यहाँ पर हम तीन लिखेंगे, और तीन महा को वर्ष में convert करने के लिए, हमें इसमें 12 का भाग देना होगा, तो यहाँ हम लिख देंगे 3 by 12, अब enterprise करेंगे, यह देखें, यहाँ पर हमें result मिल गया है, हमें 800 रुपए ब्याज की प्राप्ति होगी, अब हम new principal amount यानी मिश्रधन calculate करेंगे, क्योंकि अगला जो ब्याज लगेगा, वो इसी मिश्रधन पर लगेगा, इसके लिए हम principal amount और interest को जोड़ देंगे, तो यहाँ पर हम equal to का sign ल amount select करेंगे, plus का निशान लगा करके, interest select कर लेंगे और enter press करेंगे, यह देखें, हमें मिश्रधन मिल गया है, अब जो अगले quarter का ब्याज निकाला जाएगा, वो इसी मिश्रधन पर निकाला जाएगा, तो उसके लिए हमको यह जो मिश्रधन है, इसको यहाँ principal amount वाले column में ल लगाएंगे, equal to, और उसके बाद इस cell को select करेंगे और enter press कर देंगे, तो यह देखिए, यहाँ से यह जो new principal amount है, वो principal amount वाले column में आ गया है, और अब हम इस principal amount को drag करके नीचे तक copy कर लेंगे, एक बार फिर याद दिला दें, कि यह जो formula हमको drag करना है, चूंकि वो हमने दू वाले वाले cell से copy ना करें, क्योंकि यह जो हमारा मूलधन है, वो यहाँ से आया है, जबकि हम चाहते हैं कि यहाँ पर अब आगे जो भी amount आये, वो इस column से आये, इसलिए यहाँ से अब इस formula को नीचे तक हम drag करके copy कर लेंगे, अब इन दोनों columns में जो formula लगाए हैं, उनको हम नीचे तक drag करके copy कर लेंगे, अब दो वर्ष का compound interest जानने के लिए हमें इन सभी quarters के ब्याज को जोड़ना पड़ेगा, उसके लिए आठों quarters के interest को select करके हम auto sum पर click कर देंगे, यह देखिए यहाँ पर हमें दो वर्ष का compound interest मिल गया है, इसको भी हम एक बार री चेक कर लेते हैं, उसके लिए हमें आखरी वाले मिश्रधन में से यह जो मूलधन है 40,000 रुपए उसको घटाना होगा, यहाँ पर हम equal to का sign लगाएंगे, और आखरी वाले मिश्रधन में से minus करेंगे, यह जो हमारा original मूलधन था उसको, अब एंटर प्रेस करेंगे, यह देखें ऐसा करते ही हमें दो वर्ष के compound interest का amount मिल गया है, आप देख सकते हैं कि यह दोनों जो राशिया हैं, यह बिलकुल सेम है, इसी तरह यदि ब्याज की दर वार्षिक है और आप 6-6 मा का यानि अर्धवार्षिक compound interest निकालना चाहते हैं, तो यहाँ फॉर्मुले में अ और बाकी की जो process है वो आपको इसी तरह follow करनी है, किसी number का power यानि घात कैसे निकाला जाता है या अपने स्कूल में mathematics के अंतरगत जरूर पढ़ा होगा, यदि 2 की power 5 है तो उसे कुछ इस तरह से लिखा जाएगा, पहले हम आपको इसे manually calculate करना पताएंगे और उसके बाद Excel में इसे calculate करने का तरीका बताएंगे यहाँ पर हमने एक table बनाई हुई है, जिसमें first column में numbers हैं और दूसरे column में उनकी कितनी power calculate करना है, वो लिखी हुई है result वाले column में पहले हम आपको बता देते हैं कि किसी number की power manually कैसे calculate की जाती है जैसे कि यहाँ पर पहला number है 2 और उसकी power भी 2 है तो इसके लिए equal to का sign लगाएंगे और उसके बाद 2 into 2 करेंगे अब enter press करेंगे यह देखें result मिल गया है अब next number भी 2 है पर इसकी power 5 है तो इसके लिए हमको 2 को 5 times multiply करना होगा यानि 2 को 5 बार गुणा करना होगा उसके लिए हम यहाँ पर लिखेंगे equal to यह यहाँ पर हमने 2 का 5 बार गुणा किया है तो यह हो जाएगा 2 into 2 4 4 into 2 8 8 into 2 16 और 16 into 2 32 यानि इसका जो उतर है वो आना चाहिए 32 देखते हैं कि यह answer आता है या नहीं enter press करेंगे यह देखिए यहाँ पर हमारा जो result है वो आया है 32 manually हम power तब calculate कर सकते हैं जब number और power दोनों छोटे हों जैसे 2 to the power 2 2 to the power 5 3 to power 2 इत्यादी पर जब बड़े numbers और powers दिये गए हों जैसा कि आप इस table में आगे देख सकते हैं तब manual calculation करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है ऐसे में हम power formula का उप्योग कर सकते हैं जैसे कि यहाँ पर 111 का 4 बार गुणा करना है अब यह हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा तो इसके लिए हम power formula का उप्योग करेंगे यहाँ पर हम power formula आपको यूज करके बता रहे हैं यहाँ पर यह 3 to the power 2 है इसको तो हम आसानी से कर सकते हैं 3 into 3, 9 हो जाएगा हम इसके power बढ़ा देते हैं हमने इसके power बढ़ा करके 6 कर दी अब हम यहाँ पर यह formula लगाते हैं इक्वल टू का sign लगा करके लिखेंगे power यह देखिए यहाँ पर यह दिखाई दे रहा है double click कर लेते हैं अब इसमें पहला argument है number उसके लिए हम number को select करेंगे उसके बाद comma लगा करके दूसरा जो argument है power तो power select कर लेंगे इसके बाद bracket close करेंगे और enter press कर देंगे यह देखिए यहाँ पर यह answer आ गया है अब यहाँ से हम इस formula को नीचे तक copy करने के लिए drag कर लेंगे यह देखिए दूसरे numbers और powers का भी calculation हो गया है और यह result यहाँ पर हमारे सामने है अब हम एक बार manually check कर लेते हैं कि यह calculation सही हुआ है या नहीं इसके लिए हम किसी भी number का example ले लेते हैं जैसे 89 to the power 3 तो हम 89 को manually 3 बार multiply करके देखते हैं equal to का sign लगाया 89 into 89 into 89 enter press किया यह देखिए हमें वो ही result मिल रहा है जो हमें power formula से मिला power calculate करने का एक और तरीका भी है उसके लिए हम यहाँ से इस result को delete कर रहे हैं अब हम आपको यहाँ पर यह करके बताते हैं इसके लिए हम equal to का sign लगाएंगे number वाला cell select करेंगे और उसके बाद shift और 6 प्रेस करेंगे जिससे की power का sign लग जाएगा यह देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं यह power का sign लग गया है अब power वाला cell select करेंगे और enter press कर देंगे यह देखिए वापस से वही result आ गया है तो इस तरह से एक्सल में आप दुनों तरीके से power formula का उप्योग करके किसे भी number की power calculate कर सकते हैं जब कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति से या बैंक से रुप्या उधार लेता है तो उसे उस धन का उप्योग करने के लिए जो किराया देना पड़ता है उसे ब्याज कहते हैं और उधार लिये गए धन को मूल धन कहा जाता है जब उधार ली गई धन राशी का ब्याज न देकर उसे मूल धन राशी में जोड दिया जाता है तो उसे मिश्रधन कहते हैं और फिर जब मिश्रधन पर ब्याज लगाया जाता है तो उसे compound interest यानि चक्र व्रिधी ब्याज कहा जाता है संक्षेप में कहा जा सकता है कि इस पध्धती में ब्याज पर भी ब्याज लिया जाता है हम आपको चक्र वृध्धी ब्याज की कैलकुलेशन yearly याने वार्षिक, half yearly याने अर्धवार्षिक, quarterly याने हर तीन महिने में और monthly यानी हर महिने के आधार पर करके बताएंगे एक ज़रूरी बात बता दें कि हम इन सभी फॉर्मुलों द्वारा compound interest कैलकुलेट करेंगे फॉर्मुलों में PV का मतलब है present value यानी principal value R का मतलब है rate और N का मतलब अवधी यानी duration है सबसे पहले हम yearly basis पर compound interest कैलकुलेट करना सीख रहे हैं माली जी आपने 25,000 रुपए 8.5 प्रतिशत वार्शिक ब्याज की दर से चार साल के लिए किसी व्यक्ति को दिये जिस पर ब्याज की कैलकुलेशन प्रतिवर्श करना है पर चक्र व्रधी ब्याज को समझने से पहले हम साधारन ब्याज की कैलकुलेशन कर लेते हैं सिंपल इंटुरेस्ट कैलकुलेट करने का फार्मुला हम आपको पहले ही बता चुके हैं इसके लिए इकुल्टू का साइन लगाएंगे ब्रैकेट ओपन करके प्रिंसिपल अमाउंट रेट और टाइम को मल्टिप्लाय कर लेंगे और उसके बाद ब्रैकेट क्लोस कर देंगे फिर इसको हम डिवाइट करेंगे हंड्रिट से एंटर प्रेस करेंगे यह देखिए यहाँ पर हमको रिजल्ट मिल गया है साधरन ब्याज की राशी आथ हजार पान्सो रुपए होगी अब चलिए यहाँ पर लिखे हुए फार्मुले द्वारा कंपाउंड इंटरिस्ट केल्कुलेट करके देख लेते हैं यहाँ पर हम यह फार्मुला लगाएंगे इसके लिए हम एकुल टू का साइन लगा करके ब्रैकेट ओपन करेंगे अब यहाँ पर देखे फार्मुले में सबसे पहले है प्रेजंट वैल्यू तो हम प्रेजंट वैल्यू वाला सेल सेलेक कर लेंगे अब मल्टिप्लाइ का साइन लगा करके ब्रैकेट ओपन करेंगे वन लिख करके प्लस का साइन लगाएंगे इसके बाद formula में है r divided by 100 r का मतलब है ब्याजदर तो इसके लिए हम ब्याजदर वाली cell को select कर लेंगे और अब इसको divide करेंगे 100 से bracket close कर देंगे अब इस formula में आप देख सकते हैं कि 1 प्लस r upon 100 की power n है तो इसको power की तरह calculate करने के लिए यहाँ पर हम shift और 6 प्रेस करके power का निशान लगाएंगे यहाँ हम आपको एक जरूरी बात बता दें कि power कैसे calculate की जाती है यह हम आपको पहले के वीडियो में बता चुके हैं और उसकी link इस वीडियो के description में दी गई है यहाँ पर power का निशान लगाने के बाद n यानी duration जो की चार वर्ष है उसके लिए cell को select कर लेंगे और अब bracket close कर देंगे अब इसमें से हमें principal value को घटाना है तो minus का sign लगा करके principal value वाला जो cell है उसको वापस select करेंगे और enter press कर देंगे यह देखिए यहाँ पर हमको compound interest मिल गया है इसमें decimal के बाद बहुत सारे numbers हैं तो हम इनको कम कर देते हैं decrease decimal की साहता से हम decimal के बाद के बल दो digits ले रहे हैं चलिए अब एक flow chart की साहता से हम आपको simple interest और compound interest calculate करने में कहाँ पर क्या अंतर आया है यह समझा देते हैं सबसे पहले हम देखते हैं simple interest इसमें हमारी जो present value है वो है 25,000 रुपए पहले साल के अंत तक 8.5% ब्याज़दर से जो ब्याज लगा वो है 2,125 रुपए और इसी तरह से हर साल जो साधरन ब्याज लग रहा है वो है 2,125 रुपए और हमारा जो मूलधन है वो वैसा की वैसा है 25,000 रुपए अब हम इन चार सालों के ब्याज को जोड लें तो इन चार सालों में हमारा जो टोटल साधरन ब्याज लग रहा है वो है 8,500 रुपए वहीं जब हम compound interest को देखते हैं तो यहां पर हमारा मूलधन वही है 25,000 रुपए और पहले साल के अंति तक 8,5 प्रतिशत ब्याज दर से जो हमारा ब्याज बना है वो simple interest जैसा ही है 2,125 रुपए 25,000 में ये ब्याज जुड जाएगा तो ये जुड कर 27,125 रुपए हो जाएगा जो की हमारा मिश्रधन है और यही मिश्रधन अगले साल के लिए मूलधन बन जाएगा अब दूसरे साल का जो ब्याज लगेगा वो इस राशी पर लगेगा तो दूसरे साल में हमारा ब्याज बना है 2,305 रुपए तीसरे साल के लिए हम इस राशी को भी मुल्धन में जोड़ देंगे और अब जो ब्याज लगेगा वो इस राशी पर लगेगा इसलिए तीसरे साल में हमारा जो compound interest है वो बना 2501 रुपए और चोथे साल के लिए अब जो ब्याज लगेगा वो 31,932 रुपए पर लगेगा इसलिए चोथे साल में हमको जो ब्याज लग रहा है वो है 2714 रुपए इनको अगर हम जोड़ें तो compound interest जो बनता है वो बनता है 9,646 रुपए अब हम देखते हैं अर्द वार्षिक यानि half yearly compound interest किस तरह से निकाला जाए यहाँ पर 25,000 principal amount है 8,5% वार्षिक ब्याज दर और अवधी 4 वर्ष के लिए हमें ब्याज की calculation यानि जो compounding है वो प्रती 6 महिने में करना है आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने formula पहले से लिखा हुआ है यहाँ हम वार्षिक ब्याज दर को 2 से divide कर रहे हैं कारण हमें यहाँ पर 6 महा की ब्याज दर चाहिए और इसके बाद power का sign लगा करके period को हम 2 से गुना कर रहे हैं इसकी वज़ा यह कि हमने जो ब्याज की calculation की है वो 6 महा की है और एक वर्ष की calculation के लिए हमें इसमें 2 का गुना करना पड़ेगा आसान भाशा में कहा जाए तो जब हम अर्धवार्षिक compounding करते हैं तो ब्याज दर का आधा और समय का 2 गुना कर देते हैं अब हम यहाँ पर formula टाइप करते हैं equal to का निशान लगाएंगे bracket open करेंगे और सबसे पहले हम principal value select कर लेंगे multiplication का निशान लगाएंगे bracket open करेंगे 1 प्लस हमको ब्याज दर चुन्नी है उसके लिए हम यह cell select कर लेंगे अब इसको हमको 2 से भाग देना है तो हम इसको divide by 2 करेंगे और इस पूरे को हमको 100 से divide करना है इसलिए अब divide by 100 करेंगे bracket close करेंगे अब shift के साथ 6 प्रेस करके power का निशान लगाएंगे अब यह जो power है वो है 2N यानि हमको जो हमारी अवधी है उसमें 2 का गुणा करना है तो bracket open करेंगे 2 इसको multiply करेंगे हमारी अवधी से जो है 4 years इसके लिए हम इसको select कर लेंगे bracket close करेंगे अब यहाँ पर एक और bracket close करेंगे और अब इसमें से हमको minus करना है present value तो उसके लिए वापस हम present value वाली को select कर लेंगे यहाँ पर हम manually भी यह सारी संख्याइं लिख सकते थे पर उसकी बजाए हम यहाँ पर इन values को select कर रहे हैं ताकि भविश्य में अगर कभी हमको इन किसी भी value में कोई change करना हो तो हमारे result में अपने आप change हो जाए हमको सारी संख्याइं फिर से type ना करना पड़ किया है अब हम enterprise करेंगे यह देखिए यहाँ पर हमें हर 6 महिने में लग रहे ब्याज का compound interest मिल गया है इसके भी decimal के बाद की जो digits हैं उनको हम कम कर लेते हैं अब हम यह भी देख लेते हैं कि अगर हम उपर दी गई किसी भी value में कोई change करेंगे तो हमारे result पर किस तरह से प्र की सजार कर दी अब जैसे ही हम enterprise करेंगे देखिए यहाँ पर अपने आप result इस हिसाब से change हो गया है अगर हम period change करते हैं तो भी हमको यहाँ पर बदलाव दिखेगा चार की जगह हमने यहाँ पर 5 कर दिया जैसे enterprise करेंगे यह देखिए यहाँ पर compound interest फिर change हो गया तो values को select करन का यह फाइदा होता है कि आपको बार-बार वहाँ पर formula type नहीं करना पड़ेगा अब हम देखते हैं कि 25,000 principal amount के लिए 8.5% वार्षिक ब्याज की दर्स से 4 साल का compound interest कैसे calculate करेंगे इसमें compound interest की calculation हमें हर 3 महिने में करना है यानि quarterly करना है यहाँ पर हम formula लगाएंगे, equal to का sign लगा करके bracket open करेंगे, सबसे पहले हम present value वाली जो cell है उसको select करेंगे, अब multiplication का निशान लगाएंगे, फिर bracket open करेंगे, 1 प्लस, अब हमको rate लेना है, तो हम rate वाली cell को select कर लेंगे, यहाँ पर हमने rate को 4 से divide किया है, और समय को 4 से multiply किया है, ऐसा हमने इसलिए किया, क्योंकि ब्याज हर 3 महिने में calculate होगा, यानि ब्याज का हिसाब वर्ष में 4 बार होगा, इसलिए दर को 1 चुथाई और अवधी को 4 गुना करना होगा, तो यहाँ पर यह जो दर है, इसको अब हम divide करेंगे by 4, और इस पूरे को divide करेंगे 100 से, और bracket close कर देंगे, अब हमको power का निशान लगाना है, उसके लिए shift और 6 की इसको press करेंगे, फिर से bracket open करेंगे, अब 4 को multiply करेंगे, अवधी से जो की है, चार साल हमने यह select कर ली, यह value select कर ली, अब bracket close करेंगे, एक बार फिर से bracket close करेंगे, और अब हम इसमें से minus करेंगे present value, enterprise करेंगे, यह देखिए हमें हर 3 महिने में लग रहे ब्याज का compound interest मिल गया है, आई अब देखते हैं कि यदि ब्याज हर महिने में लग रहा हो, तो compound interest कैसे calculate होगा, उसके लिए भी values वही हैं, 25,000 रुपए 8.5 प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से, 4 साल के लिए हमने किसी व्यक्ति को दिये, और उसके लिए हमें ब्याज की calculation हर मा करनी है, उसके लिए हम ये उपर दिये हुए formula को use करेंगे, इस बार हमने ब्याज दर को यानि r को 12 से divide किया है, और n यानि duration को 12 से multiply किया है, ऐसा हमने इसलिए किया क्योंकि ब्याज हर महीने calculate होगा, यानि ब्याज का हिसाब वर्ष में 12 बार होगा, इसलिए दर को 12 हिस्सों में बाटा और अवधी को 12 गुना किया, आईए अब इस formula को हम यहाँ पर नीचे लगाते हैं, equal to का निशान लगाएंगे, bracket open करेंगे, सबसे पहले हम select करेंगे, present value, multiplication का निशान लगाएंगे, फिर bracket open करेंगे, और one plus type करने के बाद, हम select करेंगे, rate, इसको divide करेंगे 12 से, और इस पूरे को divide करेंगे 100 से, उसके बाद bracket close कर देंगे, पावर का निशान लगाएंगे, फिर से bracket open करेंगे, अब हम type करेंगे 12, multiplication का निशान लगाएंगे और उसके बाद हम period वाली cell को चुनेंगे, bracket close करेंगे, एक और bracket close करेंगे और अब इसको minus करेंगे present value से, एंडर प्रेस करेंगे, यह देखिए यह हमको compound interest मिल गया है, Excel में count formula का उप्योग तो हम आपको पहले ही बता चुके हैं, count formula किसी column या row में कितनी cells हैं यह count करने के लिए उप्योग में आता है, पर आज हम आपको decount formula के बारे में बता रहे हैं, decount हमारे द्वारा दी गई condition के अधार पर database के किसी एक column के numbers को count करने के लिए उप्योग में लाया जाता है, एक बाद हम रखें यह सिर्फ उनी cells की value को count करेगा जिन में numerical values हो, इसे हम एक उदारन से समझ लेते हैं, यहाँ पर हमने कुछ students का database बनाया हुआ है, इस database में students के नाम, उनकी class, उनकी age और उनकी height लिखी हुई है, माल लिजे आपको कुछ conditions के आधार पर दो football teams बनानी हैं, पहली condition तो यह कि हमें 9th class के उन बच्चों को लेना है जिनकी height 154 cm से ज्यादा है, तो हमें यह पता करना है कि class 9 के कितने बच्चों की height 154 cm से ज्यादा है जिने हम team में ले सकते हैं, दूसरी condition हमने यहाँ पर लिख रखी है, वो यह कि हमें 10th class के उन बच्चों को लेना है जिनकी उम्र 16 साल है, तो यहाँ पर हमको यह पता करना है कि class 10 के कितने बच्चों की age 16 साल है जिने हम team में ले सकते हैं, हम decount formula को दोनों conditions के लिए अलग-अलग तरीकों से उप्योग करके देखेंगे, पहला formula की साहता से और दूसरा insert function option की साहता से चलिए पहले formula का उप्योग करते हैं, formula type करने से पहले जो भी condition formula में लगानी हो उसे अलग से लिख लें, ध्यान रखें कि condition और database की heading सेम होनी चाहिए, नहीं तो formula value को read नहीं कर पाएगा, यह ज़रूरी नहीं कि आप criteria में सभी heading लिखें, आप जिससे आपसे condition लगाना चाहते हैं केवल उसी की heading भी लिख सकते हैं, यहाँ पर हमने criteria के लिए वो सभी heading ले रखी हैं जिनमें numerical value है, चलिए अब formula type करते हैं, सबसे पहले equal to का sign लगाएंगे, फिर type करेंगे decount, यह देखें नीचे formula आ गया है, चाहें तो यहीं से double click कर क्या formula ले सकते हैं, यहाँ bracket के बाद सबसे पहले है database, इसके लिए हमें अपना पूरा database select करना होगा, इसमें database की headings भी select करनी होगी, जैसे हमारे database की पहली line, इसकी headings की है, जिसमें students name, class, age और height है, यहाँ पर database की जो range है, वो student name से शुरू होती है, और 147 पर खत्म होती है, तो हम इस पूरे database को select कर लेंगे, database select करने के बाद comma लगाएंगे, next है field, इसके लिए हमें उस column की heading को select करना है, जिसके लिए हमको counting करनी है, और उसके लिए पूरा column select करने की आवश्यक्ता नहीं, केवल heading पर click करना है, हम किसी भी column की heading select कर लेंगे, क्योंकि हमें केवल counting ही करना है, इसलिए हम age पर click कर रहे हैं, comma लगाएंगे, अब formula में आखिरे option है, criteria, इसके लिए हमें वो condition select करनी है, जिसके आधार पर हमें column में से counting करनी है, तो यहाँ पर यह हमने condition लिखी हुई है, वो यह कि class 9th होनी चाहिए, और height 154 cm से ज्यादा, हम यह पूरी range select कर रहे हैं, क्योंकि यदि बाद में formula में कोई भी change करेंगे, तो result में भी change reflect होगा, bracket बंद करके enter press करेंगे, यह देखें, आप result आगया है, इसका मतलब यह हुआ कि 9th class के 4 बच्चों की height 154 cm से ज्यादा है, चलिए एक बार manually re-check कर लेते हैं, कि formula से जो values मिली हैं, वो सही हैं या नहीं, यह देखें, यहाँ पर हमने 9th class के उन बच्चों को highlight किया है, जिनकी height 154 cm से ज्यादा है, और यह 4 बच्चे हैं, इसका मतलब हमारा formula सही लगा था, अब हम दूसरे तरीके से decount का उपयोग एक नई condition के साथ करके देखते हैं, दूसरे condition हम यह लगाना चाहते हैं, कि हमें class 10th के उन बच्चों को लेना है, जिनकी उम्र 16 साल है, अब हम यह पता करना चाहते हैं कि class 10th के कितने बच्चों की age 16 साल है, जिनने हम team में ले सकते हैं, अब हमें जहाँ result चाहिए, पहले हम वहाँ पर click कर लेते हैं, और अब insert function option के लिए formulas tab में जाकर के यह insert function पर click करेंगे, यह देखे एक dialogue box आ गया है, इसमें यहाँ जो सबसे उपर वाला box है, जिसमें हमको function search करना है, वहाँ पर हम type करेंगे decount और go पर click कर देंगे, यह यहाँ पर function आ गया है, okay पर click कर देंगे, यह decount formula के अंदर जो arguments होते हैं, यह लगलग box में दिखाई दे रहे हैं, सबसे पहला है database, database के लिए इस box में click करके, फिर हम पूरा database select कर लेंगे, अब हम field के लिए उसके सामने वाले box में click करेंगे, और जो भी field चुनना है, उसकी heading पर click करेंगे, जैसे हम height चुन रहे हैं, इसलिए इस heading को select कर लेंगे, criteria वाले option के लिए पहले उसके सामने वाले box में click करेंगे, फिर criteria select करेंगे, याद रखें कि आपको heading भी select करनी है, यह यहाँ पर criteria हमने लिखा हुआ है, इसको heading सहिद select कर लेंगे, अब आप यहाँ देख सकते हैं कि यह जो dialogue box है, इसमें भी यह यहाँ पर नीचे जो है वो result दिखाई दे रहा है, ओखें पर click करेंगे, तो देखिए यह यहाँ पर भी result आ गया है, मतलब दसवी कक्षा के तीन बच्चों की उम्र 16 साल है, चलिए इसको भी हम एक बार manually recheck कर लेते हैं, हम दसवी क्लास के उन बच्चों को highlight कर लेते हैं, जिनकी उम्र 16 साल है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि ऐसे तीन बच्चे ही हैं, अब यदि हम criteria में कोई भी change करेंगे, तो उसका असर result पर भी दिखेगा, माली जिए पहली condition में, हम height in centimeter को 154 से घटा करके 145 कर देते हैं, यानि अब हमको 9th class के essay students चाहिएं, जिनकी height 145 से ज्यादा हो, तो देखिए, जैसे हमने ये change की condition, यहाँ पर result change हो गया है, पहले इसे 4 बच्चे थे और अब इसे 5 बच्चे हो गए हैं, Excel के proofing block में बहुत काम की commands होती है, सबसे मातपून command इसमें spelling होती है, जिसके द्वारा Excel sheet में लिखे हुए text में होने वाली spelling संबंधित रुटियों को सुधारा जा सकता है, और thesaurus command से किसी शब्द के समानार्थी शब्दों को खोजा जा सकता है, चलिए आपको ये दोनों commands उप्योग करके बता देते हैं, जैसा कि आप जानते हैं, MS Word और MS PowerPoint में जो गलत spellings होती हैं, उनके नीचे red color की line आ जाती है, पर MS Excel हमारे द्वारा लिखी गई गलत spelling को इस तरह से highlight नहीं करता है, हमें ये spelling check खुद ही करना पड़ता है, spelling check करने के लिए या तो F7 की प्रेस करें, या फिर review tab पर क्लिक करें, यहां से spelling option पर क्लिक करें, देखें यहां पर एक window open हो गई है, यदि आपने Excel sheet में कोई भी शब्द select नहीं किया होगा, तो ये by default column A की पहली row से check करना start कर देगा, और sheet में जो भी पहला ऐसा शब्द होगा, जिसकी spelling घलत होगी या फिर Excel की dictionary में उस word की spelling कुछ अलग होगी, जैसे कि यहां mark sheet की spelling हमने लिखी तो सही है, पर Excel में mark और sheet के बीच में space है, तो उससे संबंदित सही spelling का suggestion यहां इस box में दिखाई दे रहा है, यहां पर हम आपको एक और बात बता दें कि ज़रूरी नहीं है जो शब्द आप sheet में लिख रहे हूँ, उसकी spelling गलत हो, तभी वो word suggestion box में दिखाई देगा, यदि वो शब्द MS Excel के dictionary में नहीं होगा, तो भी वो आपको यहां पर दिखाई दे जाएगा, यदि आपको इस word के spelling change नहीं करनी हैं, तो ignore once option पर क्लिक कर सकते हैं, और यदि ये शब्द आपके data में एक से ज्यादा बार आया है, और आप चाहते हैं कि suggestion box में अगली बार ये suggestion ना दिखाई पड़े, तो ignore all पर क्लिक करें, अब sheet में जो अगली गलत spelling होगी, वो suggestion box में दिखाई देगी, जैसे कि हमारी sheet में class की spelling गलत है, c-l-a-s लिखी हुई है, तो यहाँ नीचे suggestion box में उससे संबन्धित suggestions आ गए है, यदि suggestion box में जो spelling highlighted है, वो सही है, तो change पर क्लिक करें, और अगर वो सही ना हो, तो बाकी जितने भी suggestions दिये हैं, उसमें से सही spelling को select करके, फिर change पर क्लिक करें, एक बात का ध्यान रखें, change पर क्लिक करने पर, केवल selected गलत spelling ही सही होगी, पर यदि पूरे data में यह गलत spelling कई जगह पर है, और पूरे data में आपको उसको सही करना है, तो change all पर क्लिक करें, हमने change all पर क्लिक किया, और उस पर क्लिक करते ही, शीट में जो next wrong spelling है, उससे समबंदित सही spellings के suggestions यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, इसके लिए भी हम change all पर क्लिक कर रहे हैं, इसी तरह हम दूसरे words भी correct कर लेते हैं, suggestion box में spelling देख करके सही करते जाएं, यहाँ हम आपको एक जरूरी बात बता दें कि ज्यादतर नामों की spelling एक्सल में नहीं होती है, और वो अधिकतर नामों के लिए spelling error दर्शाता है, जैसे कि यहाँ पर राधा एक नाम है, पर एक्सल ने इसके लिए अलग-अलग suggestions यहाँ पर दिखाए हैं, यदि इस तरह का कोई नाम या कोई शब्द आपकी sheet में बार-बार आता है, और आप चाहते हैं कि इस तरह के suggestions बार-बार न आएं, तो add to dictionary option की सहायता से आप उसे dictionary में add भी कर सकते हैं, या फिर आप उसे ignore कर सकते हैं, फिल हाल हम उसे ignore कर रहे हैं, उसके लिए हमने ignore वंस पर क्लिक किया, अब बची हुई spellings भी हम सही कर लेते हैं, आगे बढ़ने से पहले हम आपको, यहां दिखाई दे रहे auto correct option के बारे में भी बता दें, अभी तक हमने जो गलत spellings थी, उन्हें suggestion box में दिखाई दे रहे, suggestions की सहयता से सही spelling चिनकर correct किया, यदि आप auto correct option पर क्लिक करेंगे, तो suggestion box में सबसे पहली जो spelling होगी, वो गलत spelling की जगह पर अपने आप आजाएगी, जैसे ही सभी spelling mistakes clear हो जाएगी, तो ये message आजाएगा, जिसमें लिखा है कि spell check complete हो गया है, अब आप आगे बढ़ सकते हैं, इसको okay करके हम आगे बढ़ते हैं, और proofing block का next option देखते हैं, ये option है thesaurus, इसकी मदद से आप किसी शब्द का समानार्थी, यानि परयावाची शब्द पता कर सकते हैं, मान लीजे आप से कहा जाए कि इस mark sheet के report आपको principal को email द्वारा भेजनी हैं, और जब आप इसे अच्छे से check करते हैं तो आपको लगता है कि कुछ शब्द ऐसे हैं, जिनकी जगर पर उनके समान अर्थवाला कोई दूसरा शब्द आना चाहिए, ऐसे में आप thesaurus option का उप्योग कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ नीचे लिखा हुआ है, इस sentence में make शब्द सही नहीं है, हम देखना चाहते हैं कि make की जगर दूसरा कौन सा ऐसा शब्द लिखें जो यहाँ पर बहतर लगे, इसके लिए हम thesaurus option पर क्लिक करेंगे, यह देखें यहाँ पर thesaurus की side pen open हो गई है, अब जिस भी word के लिए हमें synonym ढूणना है उस word को हम copy कर लेंगे, यहाँ पर हम make के लिए कोई दूसरा word चाह रहे हैं इसलिए हम make को copy कर लेंगे, और फिर इसे यहाँ search box में paste कर देंगे, आप चाहें तो इस word को यहाँ सीधे type भी कर सकते हैं, अब या तो enter press कर दें या फिर यहाँ पर click कर दें, यह देखें यहाँ पर ms excel ने हमें make के समानर्थ वाले कई सारे शब्द दिखा दिये हैं, अब इसमें से आपको जो ठीक लगे वो आप यहाँ से चुन सकते हैं, यहाँ हमको prepare word ज्यादा सही लग रहा है, इसके लिए जैसे हम prepare पर mouse ले जाएंगे यहाँ सामने आपको एक downward arrow दिखाई देगा, इस पर click करें, यहाँ से इस word को copy कर लें, और फिर जहाँ पर वो चाहिए, वहाँ उसको pest कर लें, यह देखिए, यहाँ पर make की जगह prepare word आ गया है, अब sentence के हिसाब से इसको हम correct कर देते हैं और prepare की जगह दी लगा के इसको prepared कर देते हैं, अब हमारा sentence हो गया है, तो इस तरह से, थेसौरस की मदद से आप शब्तों के परियावाची डून सकते हैं, किसी कॉलम या रो में, कंडिशन के according values को जोडने के लिए, सम में फॉर्मूले का उपयोग किया जाता है, यह फॉर्मूला सम और इफ का मिश्रण है, और इससे हमारा काम आसान हो जाता है, सम फंक्शन एडिशन के basic arithmetic operations करता है, और जब हम इफ फंक्शन का उपयोग करते हैं, तब Excel कुछ conditions को test करता है, और जब वो condition पूरी होती है, तो एक cell value written कर देता है, या calculation कर देता है, यहां पर हमने उदारन के लिए एक table ली है, इस example में हमने एक fruit store का data लिया है, जिसमें fruit का नाम, उसके supplier का नाम, और वो fruit stock में कितने available हैं, उसकी जानकरी यहां पर दी है, अब हम यह जानना चाहते हैं, कि stock में total pineapples कितने हैं, और हमने if condition यह लगाई है, कि stock में तभी addition हो जब fruit का नाम pineapple हो, तो उसके लिए हम समय formula का उपयोग करेंगे, यहां पर equal to का sign लगा करके type करेंगे sum if, दिखाई दे रहे formula में से, sum if पर double click करेंगे, अब यहां पर पहला option है range, इसके लिए पूरी range यानि पूरे database को select करेंगे, database की range select करने के बाद कौमा लगाएंगे, फिर next option है criteria, इसके लिए हम fruit के नाम पर click करेंगे, अब हम फिर से कौमा लगाएंगे, formula का last option है sum range, इसके लिए हम उस column या row की range को select करेंगे, जिसकी values को हमें add करना है, यहां पर हमें stock वाले column की values हैं उनको add करना है, इसलिए हम इस column की range को select करेंगे, और यह हमें heading सहित select करना है, अब bracket close करके enter press कर देंगे, यह देखे हमें total pineapples in stock मिल गए हैं, जो की 1600 हैं, अब चलिए इसको हम recheck करते हैं, अब control की press करके किवल pineapple के stock वाली values को हम select कर लेंगे, यह देखे हमने यह pineapple की stock वाली values को select कर लिया है, और यह यहां पर नीचे आप इसका total देख सकते हैं यह भी 1600 आ रहा है, अब हम insert function की मदद से समय formula का उप्योग करना देखते हैं, उसके लिए formula tab में insert function वाले option पर क्लिक करेंगे, अब यह यहां पर sum if लिक करके go पर क्लिक कर देंगे, अब ok पर क्लिक करेंगे, range वाले option के लिए उसके सामने वाले box में क्लिक करके, पूरा database जो है, वो पूरी range सिलेक कर लेंगे, criteria वाले option के लिए उसके box में क्लिक करके, criteria पर क्लिक करेंगे, इस बार हम criteria के लिए दूसरा fruit सिलेक कर रहे हैं, जो है guava, sum range वाले option के लिए उसके सामने वाले box में क्लिक करके, इन स्टॉक वाले कॉलम से range सिलेक करेंगे, और फिर ओकी पर क्लिक करेंगे, यह देखिए यहाँ पर हमें total guavas in stock मिल गए हैं जो की 800 हैं, इसको भी हम recheck करके देख लेते हैं, control की press करके केवल guavas की stock वाली values चुनेंगे, यह देखिए यहाँ पर इनका जो total है वो 800 ही आ रहा है, जब शब्दों के बीच एक से अधिक space होती हैं, तो trim function उन extra spaces को हटा कर शब्दों के बीच में केवल एक ही space रखता है, साथ ही यह function text के आगे पीछे की जो extra spaces हो उसको भी हटा देता है, substitute function एक text को दूसरे text से बदलने के लिए उपयोग में लाया जाता है, चलिए देखते हैं यह दोनों functions किस तरह से काम करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं यह example sheet, पहले हम आपको trim function का उपयोग बता रहे हैं, यहाँ पर पहले नाम में हमने first name और last name के बीच में एक से ज्यादा spaces दी हुई है, अब trim function का उपयोग करके हम इन extra spaces को हटाएंगे, यहाँ पर हम लगाएंगे trim function, equal to का sign लगाकर हम formula start करेंगे, type करेंगे trim, यह देखिए हम formula दिख रहा है, double click करके इसको ले लेंगे, अब यहाँ पर argument है text, उसके लिए हम यहाँ पर लिखे हुए नाम को select करेंगे, और अब bracket close करके enter press कर देंगे, यह देखिए यहाँ पर first name और last name के बीच में extra spaces हट करके single space आ गई है, चलिए अब हम दूसरा example देखते हैं, इस दूसरे example में हमने first name और last name के बीच में दो spaces तो ली ही हैं, साथ ही इसके आगे ही space ली है, इस पर भी जब हम trim function लगाएंगे, तो यह जितनी भी extra spaces हैं वो हट जाएंगी, वापस से हम यह formula लगाएंगे, equal to का sign लगा करके type करेंगे trim, formula यहां से double click करके ले लेंगे, text के लिए हम यह जो नाम बाला cell है इसको select करेंगे, bracket close करके enter press कर देंगे, यह दिखिए आगे जो space थी वो भी हट गई है, नाम के बीच में जो extra space थी वो भी हट गई है, मतलब जहां जहां भी extra spaces थी वो हट गई है, यह function केवल alphabets पर ही नहीं, numbers पर भी काम करता है, तो यहां नीचे हमने एक phone number लिया है, जिसमें आगे std code है और पीछे जो है वो landline number है, और इन दोनों के बीच में एक से ज्यादा space है, जो कि हम trim function की साहता से हटाना चाहते हैं, उसके लिए वापस से हम यह formula लगाएंगे, text में हमने यह phone number ले लिया, bracket close करके enter press किया, तो यह देखिए std code और phone number के बीच में जो extra space थी वो हट गई है और यह single space रह गई है, यह था trim function, चलिए अब आगे बढ़ते हैं और substitute function को समझ लेते हैं, जैसा कि हम आपको पहले बता चुके हैं कि यह function जो है वो एक text को दूसरे text से बदलने के लिए उपयोग में आता है, तो अब हम इसको समझ लेते हैं कि यह कैसे काम करता है, यहाँ पर भी हमने यह phone number वाला एक example लिया है, अब यहाँ पर हम यह जो बीच में space दी हुई है, STD code और phone number के बीच में इस space को हम dash से बदलना चाहते हैं, यानि हम यह चाहते हैं कि space की जगह पर dash आ जाए, तो उसके लिए यहाँ पर हम formula लगाएंगे, equal to type करके फिर हम type करेंगे substitute, यह देखे initials type करते ही formula यहाँ दिख रहा है, double click करके हमने इसको ले लिया, यहाँ पर यह पहला argument है text, इसके लिए हम उस text को select करेंगे जिसमें हम बदलाव करना चाहते हैं, उसके लिए हमने यह phone number वाला cell select कर लिया, अब कॉमा लगाने के बाद अगला argument जो आएगा वो है old text, मतलब वो text जो की अभी हमारे text या data या sentence में मौजूद है और जिसे हम नए text से बदलना चाहते हैं, अब हमारे इस example के लिए जो old text है वो है space जिसे की हम dash से substitute करना चाहते हैं, तो यहाँ पर हम double inverted commas लगाएंगे, space देंगे और उसके बाद यह double inverted commas को close कर देंगे, फिर comma लगाएंगे और अब आगया new text यानि अब हमको यहाँ पर वो text देना है जो की हम old text के स्थान पे रखना चाहते हैं, हमार old text था space और उसकी जगह हम रखना चाहते हैं dash तो new text हो गया dash, inverted commas के अंदर हम dash लगा देंगे, इसके बाद जो अगला argument है वो है instance number, यह optional होता है, अगर हमारी original text में एक से अधिक old text मुझूद हो और उसमें से हमको कोई एक ही old text को new text में बदलना हो तो फिर हमको इसका काम पढ़ता है, तो यह हम आपको अगले example में बताएंगे, अभी हम इसका use नहीं कर रहे हैं, तो हम bracket close करके और enter press कर देंगे, तो यह देखिए, जो space था, वो dash से substitute हो गया है, अब हम चलते हैं अगले example पर, यहां पर कुछ numbers लिखे हुए हैं, जिनके बीच में dot लगा हुआ है, और हम इन dots की जगह पर dash चाहते हैं, तो उसके लिए हम फिर से substitute formula लगाएंगे, तो यहां पर हम equal to का sign लगाएंगे, type करना शुरू करेंगे, substitute, जैसे यह formula दिखेगा, double click करके उसको ले लेंगे, पहले है text, उसके लिए जिस text में बदलाव करना हैं, उसको हम select कर लेंगे, यह numbers वाला cell हमने select किया, कॉमा लगाएंगे, old text जो है हमारा वो है, जिसको की हम change करना चाहते हैं, वो है dot, तो inverted commas के अंदर हम dot लगादेंगे, फिर कॉमा लगाएंगे, अब हमको चाहिए new text, तो dot की जगर जो नया text हमको चाहिए, वो है dash, तो इसके लिए हम inverted commas के अंदर dash लगादेंगे, bracket close करके, हम enterprise करेंगे, तो यह देखिए, यहाँ पर जहाँ जहाँ भी dot था, वो change हो करके, dash में convert हो गया है, मान लिजे, हम यह चाहते हैं, कि इस example में, तीन जगह पर जो dot लगे हैं, वो तीनों dash में convert ना हो करके, केवल पहला वाला जो dot है, वो dash में convert हो, और बाकी के जो दो dots हैं, वो as it is बने रहें, तो इसके लिए, हमको क्या करना होगा, वो हम देखते हैं, यहाँ पर equal to का sign लगाया, और हमने यह substitute टाइप करना शुरू किया, formula को यहाँ से double click करके ले लिया, और text में वापस हमने, जिस text में बदलाव करना है, उसको select किया, कॉमा लगाएंगे, old text में वो ही, dot हमको चूंकी change करनी है, इसलिए inverted commas के अंदर हम dot लगाएंगे, कॉमा लगाके, new text में, हमको dash चाहिए, इसलिए inverted commas के अंदर dash लगा देंगे, अब हम फिर कॉमा लगाएंगे, और अब हम use करेंगे यह last वाला argument, instance number, अब चूंकि हम यह चाहते हैं, कि इन तीन dots में से, केवल पहले वाला जो dot है, वो ही dash से substitute हो, तो उसके लिए हम यहाँ पर, चूंकि यह वाला dot पहले नंबर पे है, इसलिए यहाँ पर instance number में हम डालेंगे 1, और अब bracket close करेंगे, और enter press करेंगे, अब आप देख सकते हैं, यहाँ पर पहले वाला जो dot था, पहले नंबर पे जो dot था, वो dash में बदल गया है, बाकी के दो dots, as it is हैं, तो इस तरह से instant number की सहायता से, अगर एक से ज्यादा old text हो, तो जिस भी number का old text आपको substitute करना हो, वो number यहाँ डाल करके आप उसको नए text से बदल सकते हैं, एक बात का ध्यान रखें, substitute function से आप केवल एक text को दूसरे text से बदल सकते हैं, उसमें कुछ हटा नहीं सकते, हटाने का काम केवल trim function ही करता है, अगर आपको कुछ हटाना भी है, और कुछ text substitute भी करना है, तो आपको trim and substitute function एक साथ यूज़ करना होंगे, हम एक नए example के साथ इन दोनों functions को एक साथ यूज़ करना भी आपको बता देते हैं, यहाँ पर pin और यह जो number लिखा हुआ है, इसके बीच में हमको केवल एक dash देना है, अगर हम यहाँ पर substitute formula का उप्योग करते हैं, तो क्या गड़बड होगी, वो हम देखते हैं, यह हम यहाँ पर formula लगा रहे हैं, हमने substitute formula लगाया और अब यह text हमको चाहिए, तो हमने इसको select कर लिया, comma लगाया, old text यानि जिसमें हमको बदलाव करना है, मतलब जिस text को हमको replace करना है, वो है space, तो inverted commas के अंदर, हम space डाल देंगे, comma लगाएंगे, अब डालेंगे new text, inverted commas के अंदर, यानि old text को जिससे हम बदलना चाहते हैं, वो, तो inverted commas के अंदर हमने dash लगाया, अब bracket close कर देंगे, enter press करेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि substitute formula चूंकि केवल text को बदलता है, तो जितनी भी spaces थी, उन सब की जग़ यहाँ पर dash आ गए हैं, जबकि हमको यहाँ पर केवल एक dash चाहिए, तो उसके लिए जो extra spaces हैं, वो हमको हटानी है, तो अब हम यहाँ पर trim and substitute formula लगा रहे हैं, यहाँ पर पहले हम equal to का sign लगाएंगे, अब टाइप करेंगे substitute, bracket open करेंगे, अब हम इसमें trim का formula लगाएंगे, trim type कर देंगे, यहाँ पर यह formula आ गया है, इसमें double click करेंगे, अब हमको text लेना है, तो इसके लिए हम हमारा जो text है, जिसमें बदलाव करना है, उसको select कर लेंगे, bracket close करेंगे, और अब हम substitute formula को complete करेंगे, कॉमा लगाएंगे, और इसके बाद हमको old text लेना है, यानि जिस text को हमको substitute करना है, तो वो है space, उसके लिए inverted commas के अंदर हम space डालेंगे, कॉमा लगा करके new text लेंगे, यानि dash, तो inverted commas के अंदर हम dash लगा देंगे, अब bracket close करेंगे, और enter press कर देंगे, यह देखिए, दोनों formula लगाने से, जो भी हमको result चाहिए था, वो यहाँ पर आ गया है, यहाँ पर pin और यह जो हमने pin कोट डाला है, उसके बीच में एक dash आया है, बाकी के जो extra spaces थे, वो trim formula के मदद से हट गए हैं, replace formula का उप्योग करके, हम text के एक भाग को दूसरे text से बदल सकते हैं, यहाँ पर आपको यह लग सकता है कि substitute formula का उप्योग भी इसी चीज़ के लिए किया जाता है, पर replace formula में और substitute formula में अंतर होता है, इन दोनों formula में क्या अंतर होता है, यह हम आपको इस वीडियो के अंतर में बताएंगे, पहले हम replace formula का उप्योग देख लिते हैं, यहाँ पर हमने एक example sheet बनाई हुई है, जिसमें old text है, यानि यह हमारा original text है, जिसमें कि हमको कुछ बदलाव करना है, और new text का यह जो column है, इसमें जो चीज़ें दी हुई हैं, यह हमको old text के किसी character या text से replace करनी है, और updated text में हम formula लगाएंगे, अब यह जो पहला example है, हमारा जो old text है या original text है, A, B, C, D, E, F, G, इसमें हम D की जगह पर यह iterate का sign लगाना चाहते हैं, यानि जो D है उसको iterate के sign से हमको replace करना है, तो अब हम यहाँ पर formula लगाते हैं, सबसे पहले equal to, फिर type करना शुरू करेंगे, replace, यह यहाँ पर देखिए replace दिखाई दे रहा है, डबल क्लिक करेंगे, तो यह पूरा formula यहाँ आ जाएगा, अब यहाँ से हम argument लेते जाएंगे, सबसे पहला argument है old text, तो यह old text वाला cell हम select कर लेंगे, वो text select करना है, जिसमें हमको फिर बदल करनी है, कॉमा लगाएंगे, कॉमा लगाने के बाद, अगला argument है start number, यानि जिस character को हमको replace करना है, उसकी starting position क्या है, वो हमको देखनी होगी, हम count करना शुरू करेंगे left से, 1, 2, 3, D जो है वो fourth position पे है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे 4, starting position जो है, या starting number हमारा हो गया 4, फिर कॉमा लगाएंगे, अब यहाँ पर number of characters अगला argument है, यानि D से लेकर के हमको आगे जितने characters replace करना हैं, उतने यहाँ पर numbers डालना है, हम केवल D को replace करना चाहते हैं, यानि केवल एक character है, इसलिए यहाँ पर डालेंगे 1, फिर कॉमा लगाएंगे, last argument है new text, यानि वो text जो की हमको D की जगह पर या old text की जगह पर डालना है, वो है at the rate का sign, तो हमने इस cell को select कर लिया, अब bracket close करेंगे और enter press करेंगे, यह देखें यहाँ पर A, B, C और D replace होकर के उसकी जगह पर आगया है at the rate का sign और फिर E, F, G, यह ज़रूरी नहीं है कि हम केवल एक ही character replace करें, अगर हमको एक से ज्यादा characters replace करना हो, तो हम वो भी कर सकते हैं, एक से ज्यादा characters को replace करके उनकी जगह नया character या नया text डाल सकते हैं, उसके लिए हम दूसरा example देखते हैं, इस text में से हम B से लेकर के E तक के characters को replace करना चाहते हैं, यानि B, C, D, E, ये चार जो characters हैं इस text में, इन चारों को हम replace करना चाहते हैं, स्टार के साइन से, उसके लिए हम यहां formula टाइप करेंगे, replace टाइप करके, प्रैकेट के अंदर अब हम old text लेंगे, तो यह हमने select कर लिया old text वाला cell, कॉमा लगाएंगे, अब start number, यहां पर हमको starting position लेनी हैं, तो चूंकि हम B से शुरू कर रहे हैं, और यह second number पर है, तो यहां पर हम लिख देंगे 2, कॉमा लगाएंगे, अब हमको number of characters जो हमको replace करना हैं, वो यहां पर डालना है, तो B से लेकर E तक होते हैं, चार characters, तो यहां पर हम डालेंगे 4, कॉमा लगाएंगे, और अब new text यानि वो text जो की हमको इन चार characters की जगह पर डालना है, तो यह हम इस cell को select कर लेते हैं, bracket close करेंगे, और enter press कर देंगे, यह देखिए, B, C, D, E, यह चारों characters replace हो गए हैं star के sign से, नीचे हमने कुछ और example लि इसमें हमने R की पूरी spelling की बजाए केवल R लिख दिया है, अब हम इसको replace करना चाहते हैं A, R, E से, तो हम formula लगाएंगे, यहां से हमने replace ले लिया, old text में हमें cell को चुन लेंगे, start numbering में हम count करना शुरू करेंगे, left से 1, 2, 3, अब यहां पर जो space है उसको भी एक character मना और हमको उसको भी गिनना पड़ेगा, तो space हो गया 4, और उसके बाद R जो है वो 5 भी position पर है, तो यहां हम लिखेंगे 5, comma लगाएंगे, number of characters, हमको A केवल R को ही replace करना है, तो 1 डालेंगे, comma लगाएंगे, और अब new text को select कर लेंगे, bracket close करके underpress करेंगे, यह देखिए, single R की जगह पर A, R, E, यह आ गया है, इसी तरह से नीचे वाला जो example है, इसमें I am fine के बाद question mark लगा हुआ है, हमको question mark नहीं चाहिए, उसकी जगह पर full stop चाहिए, तो यहां पर हमने formula लगाया, replace का, bracket के अंदर पहले old text select किया, उसके बाद start number में हमने position उसकी गिनली, तस्वी पोज condition पे वो है, और उसके बाद number of characters एक ही है, अब हम select कर लेंगे new text, bracket close करके enter press करेंगे, यह formula टाइप करके हमने enter press किया, तो यह देखिया यहां पर, यह answer आ गया है, question mark की जगह पर, full stop आ गया है, तो जैसा कि अभी आपने replace formula का use देखा, मेरी क्याल से आपको substitute formula में और replace formula में और अंतर समझ में आ गया होगा, वैसे तो हम पिछली वीडियो में आपको substitute formula का उपयोग बता चुके हैं, पर यहां पर replace formula और substitute formula में अंतर समझाने के लिए, हम एक बार फिर से आपको substitute का formula लगा कर बता रहे हैं, माली जी यह जो I am fine वाला sentence है, इसमें हमको fine को substitute करना है good से, text में जो हमारा text है, जिसमें हमको कोई चीज बदल नहीं है, फिर बदल करना है, उसको हम select कर लेंगे, comma लगाएंगे, इन्विटेट कॉमा के अंदर हम old text लिखेंगे, हमको fine चेंज करना है, इसलिए यहाँ fine लिखा है, और चुकि substitute formula के sensitive होता है, इसलिए यहाँ F capital है, तो हमने भी F capital लिखा है, अब comma लगाएंगे, नया text जिससे कि हमको इसको बदलना है, वो है good, इन्विटेट कॉमा के अंद जगा I am good हो गया है, अगर हम capital F type नहीं करते, इसके जगा small f type करते, तो फिर यह text यहाँ पर substitute नहीं होता, हम यह करके देख लेते हैं, यह capital F को हमने small f कर दिया, और अब हम enterprise करेंगे, यह देखिए, यह I am fine का I am fine ही है, यहाँ पर old text, new text से substitute नहीं हुआ है, इसका मतलब substitute formula जो होता है, वो case sensitive होता है, जब कि replace formula में इससे कोई फरक नहीं पड़ता है, क्योंकि वहाँ हम position गिनते हैं, starting position से लेकर जितने भी characters या text change करना, उतना आप गिन करके डाल दीजिए, इस formula में position important होती है, इस फर्मॉले में position important होती है, हम आपको count formula के बारे में पहले ही बता चुके हैं, जब हम किसी row या column के numbers या alphabets को count करना चाहते हैं, तो उसके लिए count formula का उपयोग होता है, वैसे ही, डी-counted formula का उपयोग हम तब करेंगे, जब हम एक condition के आधार पर दिये गए database के किसी एक column के numbers या alphabets को count करना चाहते हैं, आसान शिप्तों में कहा जाए, तो टी-countे एक column के उन cells को count करता है, जो भरे हुए हैं, यानि जो blank नहीं हैं, चलिए आपको ये एक उधारन त्वारा समझा देते हैं, इस database में हमने कुछ बच्चों को मिले marks का data लिया है, जिसमें students का नाम, उनका gender, उनकी age, और उन्होंने कौन से subject में कितना score किया है, यानि उन्हें किस विशय में कितने प्रतिशत अंक मिले हैं, वो सब यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर कुछ students के mark awaiting हैं, यानि अभी आना बाकी हैं, और कुछ के marks नहीं लिखे हैं, अब जैसा कि हम आपको बता चुके हैं कि D count A formula एक condition के आधार पर database में से selected column के सभी भरे हुए cells को count करेगा, तो चलिए, इस formula को हम लगा कर देखते हैं, यहाँ पर हमने condition पहले ही लिख के रखी हुई है, हम यह पता करना चाहते हैं कि ऐसे कितने male students हैं, जिनका subject मैच से, तो उसके लिए अब हम यहाँ पर formula टाइप करेंगे, equal to का sign लगाएंगे, उसके बाद टाइप करेंगे, D count A, यह देखिए नीचे हमको formula दिखाई देरा, इस पर double click कर लेंगे, अब इसमें सबसे पहला argument है database, उसके लिए हम इस पूरे database को select करेंगे, ध्यान रखें, database को heading सहित select करेंगे, अब हम यहाँ formula में कॉमा लगाएंगे, उसके बाद हमको field select करना है, field के लिए हम score वाली heading को select करेंगे, मतलब यह score वाले column के उन cells को count करेगा, जो भरे हुए हैं, यहाँ पर हम कॉमा लगाएंगे, और अब end में हमको criteria चुनना है, यानि कि वो जो condition हमारी है, जो हमने यहाँ लिखी है कि subject match हो और gender male हो, तो अब heading सहित हम इस condition को चुन लेंगे, और bracket close करके enter press करेंगे, यह देखिए यहाँ पर हमारा result आया है 4, क्यूंकि match subject के male gender वाले केवल 4 students ऐसे हैं, जिनके score वाले cell भरे हुए हैं, इसलिए यहाँ पर result 4 है, यह देखिए यहाँ पर हमने इस database में वो सारी रोज highlight भी कर दी हैं, जिसमें की हमको यह result मिल रहा है, match subject में male gender वाले जो students हैं, उनके score वाली जो cell है वो भरी हुई है, अब हम subject बदलते हैं और देखते हैं कि क्या result आता है, तो maths की जगह पर हम subject ले रहे हैं, science, अब हमको देखना हैं कि science subject वाले ऐसे कितने male students हैं, जिनके score वाले cells भरे हुए हैं, हम enterprise करेंगे, यह देखिए यहाँ पर result change हो गया है, और अब result आया है, 2, इसको हम re-check करते हैं, री-check करने के लिए हम database में वो वाले रोज हाइलाइट कर लेते हैं, जिसमें science के male students हैं, यह देखिए यहाँ पर green color से हमने रोज को हाइलाइट कर दिया है, जहाँ पर male students हैं, जिनका subject science है और उनके score भी दिये हुए हैं, वैसे ऐसी चार entries है, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि यह male student है, subject science है, पर score यहाँ पर नहीं दिया हुआ है, score वाली cell खाली है, इसी तरह से एक और ऐसी entry है, यह वाली, जिसमें male student है, subject science है, पर यहाँ पर भी score वाला cell खाली है, इसलिए हमारा जो यहाँ पर answer आया है, वो आया है, तू, अब एक बार insert function की सहयता से भी decount A function का उप्योग करके हम देख लेते हैं, उसके लिए जहाँ पर हमको formula लगाना है, उस cell पर click करेंगे, और उसके बाद, उपर formula step पर click करके, insert function वाले option पर click कर देंगे, अब यहाँ पर सबसे पहले search for function वाला जो box है, उसमें decount A लिख करके, go पर click कर देंगे, अब ok पर click करेंगे, database वाले option के लिए, उसके box में click करके, पूरा database सेलेक कर लेंगे, heading सही, field वाले option के लिए, उसके box में click करेंगे, और उसके बाद, score वाले column की जो heading है, उस पर click करेंगे, अब आगे आएंगे, और criteria वाले option के लिए, उसके box में click करके, हम criteria सेलेक कर लेंगे, इस बार हमारा criteria है, कि subject science होना चाहिए, और student की age 15 years, तो इस criteria को, या इस condition को हम heading सहीट सेलेक करेंगे, अब यहाँ नीचे, okay पर click करेंगे, यहाँ पर result आया है 3, क्यूंकि हमारी दी हुई condition के आधार पर केवल तीन entries ऐसी हैं, जिनका subject science है, और age 15 years है, और जिनके score वाले सेल भरे हुए हैं, यह ऐसी जो entries हैं, उनको हम आपको highlight करके बता देते हैं, यह देखिए, यह तीन वो entries हैं, जिसमें subject science है, और student के जो age है, वो 15 years है, और score वाली जो सेल है, वो भी भरी हुई है, हाला कि, यहाँ पर, 15 साल के students के science subject वाली 5 entries हैं, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, यह हमने दो और entries हाइलाइट की हैं, जो की science subject की, और 15 साल के student वाली हैं, पर इन में score वाला जो सेल है, वो खाली है, इसलिए result में इन entries को count नहीं किया गया है, अब यहाँ पर हम condition में बदलाव करके देख लेते हैं, age को हम 15 की बजाए 14 कर देते हैं, condition चेंज करके अब हम enter प्रेस करेंगे, यह देखिए यहाँ पर result भी change हो गया है, तो इस तरह से अगर हम condition में कोई भी change करेंगे, यहाँ पर result अपने आप change हो जाएगा, जैसे कि इसके नाम से ही स्पर्ष्ट है, समिफ्स मतलब इसमें हम किसी कॉलम या रो की वेल्यूस का एक से अधिक conditions के according addition कर सकते हैं, चलिए एक example से हम यह समझ लेते हैं, यहाँ पर हमने समिफ्स फॉर्मुले वाला ही database लिया है, ताकि आपको समिफ्स फॉर्मुला भी अच्छे से समझ में आ जाए, इस example में हमने एक fruit store का data लिया है, इसमें हमने fruit का नाम, उसके supplier का नाम, fruit की price कितनी है वो, और stock में वो कितने fruits अविलेबल हैं, उसकी जानकारी दी है, हम यह जानना चाहते हैं कि stock में total कितने guavas हैं, जिनकी price 35 रुपई से ज्यादा है, अब यह देखें यहाँ पर हमने criteria सेट कर लिया है, तो हमने ifs यानि एक से ज्यादा conditions ये लगाई हैं, कि stock में तभी addition हो, जब fruit का नाम guava हो और price 35 रुपी से ज्यादा हो, अब हम sum ifs formula का उप्योग करेंगे, equal to का sign लगा का type करेंगे, sum ifs, यह देखें, आपर formula दिखने लगे हैं, initials type करते ही, यहाँ से हम अपना formula, select कर लेंगे, डबल क्लिक करके, अब यहाँ bracket open होने के बाद, पहला option है, sum range, इसके लिए उस column या row की range को select करेंगे, जिसकी values को हम add करना चाहते हैं, हमें stock वाले column की values का addition करना है, तो stock वाले column की range को हम select कर लेंगे, कॉमा लगाने के बाद next option है, criteria range 1, इसके लिए हमें वो range select करनी है, जिसमें से हम अपनी पहली condition लगाना चाहते हैं, चुकि criteria 1 में हमें guava select करना है, इसलिए हम product वाले column की range को select करेंगे, अब कॉमा लगाएंगे, next option है criteria 1, इसके लिए हम fruit के नाम पर क्लिक करेंगे, या फिर double inverted comma के अंदर उस fruit का नाम लिख देंगे, यहाँ पर हम लिख रहे हैं, guava, guava लिखने के पाद, inverted commas close कर देंगे, कॉमा लगाने के बाद अब अगला option आएगा, criteria range 2, इसके लिए हमें वो range select करनी है, जिसमें से हम अपनी दूसरी condition लगाना चाहते हैं, चूंकि हमारी दूसरी condition है, कि price 35 रुपीज से ज्यादा हो, इसके लिए हम price वाले column की range select करेंगे, कॉमा लगाएंगे, अगला option है, criteria 2, इसके लिए हम, यह यहाँ उपर लिखी हुई price वाली condition पर click करेंगे, अब bracket close करके enter press करेंगे, यह देखे हमें total guavas in stock मिल गए है, जिनकी price 35 रुपे से ज्यादा है, यहाँ पर हमारा answer आया है 400, अब इसको हम recheck कर लेते हैं, control की press करके, हम guava के stock वाली उन values को select करेंगे, जिनकी price 35 रुपे से ज्यादा है, यह control की press करके, हमने guava के stock वाली उन values को select कर लिया है, जिनकी price 35 रुपीस से ज्यादा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि जो total है, वो 400 ही आ रहा है, मतलब formula से जो value हमको मिली थी, वो सही थी, अब चलिए insert function से, some ifs formula का उप्योग करके देख लेते हैं, इसके लिए जो conditions हम रख रहे हैं वो यह, कि हम यह जानना चाहते हैं, stock में total कितने apples हैं, प्रोडक्ट हमने लिख दिया apple, जिनकी price 20 रुपे से ज्यादा है, और यहाँ पर हम, एक और condition add कर रहे हैं, कि वो apples 20 supplier द्वारा supply किये जा रहे हूं, अब हम insert function पर क्लिक करेंगे, यहाँ search for a function वाले box में, some ifs लिखेंगे, और go पर क्लिक कर देंगे, यह देखें यहाँ पर नीचे formula आगया है, अब ok पर क्लिक करें, some range वाले option के लिए उसके box में क्लिक करके, stock वाले column की जो range है वो select करें, अब criteria range 1 वाले option के लिए हमें वो range select करनी है, जिसमें से हम अपनी पहली condition लगाना चाहते हैं, अब चुकि हमें criteria 1 में apple select करना है, इसलिए हम product वाले column की range select करेंगे, इसके बाद next option है criteria 1, तो इसके box में क्लिक करके, fruit के नाम पर क्लिक करेंगे, जो है apple, इसी तरह से हम second और third criteria भी select करेंगे, अगले box में जाने के लिए आप tab का उप्योग कर सकते हैं, अब यहाँ पर हम criteria range 2 के लिए price वाली जो range है वो select कर लेंगे, फिर criteria 2 के लिए greater than 20 वाले cell पर क्लिक करेंगे, जो यहाँ हमने criteria में लिखा हुआ है, tap प्रेस करने पर यहाँ पर criteria range 3 वाला option आ गया है, इसके लिए हम supplier वाले column की range सिलेक करेंगे, फिर tap पर क्लिक करेंगे और criteria 3 के लिए B पर क्लिक करेंगे, अब ओके पर क्लिक कर देंगे, देखिए यहाँ पर हमें supplier B द्वारा supply किये गए total apples in stock मिल गए हैं, जिनकी price 20 रुपई से ज्यादा है और यह है 800, इसको भी हम reach अक करके देख लेते हैं, control की press करके, हम केवल 20 supplier वाले apple की stock वाली values सिलेक करेंगे, जिनकी price 20 रुपई से ज्यादा हो, यह देखिए, यहाँ पर जो total है वो 800 ही आ रहा है, यदि आप यह जानना चाहते हैं कि किसी कॉलम में कोई value कितनी बार repeat हो रही है, तो उसके लिए आप frequency formula का उप्योग कर सकते हैं, हम आपको यह formula उदाहरन की साहता से समझा रहे हैं, इस उदाहरन में हमने class का data लिया है, जिसमें students के नाम, उनके marks और उनके grades लिखे हुए हैं, जिन students को 90-100 के बीच अंक मिले हैं, उन्हें A grade मिला है, जिने 70-89 के बीच अंक मिले हैं, उन्हें B grade मिला है, 60-79 के बीच अंक पाने वाले विद्यार्थियों को C grade मिला है, और वो विद्यार्थी जिने 50-69 के बीच अंक आए हैं, उन्हें D grade मिला है, अब यदे class teacher को ये पता करना है कि इन चारों grades में कितने कितने students हैं तो उसके लिए frequency formula का उपयोग किया जा सकता है इस formula के लिए intervals set करना होते हैं यहाँ पर हमने 4 intervals set किये हैं हम आपको बता दें कि intervals कैसे set होते हैं हमारे पास ये 4 ranges हैं 50 से 69, 60 से 79, 70 से 89 और 90 से 100 आप देख सकते हैं कि इन ranges में जो सबसे बड़ी value है याने जो maximum value है उसे हमने intervals वाले column में लिखा है इसी तरह आपकी data में जितनी भी ranges होंगी उनकी जो maximum value होगी उनका interval बन जाएगा जैसे कि 50 से 69 वाली जो range है उसमें maximum value जो है वो है 69 यानि 59 तो वो एक interval हो गया 60 से 69 वाली जो range है उसमें 69 maximum value है तो 69 यानि 69 interval हो गया इसी तरह से हमने ये चारों intervals तै किये हैं frequency formula अपने आप ये calculate करेगा 50 से 59 वाले कितने students हैं 60 से 69 वाले कितने हैं 70 से 89 वाले कितने हैं और उसके बाद type करेंगे frequency ये देखिए initials type करते ही ये formula या नजर आया double click करके इसको ले लेंगे यहां पर पहला argument है data array तो इसके लिए हमारे पास students के marks का जो data है उसे select करेंगे यहां से लेकर के नीचे तक जहां तक ये marks हैं वहां तक हम इसको select कर लेंगे अब कॉमा लगाएंगे next argument है bins array मतलब वो interval जिसके आधार पर हमें frequency calculate करनी है तो अब हम intervals की जो range है उसको select कर लेंगे bracket close करके enter press करेंगे यह देखिए यहां पर हमें answer मिला है 2 यहां पर आप देख सकते हैं कि 90 से 100 के बीच अंक पाने वाले यानि A grade वाले दो students यहां पर नजर आ रहे हैं अब यहां से drag करके हम नीचे तक इस formula को copy कर लेते हैं कि देखिए यह formula नीचे तक copy हो गया है पर अगर हम इसको ध्यान से देखेंगे तो हम देख सकते हैं कि अभी सारे उत्तर जो हैं वो सही नहीं है यहां पर आप देख सकते हैं B grade के 6 विध्यारती यहां पर हम दिख रहे हैं और जब हम इसमें देखेंगे तो भी हमको यहां 3, 4, 5 और यह 6 B grade वाले 6 students हमको यहां पर नजर आ रहे हैं यानि B grade की जो frequency है वो यहां पर 6 नजर आ रही है इसी तरह से C grade वाले भी हम देख लेते हैं 1, 2, 3 और 4 C grade वाले यह 4 students है यानि इसकी frequency चार यह भी सही है और D की जो frequency है वो यहां पर दी हुई है 3 इसके हिसाब से D grade 3 विध्यारतियों को मिला है पर जब हम यहां पर count करते हैं तो देखते हैं 1, 2, 3 और 4 हमारे data में 4 students हैं जिनको D grade मिला है इसका मतलब यह जो answers यहां पर हैं यह पूरी तरह से सही नहीं है दरसल frequency formula एक statistical formula है एक्सल में statistical formulas, cells के group यानी cell range पर mathematical process apply करने के लिए उप्योग में आते हैं सही उत्तर प्राप्त करने के लिए हमें इसे curly bracket के अंदर लिखना होगा यहां पर आप देख सकते हैं formula लगा हुआ है और यह जो पूरा formula है इसमें यह जो दो arguments हैं यह तो brackets के अंदर हैं पर यह जो पूरा formula है वो curly brackets के अंदर होना चाहिए तो हमें सही उत्तर मिल जाएगा curly bracket लगाने के लिए answer वाले column को select करके F2 key प्रेस करें ऐसा करते ही जिस cell में आपने formula टाइप किया था उस cell में वो formula दिखाई देने लगेगा अब control, shift और enter keys को एक साथ प्रेस करें यह देखिए यहां पर आप देख सकते हैं कि यह जो पूरा formula है वो अब curly brackets के अंदर आ गया है और उसी के साथ यहां पर जो answers हैं वो भी अपने आप change हो गए हैं यहां एक बात ध्यान रखें curly brackets लगाने के लिए इस shortcut की का ही उप्योग करें यदि आप सामान्य तरीके से यानि curly brackets वाली keys को प्रेस करके यह brackets यहां पर लगाएंगे तो यह formula काम नहीं करेगा यानि सही result नहीं मिलेगा पहले हम देख चुके थे कि यह जो उपर के 3 answers थे यह तो सही थे पर यहां पर D की frequency 3 दी हुई थी जो के अब change होकर 4 हो गई है और यहां पर भी हमने देखा कि D की जो frequency है या वो students जिने D grade मिली है वो 4 है एक, दो, तीन और चार इसका मतलब अब यह जो answer यहां पर दिखाई दे रहा है वो सही है यहां पर हम आपको एक और जरूरी बात बता दें कि चुकि यह statistical formula है इसलिए इसकी कोई एक value डिलीट नहीं की जा सकती मालीजे यहां से हम कोई एक answer डिलीट करना चाहते हैं हमने इस cell को select किया और अब हमने delete key प्रेस की तो यह देखिए delete key प्रेस करने पर यह message आता है you can't change part of an array मतलब आप इस cell range में से या इस array में से कोई एक value डिलीट नहीं कर सकते हैं यदि आपको delete करना है तो पूरा की पूरा array या पूरा की पूरा column ही delete करना होगा rank formula की साहता से आप किसी number या value की rank जान सकते हैं यानि सभी values में उस value का क्या क्रम होगा क्या दरजा होगा ये आप पता कर सकते हैं उधारन के लिए rank formula का उपयोग करते हुए आप किसी class के विद्यार्थियों की ranking कर सकते हैं यानि कौन सा विद्यार्थी अवल आया कौन सा विद्यार्थी दूसरे स्थान पर आया कौन सा आखिर में आया ये क्रम निश्यत कर सकते हैं या पिर आपके पास कुछ दुकानदारों का cells का data है और आप ये जानना चाहते हैं कि इन में सबसे ज्यादा cell किसकी है और सबसे कम किसकी है यानि किसकी rank कौन सी है तो ये काम भी आप इस formula की साहता से कर सकते हैं हम इस वीडियो में इन दोनों ही उदारणों की साहता से आपको rank formula का उपयोग करना बता रहे हैं इस उदारण में किस student को कितने प्रतिशत अंक मिले है वो दिया हुआ है अब हमें इनकी rank पता करनी है तो उसके लिए हम rank formula का उपयोग करेंगे हम मीरा जैन की rank पता करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर rank formula टाइप करेंगे पहले यहाँ equal to का निशान लगाएंगे फिर type करेंगे rank यह देखिए यह formula निचे दिखाई दे रहा है इस पर double click कर देंगे यहाँ पर formula का syntax आ गया है इस formula का पहला argument है number यहाँ पर हम जिस value का rank पता करना है उस value को चुनेंगे तो इसके लिए हम मीरा जैन के percentage वाला cell चुनेंगे कॉमा लगाने के बाद next argument है reference इसके लिए हमें वो range select करनी है जिसके आधार पर हमें rank निकालनी है तो हम percentage वाला जो column है उसमें से range select करेंगे अब कॉमा लगाएंगे अब इस formula का last argument है order इसमें दो options होते हैं 0 और 1 यदि आप चाहते हैं कि rank descending order में हो यानि हम जो rank decide कर रहे हैं वो घटते क्रम में हो यानि सबसे बड़े नंबर को पहली rank मिले और सबसे छोटी नंबर को last वाली तो 0 लिखेंगे और यदि आप चाहते हैं कि order ascending हो यानि बढ़ते हुए क्रम में ranking हो मतलब सबसे बड़ा number जो है उसको last ranking मिले और सबसे छोटे नंबर को पहली rank मिले तो उसके लिए हम 1 लिखेंगे हम ranking descending order में चाहते हैं यानि घटते क्रम में चाहते हैं इसलिए हम यहाँ पर 0 लिख रहे हैं अब bracket बन करके enter press करेंगे तो यह देखिए यहाँ पर मीरा जैन को जितने प्रतिशत अंक मिले हैं उसके हिसाब से उसकी जो rank आ रही है वो है 14th हमने जो range select की थी उसके हिसाब से यह rank आई है अब हम यहाँ से इसे drag करके formula पुरा नीचे तक copy कर लेंगे यह देखिए यहाँ पर सभी students की rank आ गई है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं 62% वाला जो student है उसकी rank है 1 यानि उसकी first rank है जबकि मीरा जैन जिसके की 71% marks है उसकी rank यहाँ पर दिखाई जा रही है 14th इसका मतलब कि यह जो ranks है वो सही नहीं है ऐसा क्यों हो रहा है यह हम आपको बता देते हैं इसके लिए हम पहली वाली cell को select करेंगे जिसमें की हमने formula लिखा था अब हम F2 की press करेंगे तो यह देखिए यहाँ पर जो formula हमने लगाया था वो दिखाई देने लगा है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो reference cell range है वो C2 से C20 तक है अब जब हम अगली वाली cell पर click करते हैं और यहाँ पर F2 की press करके check करते हैं तो यहाँ पर देखिए formula में जो cell range है वो change हो गई है यहाँ पर cell range दिखाई दे रही है C3 से C21 और यह cell range जो है यह गलत है क्योंकि इसने C2 भी छोड़ दिया है cell range में C2 यानि यह वाली जो cell है वो include ही नहीं हुई है और यह C3 से C21 तक है अगर हम नीचे जाकर देखेंगे तो C21 वाली जो cell है उसमें कोई value है ही नहीं वो blank cell है मतलब यहाँ पर जो formula लगा है उसके जो cell range है वो सही नहीं है तो इसको सुधारने के लिए हम एक काम करते हैं कि हम formula में cell range को fix कर देते हैं ताकि formula ड्रैक करके जब हम नीचे तक copy करें तो वो change ना हो इसके लिए वापस हम first cell पर जहां हमने formula लगाया था क्लिक करके f2 की press करेंगे अब यह जब formula दिखाई देने लगा है तो इसमें से जो cell range है इसको हम select करेंगे और अब इसको fix करने के लिए f4 की press कर देंगे यह formula में जो आपको dollar का निशान दिखने लगा है इसका मतलब यह है कि range fix हो गई है अब enter press करेंगे देखिए यह result हमारा वही है पर अब हम यह जो updated formula है उसको नीचे तक copy करने के लिए इसको यहां से drag करेंगे यह देखिए जैसे ही हमने updated formula को drag किया तो यहां पर जो हमारा result है यानि यह जो rank है वो सारी change हो गई है अब वापस हम check करके देखते हैं कि यह सही हुई या नहीं पर अभी यह जो है वो अच्छी तरह sorted नहीं है जैसे पहले यहां पर 14 आ रहा है उसके बाद 9 है उसके बाद 2 है तो इससे हमको यह check करने में थोड़ी सी तिकत हो सकती है सबसे पहले इन्हें सही तरह के से sort करने के लिए इनको सबको select करेंगे और अब home tab के अंतरगत दिखाई दे रहे sort and filter option पर click करेंगे अब drop down menu में दो options दिखाई पड़ रहे हैं इन दोनों में से आप जो भी चाहें वो option चुन सकते हैं हम sort smallest to largest चुन रहे हैं यह click करते ही यहां पर एक message आ रहा है कि MS Excel को जो data हमने select किया है उसके पास और भी data दिख रहा है पर चूंकि वो selected नहीं है इसलिए वो sort नहीं होगा इसलिए यह आप से पूछेगा कि आप क्या करना चाहते हैं selection को expand करना चाहते हैं या फिर जितना आपने select किया है उसी के साथ आगे जाना चाहते हैं हम इस selection को expand करना चाहते हैं क्योंकि rank के साथ साथ जाहिर है percentage भी change होगा और students के नाम भी change होगे इसलिए हम expand this selection को जो कि यहाँ पर selected है उसको selected रहने देंगे और उसके बाद sort पर click कर देंगे यह देखिए यहाँ पर sorting हो गई है जिस student को सबसे ज्यादा प्रतिशत अंक मिले है वो सबसे उपर है और उसे first rank मिली है और जिसे सबसे कम अंक मिले है उसकी last rank है अब यहाँ पर एक और चीज आप देख सकते हैं कि जिन students के अंक जो है उनका प्रतिशत सेम है उन्हें एक जैसी rank मिली है जैसे यहाँ पर पूनम महरा और हिमानशु गुपता दोनों को चुकी 84% marks है इसलिए उनकी जो rank है दोनों की वो 9th rank है पर दूसरी चीज जो ध्यान दे देने योग्य है इस फार्मुले में वो यह कि इसने इन दोनों को सेम रैंक तो दे दी है पर उससे अगला जो विद्यार थी है मेहुल वर्मा उसको 81% marks मिले हैं अब उसको 10 वी rank देने की बजाए यहाँ पर एक्सल ने 11 वी rank दी है तो अगर दो numbers पर सेम rank आई है तो उससे अगले number पर जो rank मिलेगी वो एक skip हो करके और फिर आएगी चलिए आपको rank calculate करने का एक तरीका और बता देते हैं और उसके लिए हम दूसरा उधारन लेंगे यहाँ हमने कुछ grocery shops की sales report ली है जिसमें अलग-अलग दुकानदारों द्वारा एक महिने में की गई केहू के आटे की sell की details हैं हमें यह देखना है कि एक महिने में किस shopkeeper ने आटे की sell सबसे ज्यादा की है उसी के आधार पर ranking अलॉट की जाएगी उसके लिए जहाँ पर हमको formula चाहिए उस cell पर पहले हम click करेंगे इसके बाद formulas tab में insert function पर click करेंगे अब यहाँ पर हम पहले type करेंगे rank फिर go पर click करेंगे यहाँ पर नीचे ये formulas जो दिखाई दे रहे हैं इसमें से rank पर click करके ok पर click कर देंगे अब यहाँ पर हमको arguments देने हैं सबसे पहले है number नंबर वाले box में click करके number select करेंगे नंबर में हम जिस नंबर की rank पता करना चाहते हैं उसको select करेंगे अब हम reference वाले box में click करके cell range select करेंगे जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था कि cell range जो है वो हमको fix करना पड़ेगी नहीं तो ranking सही नहीं होगी तो हम cell range को fix कर देते हैं ताकि यह आगे formula drag करने पर change ना हो इसके लिए हम cell range को select करके F4 की press करेंगे यह देखिए cell range fix हो गई है अब हम अगले argument पर आते हैं यहां पर हमको order चुनना है कि जो ranking है वो हम descending order में चाहते हैं या फिर ascending order में अगर आप descending याने घटते क्रम में ranking चाहते हैं तो उसके लिए यहां पर 0 लिखें और अगर आप ascending order में याने बढ़ते क्रम में ranking चाहते हैं तो उसके लिए 1 लिखें यहां पर हम 0 लिख करके आगे बढ़ रहे हैं यह सारे आग्यूमेंट हमने दे दिया अब हम ओके पर क्लिक करेंगे यह देखिए यहां पर हमने जो वैल्यू ली थी जो नंबर लिया था उसको थर्ड रैंक अलॉट हो गई है अब यहां से इसको ड्रैक करके नीचे तक फॉर्मुले को कॉपी कर लेंगे यह देखिए सभी शॉपकीपर्स के लिए उनकी जो सेल्स है उसकी रैंकिंग हो गई है अभी यह पूरी आगे पीछे है इसको ओर्डर में लाने के लिए हम इसकी सॉर्टिंग कर लेते हैं यह सारी वैल्यू उसको हमने सिलेक कर लिया है और अब हम होम टैप के अंतरगर दिखाई दे रहे सॉर्ट एंड फिल्टर आप्शन पर जाकर के जो भी हमको सॉर्टिंग जिस भी तरह की सॉर्टिंग करनी है इन दोनों आप्शन में से वो चुन लेंगे यहां से हम चुन रहे हैं सॉर्ट स्मॉलेस टू लाजिस्ट इस पर क्लिक करेंगे और जैसा कि आपको पहले बताया था कि प्रॉपर सॉर्टिंग के लिए हमको जितना हमने सिलेक किया उसके अलावा बाकी जो डेटा है उसका सेलेक्शन भी चाहिए होगा इसलिए एक्सपांद सिलेक्शन को हम सिलेक्टड रहने देंगे और सॉर्ट पर क्लिक कर देंगे यह देखिए यहां पर सॉर्टिंग हो गई है और यहां पर अब आप देख सकते हैं जिस दुकानदार ने गेहूं के आटे की सेल सबसे ज्यादा की है वो सबसे उपर है और उसे first rank मिली है और जिस दुकानदार ने सबसे कम sell की है वो सबसे नीचे है और उसे last rank मिली है यदि किसी list में से सबसे बड़ा number search करना हो तो उसके लिए हम max function का उप्योग करते हैं पर यदि आपको second largest, third, fourth या fifth largest number चाहिए तो उसके लिए large function का उप्योग किया जाता है इस वीडियो में हम आपको कुछ top large numbers ढूड़ने के साथ ही उनका sum करना भी बता रहे हैं large function का उप्योग करने से पहले एक बार हम max function revise करके देख लेते हैं यहां हमने एक showroom में कुछ गाड़ियों की October महिने की cells का data लिया है हमें इस data में से October महिने की highest cells value या कह लीजिए maximum cells value चाहिए तो उसके लिए हम max function का उप्योग करके देखते हैं यहां पर हम formula type करेंगे equal to का निशान लगा करके हम type करेंगे max यह नीचे यह दिख रहा है इस पर double click कर देंगे और अब हम वो range select करेंगे जिसमें से हमें largest number ढूणना है तो यह October महिने की जो cells हैं इनको select करके हम bracket close कर देंगे और enter press करेंगे यह देखिए इस range में से हमें maximum value मिल गई है अब जैसा कि हमने आपको बताया कि max function से हम list में से सबसे बड़ी value तो ढूण सकते हैं पर अगर हमें second, third, fourth या fifth largest value चाहिए तो उसके लिए हमें large function का उप्योग करना होगा हम इस data में से top five large values निकालना चाहते हैं इसलिए हमने यहाँ पर अपनी सुविधा के लिए one to five की ये series लिखती है ताकि उसके सामने यहाँ पर top five values आ जाएं अब October मन्त की top five cells values के list बनाने के लिए हम large function टाइप करेंगे equal to का sign लगा करके large लिखेंगे यह यहाँ पर हमको suggestion आ गया है इस formula का double click करके इसको यहाँ से ले लेंगे और अब bracket के अंदर पहला argument है array इसके लिए हम वो range select करेंगे जिसमें से हमें large value ढूननी है उसके लिए हम यह cells of October जो है यह पूरी range select कर लेंगे heading को छोड़ करके और उसके बाद comma लगाएंगे यहाँ पर दूसरा argument है कि इसका मतलब है कि कौन से नंबर वाली largest value आप ढूनना चाहते हैं दूसरी तीसरी या चौथी वो नंबर आपको यहाँ पर देना है फिल हाल हम केवल पहले नंबर वाली largest value चाहते हैं तो उसके लिए हम one लिख करके bracket close करेंगे और enter press कर देंगे यह देखिए यहाँ पर हमको first largest value मिल गई है इसी तरह से हम second largest value भी ढून लेते हैं वापस वो ही formula टाइप करके range select कर लेंगे और उसके बाद comma लगा करके चूंकि इस बार हमको second largest value चाहिए इसलिए one की जगह हम यहाँ पर लिखेंगे to bracket close करेंगे और enter press कर देंगे यह देखिए यह हमको second largest value मिल गई है अब चूंकि हमें top five cells की list चाहिए तो या तो हम एक एक करके इस तरह से top five numbers निकाल लें या दूसरा तरीका और सरल तरीका यह है कि हम इनको एक साथ ढूंड लें उसके लिए हम यह पहले दोनों numbers delete कर देते हैं और अब हम फिर से formula लगाएंगे अब देखिए कि अगर आपको एक से ज्यादा top numbers एक साथ ढूंडने हैं तो उसके लिए क्या करना होगा वापस से हम यहाँ पर formula type करते हैं equal to का sign लगाकर large लिखेंगे अब यहाँ पर bracket के अंदर पहला argument array है तो हमको यह पूरी की पूरी range select कर लेनी है जिसमेंसे कि हमको value चाहिए और अब हम लगाएंगे comma और यहाँ पर पहले हमने one लिखा था बजाए वो लिखने के हम जिस cell में one लिखा हुआ है यानि serial number one डला हुआ है उस पर click करेंगे five top numbers ढूंडने के लिए जो range है वो हमारी fixed है चाहे हमको first large number ढूंडना हो या second large number ढूंडना हो या third, fourth या fifth कोई सभी large number ढूंडना हो उसके लिए range हर बार यही रहने वाली है इसलिए हम इस range को fix कर देंगे इसको fix करने के लिए हम यहां से इस range को select करेंगे और F4 की press कर देंगे ऐसा करने से यह जो cell range है वो lock हो जाएगी अब bracket close करके हम enter press करेंगे यह देखिए यहां पर first large value दिखाई दे रही है अब यहां से इसे नीचे track कर लेंगे अब आप यहां पर देख सकते हैं कि हमें top 5 large numbers की list मिल गई है अब यदि हमें इनका sum चाहिए तो वो यहां पर हम sum का formula लगा करके ले सकते हैं यह सारी cells जिनको हमको जोड़ना है वो हमने चुनली, bracket close कर दिया और enter press किया तो यह देखिए यह जो top 5 numbers हैं उनका sum यहां पर आ गया है यह तो हमने large number निकालने फिर उनको जोडने की process देखी पर अगर आपको top large numbers अलग से नहीं निकालना है, आपको केवल उनका sum चाहिए तो इसका बहुत ही आसान तरीका है large function के साथ sum function का उप्योग करना यहां से हम यह सब हटा देते हैं अब यहां पर हम formula लगाते हैं, इसके लिए हमको sum formula के अंदर large formula का उप्योग करना होगा पहले हम equal to का निशान लगाएंगे, फिर type करेंगे sum इसके बाद हम bracket open करेंगे और अब हम sum formula के अंदर large formula लगा रहे हैं, इसलिए अब type करेंगे large फिर से bracket open करेंगे और अब हम वो cell range select कर लेंगे, जिसमें से हमको हमारी top 5 values चाहिए range select करने के बाद comma लगाएंगे और अब चुकि हमें top 5 numbers का set चाहिए, top 5 values का set चाहिए तो वो हम curly brackets के अंदर लिखेंगे हम curly bracket open करेंगे और इसमें हम 1, 2, 3, 4, 5 लिख देंगे चुकि हमको 5 top values चाहिए हर number के बाद हम comma लगा देंगे यह 1, 2, 3, 4, 5 और अब हम curly bracket close कर देंगे अब हमको दो और brackets close करना है एक large function के लिए, दूसरा sum function के लिए अब हम enter press करेंगे यह देखे इस formula का उप्योग करने पर भी हमें वही value मिली जो पहले process द्वारा top 5 cells के sum करने पर मिली थी यहाँ पर excel ने अपने आप इस data में से top 5 values निकाल करके उनका sum करके सीधे हमको यह result दे दिया है यदि किसे list में से top smallest numbers धुणने हूँ तो उसके लिए small function का उप्योग किया जाता है आपको एक उदारन देखकर हम यह समझा देते हैं इस example में हमने एक school में हुई race competition का result लिया है इस table के पहले column में student का नाम है और दूसरे column में उसने race complete करने में जो समय लिया है वो लिखा है जैसे राम ने 6 minute 15 second में यह race पुरी की मोहन ने 5 minute 50 second में race complete की इसी तरह से सभी students द्वारा लिया गया समय यहां पर लिखा हुआ है अब हमें ऐसे 3 students के बारे में जानना हैं जिनोंने race complete करने के लिए सबसे कम समय लिया हो तो वो हम small formula की सहता से पता कर सकते हैं चुकि हम 3 ऐसे students के बारे में जानना चाहते हैं जिनोंने सबसे कम समय लिया है ताकि हम उन्हें first, second, third rank दे सकें तो इसलिए यहाँ पर हम पहले rank का number डाल देते हैं यह 1, 2, 3 हमने यहाँ पर डाल दिया है तीन students के बारे में हम पता करना चाह रहे हैं अब यहाँ पर हम formula लगाएंगे equal to का sign लगा करके लिखेंगे small शुरू के कुछ letters लिखते ही यहाँ पर यह formula suggest किया है Excel ने, इस पर double click करके हम इसको ले लेंगे यहाँ पर सबसे पहला argument है array इसके लिए हम वो range select करेंगे जिसमें से हमें small value ढूणनी है small value हमको time के ढूणनी है इसलिए हम time taken to complete race in minutes यह वाली जो पूरी range है इसको select करेंगे यहाँ पर हमने heading नहीं लिया है केवल हमने यहाँ पर values को select किया है यह देखिए यह पूरी range यहाँ पर आ गई है अब आगे बढ़ने से पहले हम इस cell range को lock कर देते हैं क्यूंकि इस formula को नीचे drag करके हम copy करने वाले हैं और इनको lock कर देने से यह cell range जो है वो change नहीं होगी और हमें सही result मिलेगा की press कर देंगे यह देखिए यह cell range जो है वो lock हो गई है अब हम कॉमा लगाएंगे इसके बाद दूसरा argument है कि इसका मतलब है कि कौन से नंबर वाली small value आप धूरना चाहते हैं पहली दूसरी या तीसरी तो यहाँ पर हम सबसे कम समय में रेस कंप्लीट करने वाले student को rank 1 देना चाहते हैं तो यह जहां पर 1 लिखा हुआ है उस cell को हम select कर लेंगे और उसके बाद bracket close करेंगे और enter press करेंगे देखिए यहाँ पर हमको result तो मिल गया है पर इसका जो format है वो जो format हमको चाहिए minute और second वाला उसमें नहीं है तो इसके लिए हमें इसका format change करना होगा format change करने के लिए हम time taken वाली cell range में से format penter की सहायता से format copy करेंगे उसके लिए हमने यह एक cell पर क्लिक किया और अब हम यहाँ पर जाएंगे format penter की सहायता से इसको copy करके यहाँ पर ले आएंगे यह हमने यहाँ क्लिक किया तो देखिए यहाँ पर अब जो है time का format change हो गया है और यह सही result हमारे पास आ गया है अब हमको second और third rank भी चाहिए तो formula को नीचे drag करके copy कर लेंगे तो देखिए यहाँ पर risk complete करने में जो तीन सबसे कम समय हैं वो यहाँ पर आ गये हैं de-mix formula हमारे द्वारा दी गई condition या criteria के आधार पर database में से सबसे बड़ा number सरच करता है इसके विपरीद dmin formula हमारे द्वारा दी गई condition या criteria के आधार पर database में से सबसे छोटा number सरच करता है ये दोनों ही फॉर्मुले बहुत उप्योगी हैं और खासकर तब काम आते हैं जब आप किसी बड़े डेटाबेस पर काम कर रहे हों हम आपको एक छोटे डेटाबेस का एक्जाम्पल देकर ये दोनों फॉर्मुले समझा देते हैं उदारन के लिए यहाँ पर हमने कपड़ों के एक गोडाउन का डेटाबेस लिया है इसमें गोडाउन में जितने तरह के कपड़े हैं उनकी डीटेल्स दी हुई हैं जैसे की ड्रेस टाइप, उनका मटीरियल, उनकी साइज, उनका कलर, उनकी टोटल कितने पीसेज हैं इत्या उदारन के लिए आप यहां देख सकते हैं कि ब्लैक कलर वाली कॉटन की स्मॉल साइज कुर्ती के यहां पर 20 पीसेज हैं। इसी तरह से दूसरे सभी प्रोडक्ट्स की डिटेल भी इस डेटाबेस में हैं। हमारे पहले कंडिशन है कि इस डेटाबेस में से हमें यह पता करना है कि हमारे स्टॉक में कॉटन कुर्ती के मैक्जिमम पीसेज कितने हैं। तो उसके लिए हम डीमेक्स फॉर्मुला लगाते हैं। फॉर्मूला टाइप करने से पहले आपको जो भी कंडिशन फॉर्मूले में लगानी है उसे अलग से लिख लेना होगा एक बात का ध्यान रखें कि कंडिशन और डेटा बेस की हैडिंग सेम होनी चाहिए नहीं तो फॉर्मूला वैल्यू को रीड नहीं कर पाएगा यह ज़रूरी नहीं कि आप क्राइटेरिया में सभी हैडिंग्स लिखें आप जिस हिसाब से कंडिशन लगाना चाहते हैं केवल उसी की हैडिंग भी लिख सकते हैं यहाँ पर हमने क्राइटेरिया के लिए सभी हैडिंग्स लिखी हैं क्योंकि हम एक ही फॉर्मुले में आपको अलग-अलग कंडिशन्स चेंज करके बताएंगे. चलिए, फॉर्मुला टाइप करते हैं. इकवल टू का साइन लगाएंगे, फिर टाइप करेंगे D-MAX. यह देखिए, आपको फॉर्मुला आगया है, डबल क्लिक करके इसको यहां से ले लेंगे. यहां पर प्रैकट ओपन होने के बाद सबसे पहले है, डेटा बेस. इसके लिए हमें पूरा डेटा बेस, हैडिंग के साथ, सिलेक करना होगा. यह हमने पूरा डेटाबेस सिलेक कर लिया है अब कॉमा लगाएंगे next है field इसके लिए हमें उस कॉलम की हैडिंग को सिलेक करना है जिसमें से हमें maximum value ढूननी है इसके लिए हमें पूरा कॉलम सिलेक करने की आवश्यक्ता नहीं है केवल heading पर क्लिक करना है तो यहाँ पर हम total piece वाली heading पर क्लिक करेंगे यह देखिए यहाँ पर even लिखा हुआ आगया है कॉमा लगाएंगे अब formula में आखरी option है criteria इसके लिए हमें वो condition सिलेक करनी है जिसके आधार पर हमें कॉलम में से maximum value ढूननी है तो यहाँ पर हमने condition लिखी हुई है वो यह है कि dress type होना चाहिए कुड़ती और material cotton पर हम यह पूरी range सिलेक कर रहे हैं क्योंकि यदि बाद में formula में हम कोई भी change करते हैं तो result में भी change reflect हो जाएगा अब हम bracket close करके enter press करेंगे देखिए result मिल गया है इसका मतलब हमारे पास cotton कुर्ती के maximum pieces है 67 चलिए एक बार manually re-check कर लेते हैं कि formula से जो values हमें मिली हैं वो सही हैं या नहीं यहाँ हमने उन rows को highlight किया है जिन में cotton की कुर्तियां थी इन में से maximum pieces 67 हमें formula से मिल गये हैं यहाँ पर आप यह भी देख सकते हैं कि यह black color की double xl size वाली कुर्तियां है अब यदि हम criteria वाले box में एक और condition जोड़ देते हैं तो देखते हैं कि result में change आता है या नहीं हमने यहाँ एक और size वाली condition लगा दी है कि cotton की small size की maximum कितनी कुर्तियां है यहाँ size वाले column में हमने S लिख दिया है अब enter press करेंगे यह देखिए result मिल गया है और result है 34 यानि maximum number जो total pieces हैं हमने जो condition दी थी उसके accordingly वो है 34 अब यह सही है या नहीं यह check कर लेते हैं इसके लिए हम केवल small size वाली cotton कुर्तियों को highlight करेंगे यह देखिए यहाँ cotton की small size की कुर्ति के maximum piece यह है यहाँ पर आपको उसके color की जानकारी भी मिल जाती है अब आगे बढ़ते हैं और demon formula समझ लेते हैं demon formula के लिए हमारी condition है कि इस database में से हमें यह पता करना है कि medium size की leggings के कम से कम कितने pieces हैं तो उसके लिए हम demon formula लगाएंगे उसके लिए हमने condition में dress type legging लिखा है और size medium डाल दिया है अब हम यहाँ पर demon formula लगाएंगे सबसे पहले equal to का sign लगाएंगे उसके बाद type करेंगे demon यह formula नीचे आ गया है यहीं से हम इसको ले लेंगे double click करके bracket open होने के बाद सबसे पहली चीज है database अब हम पूरा database heading सहित select कर लेंगे comma लगाने के बाद field select करेंगे कि database में से total piece वाली heading पर हमने click किया फिर से comma लगाएंगे अब formula में आखिरी option है criteria इसके लिए यहाँ हमारे द्वारा लिखी हुई condition वाली range को हम select कर लेंगे इसे पूरा heading सहित select करेंगे अब bracket close करके enterprise करेंगे यह देखिए result मिल गया है मतलब medium size वाली leggings के minimum 9 pieces हैं चलिए एक बार manually recheck कर लेते हैं यहाँ हमने medium size वाली leggings को highlight किया है इनमें से देखिए medium size वाली leggings के 9 pieces यहाँ पर नजर आ रहे हैं मतलब हमने सही calculate किया है अब यदि हम criteria वाले box में condition change कर देते हैं तो देखिए result में change आता है या नहीं हमने size वाली condition हटा कर color वाली condition लगा दी है मतलब हम यह जानना चाहते हैं कि white color वाली कितनी minimum leggings है यहाँ पर हम white लिखकर enter press कर देंगे यह देखिए यहाँ पर result आ गया है 43 यह हम इसको यहाँ database में highlight कर रहे हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि white color की legging के minimum pieces 43 हैं और यह small size की है और material इसका rayon है कभी कभी accounting करते समय या कुछ आन्य calculation करते समय decimal यानि दशमलाव के साथ numbers आने पर हमें उसे round off करने में मुश्किल होती है लेकिन अब Excel के rounding functions के साथ दशमलाव वाले numbers को round off करना आसान हो गया है इस वीडियो में हम आपको round, round up और round down formula का उपयोग करना बता रहे हैं जिसके साहता से आप आसानी से कोई भी number round off कर सकते हैं यहां पर हमने कुछ numbers लिये हैं जिनको हम round off करना चाहते हैं round formula का उपयोग करने से पहले हम आपको एक जरूरी बात बता दें कि जब हम home tab के अंतरगर दिखाई दे रहे increase decimal या decrease decimal option की सहायता से किसी number को round off करते हैं तो वो number round off किया हुआ दिखाई तो देता है पर यदि हम उस number के साथ कोई भी calculation करते हैं तो वो calculation original number के साथ होती है न कि round off किये हुए number के साथ उदाहरन के लिए यदि हम इस number में 100 का गुणा करते हैं जैसे कि यहाँ पर हमने ये वाली संख्या ली अब अगर हम इसमें 100 का गुणा करते हैं तो हमारा result ये आया अब हम इसी संख्या को फिर से नीचे copy कर लेते हैं और इसको अब हम decrease decimal की सहायता से round off कर देते हैं ये हमने इसको round off कर दिया अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो संख्या है round off होकर हो गई 120 और अब हम इसमें 100 का गुणा करेंगे ये हमने इस cell को select किया और इसमें 100 का गुणा किया तो result आना चाहिए 12,000 पर ये देखिए जैसे ही हम enterprise करते हैं तो यहाँ पर 12,000 की बजाए वो ही result आ रहा है जो इस संख्या में यानि original संख्या में 100 का गुणा करने पर आया था इसका मतलब कि यहाँ पर ये जो संख्या है वो round off की हुई दिखाई तो दे रही है पर दरसल ये round off हुई नहीं है इस समस्या का समाधान करने के लिए हम round formula का उपयोग कर सकते हैं चलिए अब इन numbers को round formula की साहता से round off करके देख लेते हैं यहाँ पर हम formula लगाएंगे तो सबसे पहले type करेंगे equal to का sign उसके बाद हम type करना शुरू करेंगे round यह देखे शुरू के कुछ letters type करते ही excel ने हमें round से संबंधी तीनों formula यहाँ पर दिखा दिये हैं इसमें से हम round formula यूज करना चाहते हैं इसलिए इस पर double click करेंगे bracket के अंदर पहला argument है number इसके लिए वो number सिलेक करें जिससे आप round off करना चाहते हैं इसके बाद लगा यह comma अब वो number type कीजिए जितने round figures में आप selected number को convert करना चाहते हैं जैसे यहाँ पर decimal के बाद तीन digits हैं हम चाहते हैं कि decimal के बाद दो digit आ जाएं तो उसके लिए हम यहाँ पर दो लिखकर bracket close कर देंगे और फिर enter press करेंगे देखिए यह number round off हो गया है हम चाहते थे कि decimal के बाद दो digits यहाँ पर आएं तो यह देखिए यह round off हो करके decimal के बाद दो digits यहाँ पर दिखा रहा है अब इसे नीचे तक drag करके formula कॉपी कर लेते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह जो दूसरे numbers थे वो भी यहाँ पर round off हो करके आ गये हैं अभी हमने decimal के बाद दो digits तक number को round off किया अब देखते हैं कि यदि हम decimal के बाद एक digit तक number को round off करें तो क्या value मिलेगी उसके लिए वापस से हम यहाँ पर formula लगाएंगे यहाँ से हमने number को select किया comma लगाया और अब numeric digits में हम लिखेंगे one क्योंकि हम चाहते हैं कि decimal के बाद केवल एक digit आए one लिखा और अब हम bracket close कर देंगे enterpress करेंगे यह देखे हमें result मिल गया है अब यदि हमें decimal के बाद कोई digit नहीं चाहिए मतलब हम decimal को हटाना चाहते हैं तो उसके लिए हम इस formula में एक के जगह पर numeric digit में हम कर देंगे zero फिर enterpress करेंगे यहाँ पर देखे यह जो संख्या है वो round off हो करके 120 हो गई है अब एक बार हम इसे भी manually check करके देखते हैं कि इस number में अगर हम कोई calculation करते हैं तो result क्या आता है यहाँ पर हम इसको copy कर लेते हैं और अब यहाँ पर हम इस संख्या में 100 का गुणा करेंगे देखते हैं अब result 12,000 आता है या नहीं यह देखिए अब यहाँ पर result 12,000 आया है इसका मतलब कि यह actually round off हो गया है और अब जो भी calculation हम कर रहे हैं वो इस rounded off value में हो रही है अब हम इस formula को आगे drag करके बाकी के numbers को भी round off कर सकते हैं पर उसके पहले आपको एक बात और बता दें वैसे तो आप सभी यह बात जानते हैं पर एक बार फिर आपको याद दिला रहे हैं कि अगर 0.5 है यानि दशमलव के बाद 5 लिखा है तो इसका मतलब हुआ आधा पर अगर 0.5 के उपर कोई भी राशी है जैसे की 0.51 तो ये आधे से ज्यादा माना जाएगा और अगर 0.5 से कम कोई राशी है जैसे की 0.49 तो इसे आधे से कम माना जाएगा और इसी के हिसाब से यहाँ पर जो संख्याएं हैं वो राउंड ओफ होगी अब नीजे तक इस फॉर्मूले को कॉपी कर लेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो दूसरे नंबर्स हैं वो भी हमको राउंड ओफ होकर के मिल गए हैं यहाँ पर देखिए हमारा जो यह नंबर था 119.873 इसमें जो डेसिमल के बाद के यह जो नंबर्स हैं यह 0.5 से बड़े हैं इसलिए जब यह वैल्यू राउंड ओफ हुई तो यह 120 हो गई याने हमारा यह जो नंबर था उससे बढ़कर के यह आई है जबकि इस नंबर को अगर आप देखेंगे तो यह 765.347 था इसमें जो डेसिमल के बाद के यह जो नंबर्स हैं यह 0.5 से छोटे हैं इसलिए यह वाली वैल्यू राउंड ओफ होकर के 766 होने की बजाए 765 ही रहे गई है इसी तरह से इसमें जो डेसिमल के बाद के नंबर्स 0.5 से छोटे हैं इसलिए राउंड ओफ जब वैल्यू हुई तो वो 455 ही रह गई है वो उपर की तरफ नहीं गई चलिए अब हम आपको राउंड अप फॉर्मूले का उप्योब करके बता देते हैं राउंड ओफ फॉर्मूला जो होता है वो दी गई संख्या को उपर की तरफ राउंड ओफ करता है देखते हैं यह किस तरह काम करता है, यहाँ पर हम formula लगाएंगे, equal to का sign लगा करके, type करना शुरू करेंगे, यह देखिया आपर तीनों formula दिखाई दे रहे हैं, इसमें हम round up पर double click करेंगे, अब हम number select कर लेंगे, comma लगाएंगे, और decimal के बाद जितने digits चाहिएं, वो number हम लिखेंगे, चुकि हम decimal के बाद कोई digit नहीं चाहते हैं, यानि decimal हटाना चाहते हैं, इसलिए हम यहाँ पर zero डाल रहे हैं, अब हम bracket close कर देंगे, और enter press करेंगे, यह देखिया, enter press करने पर हमें round off किया हुआ number मिल गया है, अब इसको भी हम formula को नीचे तक drag करके copy कर लेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि round off formula ने 0.5 से छोटी और बड़ी, इन सभी संख्याओं को उपर की तरफ round off कर दिया है, जैसे आप इस example में देखिए, यह जो value थी, वो round formula का उप्योग करने पर 765 ही रही, पर round up ने उसको भी उपर की तरफ round off किया है, और वो 766 हो गई, इसी तरह से यहाँ पर यह 455 ही था, पर यहाँ यह 456 हो गया, अब हम round down formula का उप्योग करके देख लेते हैं, यहाँ पर हम equal to का निशान लगा करके formula टाइप करना शुरू करेंगे, यहाँ से हम ले लेते हैं round down, अब हम select करेंगे number जिसको round down करना है, और उसके बाद comma लगाएंगे, और decimal के बाद जितने digit हमको चाहिए, वो number यहाँ पर डाल देंगे, हमको कोई digit नहीं चाहिए, इसलिए हमने 0 डाला, bracket close करके enter press करेंगे, यह देखिए enter press करने पर हमको round off की हुई value मिल गई है हम यहाँ पर इस formula को नीचे तक ट्रैक करके copy कर लेते हैं, तो बाकी numbers के लिए भी हमको round off की हुई values मिल गई हैं, अब यहाँ पर आप इस चार्ट में देख सकते हैं कि round, round up और round down formula में क्या अंतर है round formula से इसमें जो decimal के बाद के ये जो numbers हैं, ये 0.5 से बड़े हैं, हमारी जो value थी उससे उपर की value मिली और decimal के बाद 0.5 से छोटी संख्या होने पर हमको जो हमारी value थी उससे छोटी value या उससे छोटा number मिला round up formula में decimal के बाद 0.5 से बड़ी या छोटी संख्या होने पर भी हमको round up करके जो value मिली है, वो original value से बड़ी है जबकि round down में decimal के बाद 0.5 से बड़ी या छोटी संख्या होने पर भी हमें जो हमारी original value थी उससे छोटी value मिली MS Excel में कई बार किसी formula का उप्योग करते वक्त हमें result में error मिलती है कई बार तो हम इन errors को manually हटा पाते हैं पर कई बार हम इने नहीं हटा पाते और यदि हमें किसी व्यक्ति को कोई report भीजनी हो तो sheet में ऐसे errors खरा प्रभाव डालती है चलिए हम आपको बताते हैं कि if error function की सहायता से आप किस तरह अपनी Excel sheet में errors छुपा सकते हैं यहां हमने एक छोटा सा उधारण लिया है जिसमें हम dividend वाले column में लिखी हुई values को diviser वाले column में लिखी हुई values से भाग देंगे और उनका जो answer है वो result वाले column में दिखाई देगा यहां पर हम formula लगाते हैं हम equal to का sign लगा करके पहली value को select करेंगे फिर divide का sign लगा करके दूसरी value को select करेंगे अब enter press करेंगे यह देखिए यहां पर हमें result मिल गया है ऐसा ही हम दूसरी values के लिए भी करेंगे फिर से यहां पर हम formula लगाएंगे equal to का sign लगा करके पहली value select कर लेंगे फिर divide का sign लगा करके दूसरी value को select करेंगे और फिर enter press करेंगे यह देखिए यहां पर divide by zero error दिखाई दे रही है इस error को समझने और सुधारने से पहले नीचे वाली value को भी हम divide करके उसके answer देख लेते हैं उसके लिए हम यहां से formula को नीचे drag करके copy कर लेंगे देखिए यहां पर नीचे value error और उसके नीचे एक और divide by zero error आई है divide by zero error तब आती है जब किसी value को zero से भाग दिया जाता है या फिर किसी value को खाली cell से भाग दिया जाता है और value error तब आती है जब हम formula में कोई गलत argument दे देते हैं जैसे यहां पर number की जगह n by a लिखा हुआ है या फिर इसकी जगह कोई text भी लिखा हो तो ये वाली error आती है यदि database छोटा हो तो ठीक है पर बड़े database में इन errors को remove कर पाना या सही कर पाना कभी-कभी संभव नहीं हो पाता तो इन errors को हम if error function की मदद से छुपा सकते हैं चलिए देखते हैं कैसे पहले हम इन सारी errors को select करके delete कर देते हैं अब हम यहां पर if error का formula लगाएंगे सबसे पहले यहां पर equal to का निशान लगाएंगे फिर टाइप करेंगे if error यह देखिए initials टाइप करते ही यहां पर नीचे formula दिख जाता है double click करके इसको ले लेंगे यहां पर पहला option है value उसके लिए हम पहले cell को select करेंगे divide का निशान लगा करके दूसरा cell select करेंगे यहां पर हम आपको एक ज़रूरी बात बता दें if error के value argument में हमेशा वो formula या expressions आएंगे जिने perform करने के कारण error मिलती है जैसे कि यहां पर if error में हम यह division इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें जो error मिली थी वो division formula के कारण मिली थी यदि यहां पर sum formula के कारण कोई error आएगी तो if error formula में उस error को छुपाने के लिए हम sum formula का ही उपयोग करेंगे उसी तरह से multiplication के लिए multiplication formula का उपयोग करेंगे इत्यादी अब हम यहां पर कौमा लगाएंगे उसके बाद दूसरा option है value if error मतलब यदि पहले argument में लगे formula के कारण कोई error आती है तो formula यहां पर कौनसी value या text दिखाए वो हमको बताना है अब हम यहां पर dash का sign दिखाना चाह रहे हैं यानि कहने का तातपर यह है हम चाहते हैं कि division के कारण आने वाली error यहां पर न दिखाई दे उसकी बजाए dash का sign दिखाई दे तो यह पहले हमने inverted commas open किया और उसके अंदर हम dash लगाएंगे और फिर inverted commas close कर देंगे अब हम bracket close करेंगे और उसके बाद enter press करेंगे यह देखिए पहले यहीं पर 10 में 0 का भाग देने पर divide by 0 error दिखाई दे रही थी पर चूंकि अब हमने if error formula का उप्योग किया तो error की जगह यहाँ पर अब यह dash दिखाई देने लगा है याने हमने उस error को इस dash से चुपा दिया यहां से track करके इस formula को हम नीचे तक copy कर लेते हैं यहां देखिए नीचे की सभी values के लिए यहां पर पहले errors दिखाई दे रही थी और उन सब की जगह अब यह dash का sign दिखाई दे रहा है आप चाहें तो dash की जगह किसी text का भी उप्योग कर सकते हैं या फिर cell को खाली भी छोड़ सकते हैं आपको कुछ और उदारन के साथ हम यह समझा देते हैं उसके लिए यहां नीचे हमने कुछ और values ले ली हैं अब यहां पर equal to का sign लगा कर हम type करेंगे if error यह if लिखते ही यहां पर formula दिखाई दे रहा है डबल क्लिक करके इसको ले लेंगे पहला argument है value उसके लिए पहली cell को select करेंगे divide का निशान लगाएंगे और उसके बाद दूसरा cell select कर लेंगे अब comma लगाएंगे अब अगला argument है value if error यानि हम नहीं चाहते कि यहां पर division के कारण अगर कोई error आए तो वो दिखाई दे हम चाहते हैं कि उसकी जगह खाली cell दिखाई दे तो उसके लिए हम comma के बाद double inverted commas open करेंगे और बिना space दिये उन्हें close कर देंगे अब हम bracket close करेंगे और enter press कर देंगे यह देखिए यहां पर यह result आ गया है यहां पर result इसलिए आया है क्योंकि यहां पर कोई error नहीं थी पर नीचे की जो values हैं उसमें कोई error आ सकती है तो उसके लिए हम इस formula को यहां से नीचे तक drag करके देख लेते हैं और देखते हैं क्या result आएगा यह देखिए जब हमने formula को drag करके नीचे तक copy किया तो यहां पर जो value 0 से divide हो रही थी वहां error दिखने की बजाए यह खाली space नजर आ रहा है यानि खाली cell दिखाई दे रहा है यहां पर भी हमको यह खाली cells इसलिए नजर आ रहे हैं इसी तरह से अगर आप खाली cell की जगह कोई text लिखा हुआ दिखाना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं यह भी बता देते हैं यहां पर हम फिर से if error formula लगाते हैं उसके लिए equal to का sign लगाएंगे और यह formula टाइप करना शुरू करते ही जैसे हमको formula यहां लिखा हुआ दिखेगा डबल क्लिक करके उसे ले लेंगे और value के लिए पहली value select करेंगे divide by का निशान लगाएंगे दूसरी value select करेंगे उसके बाद लगा देंगे comma value if error में अब हम error की जगह पर text लिखा हुआ दिखाना चाहते हैं तो जो भी text लिखा हुआ हमको दिखाना है उसको हम inverted commas के अंदर लिखेंगे तो यह पहले हमने inverted commas open किया और अब हम यहाँ पर लिखा हुआ दिखाना चाहते हैं division not possible तो यहाँ पर हम type कर देंगे division not possible और अब inverted commas close करेंगे फिर bracket close करेंगे और enter प्रेस कर देंगे यह देखें चूंकि हमने 6 में यहाँ पर शुड़ने का भाग दिया है इसलिए यहाँ पर error आने वाली थी पर अब उसकी जगह यह जो text हमने formula में लगाया था वो दिखाई दे रहा है error की जगह अब यहाँ लिखा हुआ दिख रहा है division not possible अब हम इस formula को drag करके नीचे तक copy कर लेते हैं तो यह देखें बाके की जगह पर भी जहाँ error आने वाली थी वहाँ पर division not possible यह text लिखा हुआ आ गया है तो यह तो हमने आपको बताया कि if error का उप्योग करके किसी भी formula के कारण आने वाली error को dash के निशान से या फिर खाली cell से या फिर text के द्वारा कैसे चुपाया जा सकता है पर यदि आपका data ज्यादा बड़ा ना हो तो आप error को हटा भी सकते हैं चलिए बताते हैं कैसे जैसे यहाँ पर हमने देखा कि error है तो इसी row में हम left की तरफ जाएंगे और देखेंगे कि error क्यों आ रही है यहाँ left में देखने पर हमको पता चलता है कि dividend वाले cell में number की जगर पर n by a लिखा हुआ है यानि यहाँ पर कोई number available नहीं है तो इसकी जगह अगर हम कोई number लिख देंगे तो यह error हट जाएगी यदि आपको पता हो कि यहाँ पर क्या number आएगा तो वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं उदारण के लिए यहाँ पर हम डाल रहे हैं 55 अब जैसे ही हम enterprise करेंगे यहाँ पर हमको result दिखाई देगा यह हमने enterprise किया और देखिए यह यहाँ पर result आ गया है तो जहाँ पर पहले हमने error चुपाई हुई थी dash के sign से वहाँ पर अब यह result दिखाई दे रहा है इसी तरह से अगर आपको सही values पता हों तो आप error को remove कर सकते हैं हम एक दो errors को और remove करके बता देते हैं जैसे यहाँ पर zero है जिसके कारण यहाँ पर error आ रही थी जिसको हमने खाली cell से चुपाया है तो हम यहाँ पर zero की जगह पर एक number डाल देते हैं यह हमने डाला यहाँ three अब जैसे enterprise करेंगे तो देखिए यहाँ पर यह उसका result आ गया है तो यह खाली cell की जगह अब हमारे पास result है उसी तरह से मालीजे यहाँ पर हमने जो text लिखा हुआ है उसकी जगह पर एक value डाल दी अब जैसे ही हम enterprise करेंगे तो यह देखिए आपको यहाँ पर उसका result देखिया division not possible text से जो error हमने चुपाई थी उसकी जगह पर अब यह result आ गया है तो इस तरह से आप किसी भी database में errors होने पर या तो उन्हें सुधार सकते हैं और अगर वो possible ना हो तो आप उन्हें if error formula की मदद से चुपा सकते हैं हम आपको vlookup formula और if error function के बारे में पहले ही बता चुके हैं vlookup हमारे लिए किसी भी बड़े database में से शीगरता से कोई particular value सर्च कर देता है और if error function की सहयता से हम excel sheet में आई हुई not available error, division error, इत्यादी को छुपा सकते हैं इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं कि vlookup formula के कारण आई हुई not available error को आप if error function की सहयता से कैसे छुपा या हटा सकते हैं यहाँ पर हमने class 5th से लेकर के 8 तक के students का data लिया है और हमने हर class के लिए अलग sheet ली है अब हम सभी classes की tables को नाम दे देते हैं टेबल को नाम देने से vlookup और if error function में काम करना आसान हो जाता है तो इसके लिए हम इन tables को कोई नाम दे देते हैं टेबल को नाम देने के लिए पहले table को select कर लेना है जैसे कि हमने अभी यहाँ पर class 5th की table select कर रखी है फिर यहाँ पर name box में जो नाम डिस्पले हो रहा है उसे select करके delete कर दें और अपने अनुसार उसे जो नाम देना है वो type कर दें यहाँ पर हम इस table को नाम दे रहे हैं 5th और आब enterprise कर देंगे तो इस table का नाम 5th हो गया है इसी तरह से बाकी tables को भी हम नाम दे देंगे चलिए पहले एक बार आपको we look up formula revise करवा देते हैं उसके लिए हम sheet 1 पर चलते हैं हमें चेक करना है कि 5th class वाली worksheet में राहुल नाम के लड़के की age लिखी हुई है या नहीं तो यहां पर नाम में हम डाल देते हैं राहुल और अब age में हम formula लगाएंगे we look up का पहले equal to का निशान लगाएंगे फिर हम formula type करेंगे we look up यह यहां formula दिख रहा है इस पर double click करके इसको ले लेंगे bracket में पहला argument है look up value यह वो value है जिसके बारे में आप जानकारी सर्च करना चाहते हैं इसके लिए हम राहुल को सिलेक करेंगे कॉमा लगाएंगे next argument है table array इसके लिए हमें database सिलेक करना होता है जहां से की value सर्च करनी है पर हम यहां पर table को सिलेक नहीं करेंगे क्योंकि वो दूसरी sheet में है यहां पर हम उसका बस नाम type कर देंगे fifth class की table को हमने नाम दिया था fifth यह देखिए यहां पर यह आ गया है शुरुआती अक्षर type करते ही table का नाम आ गया है इस पर double click कर देंगे कॉमा लगाएंगे next argument है column index number यानि उस column का number जहां से आप जानकारी ढूनना चाहते हैं age second number column में हैं तो हम यहां पर लिख देंगे two कॉमा लगाने के बाद last argument है range lookup अब यहां पर जैसे आप देख सकते हैं true और false यहां पर यह दो चीज़ें आ रही हैं अगर range lookup में आपको exact matching करना है तो उसके लिए हमको false चुनना होगा या तो हम यहां से false चुने या फिर हम zero type कर दें अगर आपको approximate matching चाहिए तो उसके लिए true चुनना होगा या तो यहां से true चुने या फिर उसके लिए one type कर दें चुनकि हम database में से exact result चाहते हैं इसलिए यहां पर हम चुन रहे हैं false false चुनने की बज़ाए आप चाहें तो zero भी type कर सकते हैं अब bracket close कर दें और end press करें यह देखिए यहां पर we look up formula ने हमें 5th class के database में से रहूल की उम्रू ढूंड कर दे दी है जो की है 12 साल हम database में जाकर इसको re-check कर लेते हैं यह देखिए हमने 5th class की जो table है वो खोली और यहां पर आप देख सकते हैं रहूल की जो age है वो 12 साल है यानि हमें सही value मिली है अब हम एक बार नाम change करके देखते हैं इसके लिए वापस हम sheet 1 पर जा रहे हैं अब राहूल की जगह हम लिख रहे हैं रुची और अब enterprise करेंगे तो देखिए age में यहां पर we look up formula ने हमको not available error दी है इसका मतलब हम जो data ढूणना चाह रहे हैं वो database में available नहीं है पर यदि आप चाहते हैं कि we look up द्वारा value सर्च करने पर यदि database में वो value नहीं मिलती है तो error की बजाए कोई text display हो जाए उसके लिए हम we look up formula को if error function के अंदर use करेंगे कैसे देखते हैं मानली जी हम जानना चाहते हैं कि 6th class के कैलाश नाम के लड़के की उम्र कितनी है तो यहाँ पर हम डाल देते हैं कैलाश यहाँ पर हमने कैलाश नाम डाल दिया है और अब हम यह जानना चाहते हैं कि 6th class के कैलाश नाम के लड़के की उम्र कितनी हैं अगर database में उम्र मिलती है तो ठीक है नहीं तो error के बदले record not found लिखा हुआ दिखाई दे तो उसके लिए अब हम यहाँ पर if error का formula लगाएंगे equal to का निशान लगाकर type करेंगे if error double click करके formula हम ले लेंगे if error function का पहला argument है value इसके लिए हमेशा वो formula या expression enter किया जाता है जिससे perform करने के कारण वो error मिल रही है चूंकि हमें Vlookup formula के कारण ये error मिल रही है इसलिए value में हम Vlookup का formula type करके सारे arguments देंगे यहाँ पर हमने type किया Vlookup इसपर double click करेंगे अब ये एक और bracket open हो गया है इसके अंदर जो भी arguments हैं Vlookup formula के वो हम दे देंगे पहला है lookup value कैलाश को select करेंगे क्योंकि इसके बारे में हम जानकरी सर्च करना चाहते हैं अब कॉमा लगाएंगे table array के लिए table का नाम type करेंगे हमको sixth table में से हमारी value चाहिए इसके लिए हमने जैसे initial letters type किये यहाँ पर ये table दिखाई दे रही है डबल क्लिक करके इसको ले लेंगे फिर कॉमा लगाएंगे फिर column index number के लिए यहाँ पर हम दो लिखेंगे क्योंकि age जो है वो यहाँ आप देख सकते हैं उपर second column में है फिर कॉमा लगाएंगे range lookup के लिए चुकि हमको exact match चाहिए इसलिए zero type करेंगे या फिर यहाँ से false चुन लेंगे और bracket close कर देंगे bracket close करने के बाद यह जो है यह पूरा हो गया we lookup formula अब हम कॉमा लगाएंगे और अब if error formula का जो next argument है value if error यानि पहले argument में लगे हुए formula के कारण अगर कोई error आती है तो उस error की जगह पर formula यहाँ पर क्या value या text लिखा हुआ दिखाए वो हमको type करना है और वो हम type करेंगे inverted commas के अंदर चुकि हम text लिखा हुआ दिखाना चाह रहे हैं तो पहले लगाएंगे double inverted commas open करेंगे और अब जो text हम चाहते हैं वो लिख देंगे हम चाहते हैं record not found लिखा हुआ दिखाई दे वो हमने type कर दिया अब आपस से double inverted commas जो हैं वो हम close कर देंगे फिर हम bracket close करेंगे और enter press कर देंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं we look up formulae ने हमें 6 class की database में से कैलाश की उम्र ढूंड कर दे दी है जो की 14 साल है अब हम नाम change करके देखते हैं कैलाश की जगा हमने लिखा रुची और enter press किया अब यहाँ पर आप देख सकते हैं चुकि रुची की जो age है उसका record हमारे पास नहीं है तो यहाँ पर error आने की बजाए record not found डिखा हुआ आ गया है पहले जब हमने we look up formula लगाया था तो यहाँ पर not available वाली error आई थी पर अब यहाँ पर record not found लिखा हुआ दिखाई दे रहा है यानि we look up ने record न मिलने के कारण जो not available error दी उसे if error ने text से छुपा दिया जिस तरह से हमने age सर्च की है उसी तरह हम subject और marks भी search कर सकते हैं उसके लिए हम formula को drag करके copy कर सकते हैं पहले हम जिस व्यक्ति के marks सर्च करना चाहते हैं उसका नाम यहाँ लिख देते हैं हम नितिका नाम की student के subject और marks सर्च करना चाहते हैं तो यहाँ पर हमने नाम change करके नितिका कर दिया है अब जैसे हम enterprise करेंगे तो चुकि यहाँ formula age में लगा हुआ था इसलिए यहाँ पर we look up formula ने हमको age भी सर्च करके दे दी है अब यहाँ से formula हम drag करके copy कर सकते हैं पर उसके पहले हम उन arguments को f4 से stationary बना देते हैं जिनकी value change नहीं होगी जैसे की look up value formula को देखने के लिए इस पर double click कर देते हैं look up value को fix करने के लिए हम इस value को select करेंगे और f4 की press कर देंगे अब यह जो value है यह fixed हो गई है अब हम इस formula को drag करके copy कर लेंगे अब formula को देखने के लिए इस पर double click कर देते हैं यहां पर देखिए यह formula copy हो गया है इसमें हमको केवल column index number change करना होगा यहां पर यह 2 लिखा हुआ है जो की age find out करने के लिए था क्योंकि age का जो column है वो second number का है अब subject का जो column है वो third number का है इसलिए यहां पर हम 2 की जगह 3 लिख देंगे और अब हम जैसे ही enter press करेंगे तो देखिए यहां पर subject का नाम आ गया है marks सर्च करने के लिए हम वापस इस formula को copy कर लेंगे और इस formula में एक बार फिर से हमको column index number change करना है क्योंकि marks का column index number है 4 तो तीन की जगह हम डालेंगे 4 और फिर enter press करेंगे तो देखिए यहां पर नितिका के sign subject के marks आ गये है यह तो हमने एक ही sheet से record search किया है यदि हमें एक ही formula की सहयता से सभी sheet से record search करना है तो उसके लिए हमें multiple we look up और if error function का उप्योग करना होगा उसके लिए हम यहां पर एक दूसरे student का नाम ले लेते हैं नाम हमने लिया kritika अब excel workbook की सभी sheets को search करने के लिए equal to का sign लगा करके type करेंगे if error double click करके formula ले लेंगे अब यहां पर value argument में हम we look up formula लिखेंगे यहां से हमने we look up ले लिया अब इसके सारे arguments हमको डालना है जैसे की look up value के लिए हम kritika को select कर लेंगे फिर table का नाम डालेंगे table का नाम हमने डाला fifth इसके बाद comma लगाएंगे column index number डालेंगे यहां पर age के लिए हमने डाला two exact value चाहिए इसलिए हम डाल देंगे zero comma लगा करके यह हमने type कर दिया zero अब bracket close करेंगे comma लगाएंगे अब if error के दूसरे argument के लिए दुबारा से if error का formula लिख करके उसके अंदर we look up का formula लगाएंगे comma के बाद हम फिर से लिखेंगे if error और अब इसके अंदर वापस से we look up का formula लगाएंगे के close कर देंगे फिर से comma लगाएंगे और इस तरह से हम यह formula तब तक लगाते जाएंगे जब तक कि हमारी workbook की सभी sheets के table cover नहीं हो जाती यह देखिए यहाँ पर हमने हमारी सारी जो tables थी 5th, 6th, 7th और 8 इन सब को इस formula में cover कर लिया है अब हम comma लगाएंगे और finally if error का second argument लिखेंगे उसके लिए हम double inverted commas के अंतरगत लिखेंगे record not found inverted commas close कर दिया और फिर जितने if error functions उप्योग हुए हैं उतने brackets close करके और enter press करेंगे यह देखिए यहाँ पर हमें कृतिका की age मिल गई है यदि हम नाम change करते हैं कृतिका की जगह यहाँ पर हमने नाम डाल दिया विभूर तो enter press करते ही देखिए यहाँ पर आया है age की जगह पर record not found क्योंकि इस नाम का कोई भी लड़का चारों ही classes में नहीं है इसलिए यहाँ पर चारों classes की जो sheets थी उसमें से धूंट करके वे look up ने not available की error बताई जिसको if error ने चुपा करके record not found में चिंच कर दिया वे look up एक्सल में सबसे महत्वकून functions में से एक है इसे बड़े data में से कोई एक particular value को सर्च करने के लिए उप्योग किया जाता है यहाँ पर हम आपको एक विशिश बात बता दें कि we look up function vertically काम करता है यानि ये किसी column में से value ढूंटा है और इसके लिए ये जरूरी है कि हम जिस value से संबंधिट data ढूंट रहे हैं वो table के पहले column में ही हो यानि look up value first column में ही हो क्योंकि we look up जिस column को select किया है उसके बाद वाले column से ही value सर्च करना शुरू करता है यदि हमारा source column पहले के बजाए दूसरा है तो फिर ये दूसरे column के बाद से value को सर्च करना शुरू करेगा ये पहले वाले column को छोड़ देगा अगर हम बात करें match function की तो ये बाई से दाई और यानि left to right या फिर उपर से नीचे की और यानि top to bottom काम करता है इसका मतलब ये हुआ कि ये columns और rows दोनों में काम करता है चलिए पहले हम आपको समझा देते हैं कि we look up और match function अकेले कैसे काम करते हैं तो पहले हम इनको अलग-अलग use करना देखेंगे और उसके बाद इन्हें एक साथ उप्योग करना भी बताएंगे यहाँ पर हमने एक electronic store का data लिया है जिसमें product का नाम, उनकी price और discount in percentage लिखा हुआ है अब यदि आप अलग-अलग products पर मिल रहा अलग-अलग discount जानना चाहते हैं तो खुद से यानि manually check करने की बजाए आप we look up function की सहायता से ये बड़ी आसानी से कर सकते हैं इसके लिए हम यहाँ पर we look up function लगाएंगे जिस product पर हमको discount जानना है उस product का नाम हमने यहाँ पर लिख दिया है और यहाँ पर हम we look up function लगाने जा रहे हैं सबसे पहले formula type करेंगे equal to का निशान लगाएंगे और फिर type करेंगे we look up यह देखिए यहाँ पर नीचे Excel ने formula शो किया है इस पर double click करके हम इसको यहीं से ले लेंगे यहाँ पर आप we look up function का syntax देख सकते हैं यहाँ पर पहला argument है look up value मतलब पूरे database में से आप कौन सी value के लिए कोई particular data सर्च कर रहे हैं यहाँ पर हम किसी particular product का discount देखना चाह रहे हैं तो उसके लिए हम यहाँ पर product के सामने वाले cell पर click करेंगे अब कौमा लगाने के बाद second argument है table array इसके लिए हम इस पूरी table को select करेंगे क्योंकि हमको जो data सर्च करना है वो इस पूरी table में से सर्च करना है फिर से कौमा लगाएंगे इसके बाद जो third argument है वो है column index number इसमें हमें उस column का number डालना है जिसमें से हमें discount ढूंडना है तो यहाँ पर अगर हम देखें तो यह हमारा पहला column है यह दूसरा और यह जो discount वाला column है वो तीसरा है यहाँ हम लिख देंगे three उसके बाद फिर कौमा लगाएंगे और इसके बाद चूंकि हमको exact match चाहिए इसलिए हम लिखेंगे यहाँ पर zero और उसके बाद bracket close करके enterprise कर देंगे यह देखें यहाँ पर इस selected product का discount दिखाई पढ़ रहा है अब यदि हम product change करते हैं तो या तो यहाँ पर इसको हटा करके जो दूसरा product आपको चाहिए वो लिख दें या फिर अगर आपने list बनाई हो तो इसमें से आपको यह product change कर सकते हैं list बनाना हम आपको data validation के video number 33 how to create drop down menu and set character limit by data validation के अंतरगत सिखा चुके हैं इस वीडियो की link हमने description में दे रखी है तो product change करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उसका discount अपने आप change हो गया है अभी तो हमने इस product पर कितना discount मिल रहा है वो देखा पर मानलीजे अगर आप इसका price जानना चाहते हैं यहाँ पर हम type कर देते हैं price अब उसके लिए हमको formula में थोड़ा सा fair बदल करना होगा क्योंकि यहाँ पर जो formula लगा हुआ है उसको देखने के लिए हम F2 की press करेंगे इस cell को select करके तो देखिए इस formula में हमने column index number जो है वो लगाया है 3 तो तीसरा column जो है वो discount के लिए है अब अगर हमको price पता करना है तो price जो है वो second column में लिखी हुई है इसलिए हमको column index number change करना होगा तो इसको हम 3 की जगह कर देंगे 2 और उसके बाद enter press करेंगे यह देखिए यहाँ पर इस product का price आ गया है अभी आपने देखा कि यदि हम price और discount अलग-अलग search कर रहे हैं तो उसमें हमें थोड़ा समय लग रहा है और हम यह बार-बार तो करेंगे नहीं तो क्यों न we look up के साथ match function का उपयोग करके हम इस problem को solve कर लें पर इससे पहले कि हम we look up और match function दोनों को एक साथ use करके बताएं पहले आपको बता देते हैं कि match function अखेले किस तरह से काम करता है यहाँ पर हम match formula लगा करके देखेंगे match formula यह बताता है कि पूछी गई value table की कौन सी row या column में है यानि match formula value की position बताता है हमने यहाँ पर product का नाम लिख दिया है जिसके बारे में हम जानना चाहते हैं position जानना चाहते हैं अब यहाँ पर हम formula लगाएंगे equal to का sign लगा कर type करेंगे match यह देखें यहाँ पर नीचे excel ने formula शो कर दिया है double click करके इसको यही से ले लेंगे यहाँ पर पहला argument है look up value look up value यानि table में से जिस value के बारे में हम पता करना चाह रहे हैं वो save जो है वो किस cell में है इसके लिए हम इस cell को select कर लेंगे जहाँ पर हमने product का नाम लिखा है अब हम comma लगाएंगे next argument है look up array अर्थात हम कहां से value के बारे में पता करना चाह रहे हैं यहाँ पर एक बात का ध्यान रखें कि look up array के लिए हम एक बार में एक ही dimension select कर सकते हैं या तो vertical या फिर horizontal यहाँ पर आपको यह ध्यान देलाना चाहेंगे कि जैसा कि हमने आपको we look up में बताया था we look up formula में हम table array select करते हैं यानि पूरी table select करते हैं जिसमें से की वो formula value search करता है पर यहाँ पर match formula में हमको या तो column select करना है या फिर row select करना है एक बार में हम कोई एक dimension select करेंगे चूंकि हम एक product की position पता करना चाह रहे हैं तो हम product वाले column को select करेंगे क्यूंकि हमारा जो product है वो इसी column के किसी cell में है इसके बाद हम comma लगाएंगे और फिर हम यहाँ पर zero type कर देंगे क्योंकि हम exact match चाहते हैं और इसके बाद bracket close करके enter press कर देंगे यहाँ पर यह हमारा answer आ गया है 12 यानि कि हमारा यह product है वो 12th row में है अब अगर हम यहाँ पर इस column में देखें तो यह देखिए यहाँ पर यह 8GB HP pen drive यहाँ पर दिया हुआ है पर जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि इसके आगे लिखा हुआ है 13 तो वो इस data के हिसाब से 13th row है जबकि हमारा answer जो है वो आ रहा है 12 वो इसलिए क्योंकि जब हमने look up अरे select किया था तो वो हमने second row से select किया था यहाँ पर product लिखा हुआ है वहाँ से शुरू किया था ऊपर की जो row है number one की heading वाली उसको हमने छोड़ दिया था second से हमने शुरू किया इसलिए यहाँ से अगर हम गिनना शुरू करेंगे तो 12th row यहीं पर आएगी अब अगर हम we look up और match function को एक साथ उप्योग करते हैं तो इससे हमारा searching का time बचेगा we look up को match function के साथ उप्योग करने के लिए हमने यहाँ पर एक सेल में product लिया है और दूसरे सेल में product की detail ली है जो की price या फिर discount कुछ भी हो सकता है फिलाल हम 2GB OPPO smartphone का price पता करना चाहा रहे हैं तो उसके लिए यहाँ पर हम formula लगाएंगे पहले हम we look up formula टाइप करते हैं equal to का sign लगा करके हम टाइप करेंगे we look up bracket open करेंगे अब यहाँ पर पहला argument है look up value उसके लिए हम product के सामने वाले सेल पर click करेंगे क्योंकि इसमें हमने product के नाम की list बनाई हुई है कॉमा लगाने के बाद second argument है table array उसके लिए हम इस पूरी table को select कर लेंगे heading के साथ हमने इस पूरी table को select किया है क्योंकि हमको जो data है वो इस table में से search करना है अब कॉमा लगाएंगे इसके बाद third argument है column index number अब चूंकि हमें किसी particular product की detail यानी price या फिर discount जानना है तो उसके लिए हम यहाँ पर match function का उप्योग करेंगे जिससे keyword table की row में search करके हमें exact match ढूंड कर दे दे यहाँ पर हम type करेंगे match यह देखें यहाँ पर excel ने यह formula शो कर दिया है double click करके इसको यहाँ से ले लेंगे bracket के अंदर पहला जो argument है वो है look up value अब यहाँ पर हमको इस product का price पता करना है इसके लिए हम इस cell को select करेंगे comma लगाएंगे और अब look up array के लिए हम यह जो heading वाली row है उसको select कर लेंगे क्योंकि हो सकता है हम price या फिर discount देखना चाहें तो इस कारण हमने पूरी row select कर ली है comma लगा करके exact match के लिए zero type करेंगे उसके बाद bracket close कर देंगे अब फिर से comma लगाएंगे और वी look up function के exact match के लिए भी हम यहाँ पर एक zero type करेंगे और अब वी look up function के लिए bracket close करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे यह देखे यहाँ पर जो product हमने select किया था उसका price दिखाई पड़ रहा है माल लीजिये हम कोई और product select करते हैं यह हमने select किया 2GB Vivo smartphone तो यहाँ पर उसका price दिखाई दे रहा है अब अगर हम चाहें तो detail बदल भी सकते हैं अभी हमने price देखा अगर discount देखना हो तो उसके लिए हम यहाँ पर discount क्लिक देंगे तो देखिए यहाँ पर particular product का discount आ जाएगा इसको हम percentage में देख लेते हैं यह देखिए यहाँ पर यह discount आ गया है यदि हमें किसी data में से कोई particular value सर्च करनी हो तो यह काम index function से किया जा सकता है इस function को केवल यह बताना होता है कि data की किस row और column में से आप value सर्च करना चाहते हैं और यह आपको बता देता है कि उस cell में क्या है index function लगभग vlookup function की तरह ही काम करता है पर vlookup में एक कमी है जैसा कि हम आपको पिछली वीडियो में बता चुके हैं कि vlookup function का उपयोग करने के लिए lookup value table की first column में होनी चाहिए और vlookup केवल left से right की और सर्च करता है यानि अगर lookup value column number 3 में है तो vlookup function केवल column 3 के बाद मतलब column 4 और 5 में ही सर्चिंग करेगा जबकि index function पूरे data में सर्चिंग करता है यहाँ पर हमने एक electronic store का data लिया है जिसमें अलग-अलग products की details है इसमें सबसे पहले item code है फिर product का नाम, उसका description, उसकी price और आखिर में लिखा है कि उस product के कितने pieces stock में रखे हुए है अब सबसे पहले हम index और we look up function में अंतर समझ लेते है यदि हमें product name से product का description, price या in stock value पता करनी हो तो हम उप्योग कर सकते हैं we look up function का पर यदि हमें product name से item code पता करना हो तो ऐसे में हम we look up function का use नहीं कर पाएंगे क्योंकि we look up function जिस column में से हमने value ली है जिसके बारे में हम पता करना चाहते हैं उसके right में ही search करेगा इधर left में वो नहीं जाएगा इसलिए अगर हम चाहते हैं कि हमको item code पता चल जाए product का तो उसके लिए हमें index function का ही उप्योग करना पड़ेगा क्योंकि index function पूरे data में से search करता है आए हम इस function का उप्योग करके देखते हैं माल लीजे हमें लेने वो laptop का item code पता करना है तो उसके लिए index formula हम यहाँ पर type कर रहे हैं equal to का मिशान लगाएंगे उसके बाद type करना शुरू करेंगे index यह देखें दो-तिन letters टाइप करते ही Excel ने यहाँ पर formula शो कर दिया है heading सही select कर रहे हैं comma लगाएंगे फिर दूसरा argument है row number तो row counting वहाँ से start करेंगे जहां से हमने table को select किया था हमने इस table की heading भी select की थी इसलिए heading वाली जो row है वो row number 1 मानी जाएगी यहां से अगर हम count करना शुरू करें तो हमने जो product ढूनना चाहा है या जो value हम search करना चाहते हैं वहां तक की हमको row count करनी है 1, 2, 3, 4, 5 तो यह जो हमारी row है वो है 5 यह हमने यहां पर row number डाल दिया कॉमा लगाएंगे अब जो last argument है वो है column number तो जिस तरह से हमने row की counting की उसी तरह से हम column की counting करेंगे हमें Lenovo laptop का item code चाहिए जो की पहले column में है तो यहां पर हम 1 type कर देंगे bracket बन करके enter press करेंगे यह देखिए यहां पर index formula ने हमें product का item code बता दिया है यहां पर हमको manually rows और columns को गिनकर बताना होता है अगर यह data बड़ा हो तो मुश्किल हो जाता है कि हम इतनी सारी rows या columns को count करें इसलिए यह function तब ज्यादा उपयोग हो जाता है जब हम इसको match function के साथ उपयोग करते हैं match function पूछी गई value किस row या column में है वो खुद ही ढूण लेता है match function किस तरह से काम करता है यह हम we look up और match function वाली वीडियो में बता चुके हैं और उस वीडियो के link हमने इस वीडियो के description में भी दी है तो चलिए आगे बढ़ते हैं और index के साथ match function का उपयोग देख लेते हैं index को match function के साथ use करने के लिए हम एक cell में product name ले लेंगे यहां पर हमने list बनाई हुई है उसमें से जिस भी product की जो भी detail चाहिए वो हम ले सकते हैं तो यहां से हमने चुन लिया micromax smartphone अगर आपने list ना बनाई हो तो आप सीधे यहां पर उस product का नाम लिख सकते हैं list बनाना हम आपको data validation के video number 33 how to create drop down menu and set character limit by data validation के अंतरगत सिखा चुके हैं इस video के link हमने description में दे रखी है तो यहां हमने लिया product name और दूसरे में हमने ली है detail जो की item code description price या फिर in stock value कुछ भी हो सकती है अभी हम ले रहें description तो हम micromax smartphone का description पता करना चाहा रहे हैं तो इसके लिए यहां पर हम type करेंगे formula equal to का निशान लगाएंगे उसके बाद हम पहले index formula type करेंगे यहां से हमने index ले लिया सबसे पहला argument है array इसके लिए हम इस table को select कर लेंगे यह हमने table select कर ली उसके बाद comma लगाएंगे अगला argument है row number हम manually row count करने की बजाए यहां पर match function का उप्योग करेंगे जिससे वो table में से row में search करके हमें exact match डून करके दे दे तो यहां हम लिखेंगे match यह match आ गया है हम इसको ले लेंगे हम जानना चाहते हैं कि micromax smartphone table में कौनसी row में है तो यहां पर पहला argument है lookup value lookup value मतलब हम table में से कौनसी value के बारे में पता करना चाह रहे हैं हम micromax smartphone के बारे में पता करना चाह रहे हैं इसलिए इस cell को select कर लेंगे comma लगाएंगे अब अगला argument है lookup array यानि हम कहां से value के बारे में पता करना चाह रहे हैं तो इसके लिए हम product name वाला जो पूरा column है उसको select कर लेंगे क्योंकि जिस product के बारे में हम पता करना चाह रहे हैं वो इसी column में है उसके बाद comma लगा करके exact match के लिए हम zero type कर देंगे अब हम bracket close कर देंगे जैसा कि हमने पिछली वीडियो में बताया था कि match function एक बार में एक ही dimension में काम करता है तो यहाँ पर तो हमने column choose किया है अब चूंकि हम micro max smartphone का description ढूणना चाह रहे हैं इस column में से उसको product तो मिल जाएगा micro max smartphone किस रो में है वो यह बता देगा पर अब हम उसका description ढूणना चाह रहे हैं उसके लिए हमको left to right जाकर के row में ढूणना पड़ेगा तो हम यहाँ पर दूसरा match function लगाएंगे जो कि left से right के और काम करेगा यहाँ पर हम फिर कॉमा लगा करके एक बार फिर से match function लगाना चाह रहे हैं इसलिए match type करेंगे यह यहाँ दिखाई दे रहा है यहाँ से इसको ले लेंगे अब हम जानना चाहते हैं कि micro max smartphone के description वाले column में क्या लिखा हुआ है तो look up value के लिए हम यह description वाला जो cell है इसको select करेंगे फिर कॉमा लगाएंगे और look up array के लिए यह जो headings वाली row है इसको select कर लेंगे हाला कि अभी तो हमें केवल description देखना है पर हम पूरी row इसलिए select कर रहे हैं ताकि अगर हम आगे product की price या item code भी देखना चाहें तो देख सकें अब इसके बाद हम कॉमा लगा करके exact match के लिए zero type करेंगे और फिर bracket close करेंगे यह हमने match function के formula को bracket में close कर दिया है अब हम एक और bracket close करेंगे index function के लिए अब enter press करेंगे यह देखिए यहाँ पर हमको micromax smartphone का description दिखाई पढ़ रहा है कि वो 2GB RAM का है अब यदि हम product का नाम बदलते हैं या फिर उसकी detail बदलते हैं तो नीचे answer में भी बदलाव आ जाएगा जैसे कि यहाँ पर हमने product name change कर दिया इस list में से हमने ले लिया compact laptop तो यह देखिए यहाँ पर उसका description change हो गया है और अब हम यहाँ detail भी बदल देते हैं description की बजाए मानलीजी हम जानना चाहते हैं इसका item code तो यह देखिए फिर से यहाँ पर answer change हो कर आ गया है चूस फॉर्मूले की सहता से हम किसी list में से फटा फट कोई value ढून सकते हैं value ढूनने के लिए table में index number यानी serial number होना आवश्यक है चूस फॉर्मूला अकेले इतना उपयोगी नहीं होता है इसलिए हम इसे अन्य फॉर्मूलों जैसे की we look up, if इत्यादी के साथ उपयोग करते हैं जिससे की दूसरे फॉर्मूले और ज्यादा powerful हो जाते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको we look up फॉर्मूले के अंतरगर चूस फॉर्मूले का उपयोग करके बता देते हैं जिससे आप एक से अधिक टेबल्स में से value सर्च कर सकते हैं पहले हम आपको केवल चूस फॉर्मूला उपयोग करके बता देते हैं जैसा कि हम आपको बता चुके हैं चूस फॉर्मूला किसी दिये गए इंडेक्स नमबर यानि सीरियल नमबर का उपयोग करके लिस्ट में से एक value शो करता है अब यह हम आपको एक उधारन देके समझा रहे हैं उधारन के लिए यहाँ पर हमने एक table बनाई हुई है जिसमें कुछ बच्चों के roll numbers और उसके सामने उनके नाम लिखे हुए हैं अब हम यह जानना चाहते हैं कि कौन से roll number पर किस बच्चे का नाम है तो उसके लिए पहले हम जिस भी roll number के बच्चे का नाम जानना चाहते हैं वो roll number यहाँ पर डाल देते हैं माली जी यहाँ पर हमने डाला 4 अब यहाँ पर हम formula लगाएंगे सबसे पहले equal to का sign लगाएंगे उसके बाद type करेंगे choose यह देखिए यहाँ पर यह हमको formula का suggestion मिल गया है डबल क्लिक करके यही से इसको ले लेंगे choose formula का पहला argument है index number इसके लिए हम यह यहाँ पर हमने roll number के नीचे जिस cell में 4 लिखा है उसको select कर लेंगे इसको हमने इसलिए select किया है क्योंकि हम यह चाहते हैं कि यहाँ पर जो भी roll number हम type करें उसके हिसाब से लिस्ट में से बच्चे का नाम अपने आप हमको यहाँ पर मिल जाए इस cell को select करने के बाद हम कॉमा लगाएंगे अब next argument है value यहाँ पर आप देख सकते हैं value 1, 2, 3 इस तरह से यह आगे तक दिया हुआ है यह वो values होती हैं जिसमें से choose formula value select करेगा उधारन के लिए यह नाम हो सकते हैं जैसे कि यहाँ पर हमने लिए हैं या फिर नाम की जगह कोई numbers, formula, cell reference, इत्यादी कुछ भी हो सकता है यहाँ पर हम आपको एक ज़रूरी बात बता दें कि इस argument में आप केवल 254 values ही दे सकते हैं उससे ज्यादा नहीं चलिए आगे बढ़ते हैं और एक एक करके इन सभी values को select कर लेते हैं ध्यान रखें यहाँ पर पूरी range select नहीं करना है नहीं तो error आजाएगी एक एक करके value select करें और हर value के बाद कॉमा लगाते जाएं और फिर bracket बंद करके enterpress करें यह देखें फोर्थ रोल नमबर पर जो student है उसका नाम यहाँ पर आ गया है इसी तरह अगर हम यहाँ पर रोल नमबर चेंज करते हैं जैसे हमने 4 की जगह कर दिया 3 तो जैसे ही enterpress करेंगे देखें यहाँ पर student का नाम भी अपने बदल गया है जैसा कि हम आपको बता चुके हैं कि choose formula तब ज्यादा उपयोगी होता है जब उसे किसी अन्य formula के साथ उपयोग किया जाए तो हम choose formula को we look up के साथ उपयोग करके देखते हैं जिससे की एक से अधिक table से value को हम search कर सकें चलिए देखते हैं हम ये कैसे कर सकते हैं इसके लिए हमने यहाँ पर class 9 से लेकर के class 12 तक के top 3 students का data लिया है यहाँ हमने हर class की अलग table बनाई है और tables को 1, 2, 3 इत्यादी numbers दे दिये हैं यह हमने केवल अपनी सुविधा के लिए किया है ऐसा करना ज़रूरी नहीं है tables के पहले column में rank दूसरे column में student का नाम और तीसरे column में उन्हें कितने प्रतिशत marks मिले हैं वो लिखा हुआ है अब हम चाहते हैं कि हम केवल class और rank सिलेक्ट करें जिसके हिसाब से हमें student का नाम और उसके marks पता चल जाएं तो उसके लिए हम we look up formula के अंतरगत choose formula का उपयोग करेंगे पर ये formula हमें दो बार उपयोग करना होगा एक बार नाम जानने के लिए और दूसरी बार marks जानने के लिए हम एक साथ नाम और marks एक ही फार्मुले से पता नहीं कर सकते हैं चलिए हम आपको धारण दे के बता देते हैं मान लिजे class 11th में second rank पर जो student है हमको उसका नाम और उसके marks जानना है तो यहां से हम class चुनेंगे यहां पर 11th class के लिए हम drop down list से 3 चुनेंगे क्योंकि 11th class का जो data है वो third number की table में है और यह list बनाने के लिए हमने data validation option का उप्योग किया है अगर आप list ना बनाना चाहें तो यहां पर सीधे class वाली table का number और rank के आगे rank लिख सकते हैं यहां हम आपको एक महतुपून बात बता दें कि data validation की सहायता से list बनाना हम पहले के वीडियो में बता चुके हैं जिसकी link इस वीडियो के description में दी हुई है तो यह class के लिए हमने 3 चुन लिया और अब rank के लिए इसकी drop down list से हम चुन लेंगे second क्योंकि हमको second rank वाले student का नाम और marks पता करने हैं तो यह class हो गई third table number की याने 11 और यह हो गई second rank अब पहले नाम जानने के लिए हम यहाँ पर formula type करते हैं equal to का निशान लगाएंगे और type करेंगे we look up यह यहाँ पर देखिए initials type करते से ही यह formula यहाँ पर दिख रहा है double click करके इसको ले लेंगे यहाँ पर पहला argument है look up value जिसका मतलब हम पूरे database में से कौन सी value के लिए particular data सर्च कर रहे हैं हम जानना चाहते हैं कि second rank पर कौन सा बच्चा है यानि उसका नाम जानना चाहते हैं तो इसके लिए हम rank के सामने वाले cell को जिसमें कि हमने drop down list से दो select किया था उस पर click करेंगे फिर हम लगाएंगे comma अब we look up formula का next argument है table array इसके लिए हम choose formula का उप्योग करेंगे तो यहाँ पर हम choose type करने के बाद bracket open करेंगे choose formula का पहला argument है index number इसमें हमें table का number देना होगा चूंकि हम 11th class के बच्चे का नाम जानना चाहते हैं और 11th class का जो data है वो table number 3 में है जो कि यहाँ पर class के सामने हमने click करके रखा है इसलिए हम इस cell को select कर लेंगे और फिर comma लगाएंगे comma लगाने के बाद next argument है value 1 और उसके बाद value 2, value 3 है याने अब हमको values चुनना है उसके लिए हम एक एक करके सभी tables को select करेंगे और यह जो हम table select कर रहे हैं वो यह जो rank students ने marks इत्यादी headings हैं उसके साथ select करेंगे यह हमने table 1 select की उसके बाद comma लगा के इसी तरह से second table select कर ली और बाकी की जो tables हैं उनको भी हम comma लगा करके select करते जाएंगे अब हम bracket close कर देंगे उसके बाद comma लगाएंगे comma लगाने के बाद we look up formula का next argument है column index number इसमें हमें table के उस column का number डालना है जिसमें से हमें student का नाम ढूणना है और जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि student का नाम जो है वो दूसरे column में है इसलिए यहाँ पर हम लिख रहे हैं to अब फिर comma लगाएंगे अब चूंकि हमें exact match चाहिए तो उसके लिए हम zero type कर देंगे अब bracket close करके enter press करेंगे यह देखिए यहाँ पर हमें answer मिल गया है तो 11th class में second rank पर कृती नाम की student है अब हम यह जानना चाहते हैं कि इसको कितने प्रतिशत अंक मिले हैं उसके लिए अब हम यहाँ पर फिर से vlookup formula टाइप करते हैं equal to का sign लगा करके type करेंगे vlookup initials आते ही यहाँ पर यह formula का suggestion आया है double click करके इसको ले लेंगे पहले argument के लिए यानि lookup value के लिए फिर से हम rank के सामने वाला cell select करेंगे comma लगाएंगे इसके बाद हम choose formula टाइप करेंगे index number के लिए class के सामने वाला cell select करेंगे comma लगाने के बाद values के लिए एक एक करके सभी tables को हम फिर से select कर लेंगे हर table को select करने के बाद comma लगाते जाएंगे यह हमने चारू table select कर ली अब bracket close कर देंगे फिर comma लगाने के बाद हमको column index number डालना है अब चुकि हम student के marks पता करना चाहते हैं और marks जो है वो तीसरे number के column में है तो हम यहाँ पर 3 type करेंगे और फिर comma लगाकर exact match ढूनने के लिए 0 type करेंगे और bracket close करके enter press कर देंगे तो यह देखिए यहाँ पर हमें कृती के marks भी पता चल गए हैं यह 76% marks हैं अब यदि हम class या rank बदलते हैं तो उसके अनुसार यहाँ पर student का नाम और उसने जो marks प्राप्त किये हैं वो भी बदल जाएंगे जैसे हम मान लीजिए 9th class के किसी student के बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ से हमने class बदल दी यह देखिए जैसे हमने class बदली यहाँ पर हमने 1 चूस किया मतलब की table number 1 यानि 9th class जैसे हमने चूस की तो यहाँ पर देखिए student का नाम और उसके marks चेंज हो गए है अगर हम rank चेंज करते हैं second की बजाए हम first rank के student के बारे में पता करना चाहते हैं तो यह हमने rank चेंज कर दी यह देखिए जैसे rank चेंज की वापस से student का नाम और उसके marks यहाँ पर आ गए array किसी एक cell पर काम न करते हुए पुरी range पर काम करता है यह यह भी कहा जा सकता है कि यह multiple ranges पर काम करता है हम array की सहयता से एक ही समय में एक साथ कई सारे calculations कर सकते हैं यहाँ हम आपको एक जरूरी बात बता देए कि array की सहयता से किसी भी फॉर्मुले को एडवांस बनाया जा सकता है ताकि वो फॉर्मुला और अच्छे से काम कर सके चलिए आपको उधारन दे करके समझा देते हैं यहाँ पर हमने एक Electronics Showroom की नवंबर महिने की सेल्स का डेटा लिया है इस टीबल में लिखा है कि नवंबर महिने में कौनसे Electronic Item की कितनी बिक्री हुई जैसे कि LG TV पाँच बिक्री है और एक TV की जो कीमत है वो है 33,000 रुपए अब यदि हमें ये जानना हो कि नवंबर महिने में टोटल सेल कितने की हुई है तो पहले हमें इन सभी प्रड़क्ट्स की सेल्स प्राइस निकाल करके और फिर उनका सम करना होगा अब चुकि यहाँ पर एक LG TV की जो कीमत है वो है 33,000 रुपए तो पाँच TV की प्राइस जानने के लिए एक TV के प्राइस को पाँच से मल्टिप्लाई करना होगा उसके लिए यहाँ पर हम इक्वल टू का साइन लगा करके नमबर ओफ प्राइस प्राइस वाले कॉलम में से 5 को सेल्ट करेंगे उसके बाद multiplication का sign लगा करके price of product per unit वाले कॉलम में से TV की price को select करेंगे और enterprise कर देंगे यह देखिए 5 LG TV की price हमें यहाँ पर मिल गई है इसी तरह से हमें अलग-अलग products की total cell कितनी हुई है वो यहाँ पर निकाल लेना है उसके लिए या तो आप individually subject का formula लगाओ या फिर हम इसी formula को नीचे तक drag करके copy कर लेते हैं तो यह हमको बाकी जितने भी products हैं उन सभी की total sales price मिल गई है अब इन सारे products को auto sum की साहता से add करके हम यह पता कर लेते हैं कि grand total क्या है यानि November में total कितने रुपए की sell हुई है तो यह जैसे हमने auto sum किया यहाँ पर grand total कितना हुआ है वो आ गया है यह देखिए November महिने में सारे products की मिला करके total sales price जो है वो हमको यहाँ पर मिल गई है अब यह प्रक्रिया काफी लंबी है इसमें पहले एक-एक product की total sales price निकालें फिर उनको add करके पूरे महिने की total sales price पता करना पड़ती है array function इस तरह की लंबी process को आसान बनाने के लिए उप्योग में लाया जाता है चलिए देखते हैं कि इनी products के लिए हम array function को किस तरह से use कर सकते हैं असल में MS Excel में array नाम का कोई formula नहीं है किसी भी formula को array में convert करने के लिए control shift और enter प्रेस किया जाता है अब चूंकि हम इन सभी products की total sales price पता करना चाहते हैं तो हम sum formula से शिरुवात करेंगे equal to का sign लगा कर type करेंगे sum यहाँ पर हमें formula दिख रहा है double click करके इसको यहाँ से ले लेंगे अब हमें चाहिए number one तो उसके लिए हम number of product sold वाली जो पूरी range है इसको select कर लेंगे यह हमने पूरी range select कर ली अब इस पूरी range को price के साथ multiply करने के लिए multiplication का निशान लगाएंगे और उसके बाद price of product पर unit वाली जो पूरी range है इसको select करेंगे अब bracket close करके इस formula को array में convert करने के लिए हम control shift और enter keys को एक साथ press करेंगे यह देखे यहाँ पर भी हमें products की sales का वो ही price मिला है जो पहले पूरी लंबी प्रक्रिया से गुजरने के बाद मिला था अब हम आपको बता दें कि ये कैसे हुआ दरसल sum formula multiple range के साथ काम नहीं कर पाता है अब यहाँ पर हम वापस से sum formula लगा कर देखते हैं कि अगर हम उसको array में convert नहीं करेंगे तो result क्या आएगा equal to का sign लगा करके type करेंगे sum यहाँ से हमने ये formula लिया अब सबसे पहले हम number of product sold वाली जो range है उसको select करेंगे और उसके बाद multiplication का निशान लगा करके per unit जो product की price है इस वाली range को पूरी को select कर लेंगे और bracket close करके enter press करेंगे देखिए यहाँ पर हमने single cell या single range select करने की बज़ाए multiple range select की है यानि हमने दो ranges को select करके उन्हें multiply किया है और sum formula multiple range यानि एक से ज्यादा range पर काम नहीं करता है इसलिए यहाँ हमें value error प्राप्त हुई है अब हम देखते हैं कि यहाँ पर जो हमने formula लगाया था यह जो पूरा formula है इसको जब हमने error में convert किया तो यहाँ पर यह control shift enter keys प्रेस करने से यह curly brackets आ गये पूरा की पूरा formula curly brackets के अंदर आ गया है इसलिए हमारा यहाँ पर सही result आया जबकि यहाँ पर जब हमने formula लगाया तो यह जो sum formula है वो curly brackets के अंदर नहीं है और इस कारण से यह जो हमको result मिला है वो एक error है अब हम वापस यहाँ पर आकर के अगर यह curly brackets लगा दें तो हमारा result हमको मिल जाएगा उसके लिए यहाँ पर हमको ctrl, shift और enter कीज को एक साथ प्रेस करना है तो यह देखिए वापस हमारा result आ गया है क्योंकि ctrl, shift और enter कीज को एक साथ प्रेस करने से यह जो formula है वो array में convert हो गया और आप देखिए यह जो formula है इसमें भी शुरू में और आखिर में curly brackets लग गए है तो इस तरह से आप array function का उप्योग करके लंबी calculations को आसान बना सकते हैं हम आपको array function का उप्योग करके किसी table को transpose करना पताएंगे transpose function table की rows को columns में और columns को rows में convert कर देता है आए देखते हैं कैसे इस table को transpose करने के लिए पूरी table को select करके ctrl c press करके copy कर ले फिर जहां उस table को paste करना है उस cell में click करके उपर दिखाई दे रहे options में से paste option के drop down arrow पर click करें अब यहाँ पर open हुई list में से paste special पर click करें यहाँ पर दिखाई दे रहे transpose option को select करें अब ओके पर click कर दें यह देखिए ओके पर click करते ही जो rows थी वो columns में और जो columns थे वो rows में convert हो गए है यहाँ पर हमको पूरी headings दिखाई दें इसके लिए हम इसे select करके wrap text कर देते हैं यह देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह जो headings थे जो कि अभी हमें column में दिखाई दे रहे हैं वो पहले rows में लिखे हुए थे और यह जो values columns में लिखी हुई थी वो अब rows में आ गई हैं पर यह जो process अभी हमने देखी उसका एक drawback यह है कि यदि हम original data में कुछ भी changes करते हैं तो वो changes इस transpose की गई table में नहीं होंगे जैसे कि हमने oppo smartphone यह जो product का नाम है इसमें से smart हटा दिया अब enter press करेंगे अब यह हो गया है oppo phone पर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह जो transpose की हुई table है इसमें अभी भी oppo smartphone लिखा हुआ ही दिख रहा है तो इस problem को solve करने के लिए transpose formula को array function के साथ उपयोग करेंगे यहाँ पर हम वापस से इस table को transpose करेंगे array के साथ उसके लिए पहले हम यह चेक कर लेते हैं कि इस table में कितने rows और कितने columns हैं यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इसमें 12 rows हैं और 4 columns हैं तो हमें transpose formula उपयोग करने के लिए इसके विपरीद 4 rows और 12 columns select करना होंगे यह हमने 4 rows और 12 columns select कर लिए हैं और अब हम यहाँ पर formula टाइप करेंगे पहले cell में यहाँ पर हमको cursor दिखाई दे रहा है यहाँ पर हम formula टाइप करेंगे equal to और उसके बाद टाइप करेंगे transpose यह देखिए यहाँ दिख गया है इस पर double click करके इसको ले लेंगे और अब हमें वापस से इस table को heading सहीच select करना है यह हमने इसको select किया अब bracket close करेंगे और इसके बाद इसे array function में convert करने के लिए Ctrl, Shift और Enter प्रेस करेंगे यह देखिए यहाँ पर transpose किया हुआ table मिल गया है और यहाँ पर formula बार में आप देख सकते हैं कि transpose formula पर array function लगाने से transpose formula के शुरू में और आखिर में curly brackets लग गए है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी original table में जो columns थे वो यहाँ पर rows में convert हो गए हैं और जो rows थी वो columns में convert हो गई हैं पर यहाँ पर एक गड़बर दिखाई दे रही है कि जो हमारा सबसे उपर वाला title है जो merged cell में लिखा हुआ था वो यहाँ पर केवल एक cell में लिखा हुआ हमने अगर array function लगा दिया है तो उसके बाद उस result में कोई भी change नहीं किया जा सकता तो इसके लिए हम यह जो title वाली merged cell है इसको छोड़ करके बाकी की table को select कर लेंगे और इसको हम बाद में अलग से copy कर लेंगे यह हम एक पार फिर से इस table को transpose करके देखते हैं इसको हमने यहां से हटा दिया अब चूंकि हम सबसे उपर वाली जो cell है जिसमें main heading के उसको छोड़ रहे हैं तो हमारे पास नीचे जो हैं वो अब 11 रोज बशती है यहाँ पर भी हम एक column छोड़ रहे हैं जहां कि हम main heading को लि 11 columns select करेंगे और वापस से formula लगाएंगे equal to transpose अब main heading छोड़ करके बाकी की table को हम select कर लेंगे bracket close करेंगे और इसको array function में convert करने के लिए control shift enter press करेंगे यह देखिए यह पूरी जो table है जो हमने select की थी वो यहाँ पर transpose हो गई है अब हमको जो सबसे उपर वाली heading चाहिए उसको हम अलग से copy करके और यहाँ पर जो हमने एक column छोड़ा है वहाँ पर paste कर देंगे अब चुकि हमने इसको अलग से copy किया है तो अब हम इसको merge and center कर सकते हैं इसी के साथ यहाँ पर यह जो transpose की हुई table है उसमें formatting original table जैसी नहीं है तो हम इसकी formatting भी अलग से कर दे रहे हैं यह देखिए यहाँ पर हमने इसकी formatting कर ली है और अब यदि हम उपर वाली जो table है उसमें कोई changes करेंगे तो वो transpose की हुई table में अपने आप हो जाएंगे उदारन के लिए यहाँ पर जो lg tv लिखा हुआ है इसमें से हम lg हटा देते हैं अब देखिए यहाँ से हमने lg हटा दिया है जैसे ही हम enterprise करेंगे तो वो यहाँ से जो हमरी transpose की हुई table है वहाँ से भी हट जाएगा आज हम max formula को array function की तरह उपयोग करेंगे आएए देखते हैं कि यह कैसे किया जाता है यहाँ पर हमारे पास एक car showroom में काम कर रहे employees की साल 2018 में की गई car sales का data है इस table में employees का नाम उन्हें जितनी कारें बेचने का target दिया गया था वो value और जितनी कारें उन्होंने actually sales की यानी achieved sales की value लिखी हुई है यहाँ पर सभी employees की target sales value एक जैसी ही है पर उनकी जो achieved sales value है यानी उन्होंने असल में जितनी कारें बेची हैं उनकी संख्या अलग-अलग है अब इस data में ये तो दिखाई दे रहा है कि सभी employees ने उनको जो target sales मिली थी उससे ज्यादा sales की है पर कितनी ज्यादा sales की है और इन में से भी सबसे ज्यादा कितनी sales हुई है वो value यहाँ पर नहीं लिखी है यानि हमें वो cell calculate करनी है जो target पूरा होने के बाद extra हुई है तो उसको हम calculate कर लेते हैं उसके लिए यहाँ पर equal to का sign लगा कर achieved cells वाला excel select करेंगे इसके बाद minus का sign लगा कर target cells वाला cell select करेंगे और enterprise कर देंगे यह देखिए हमें एक employee की target अचीव करने के बाद extra cell कितनी हुई है वो value पता चल गई है अब बाकी employees ने भी जो extra cell की है उसको पता करने के लिए इस formula को हम नीचे तक copy करने के लिए drag कर लेते हैं तो यह देखिए बाकी employees ने जो extra cell की है वो भी हमको पता चल गई है अब हमें ये जानना है कि ये जो extra cell हुई है इन में से सबसे ज्यादा extra cell कितनी कारों की हुई है maximum extra cell निकालने के लिए यहाँ पर हम max formula का उप्योग करेंगे उसके लिए यहाँ पर equal to का sign लगा कर लिखेंगे max यह देखिए यहाँ पर यह formula नजर आ रहा है डबल क्लिक करके इसको ले लेंगे फिर हमने achieved cells और target cells का जो difference निकाला है यानि target पूरा होने के बाद जो extra cell हुई है यह वाला जो column है इसकी पूरी range को हम select कर लेंगे bracket close करेंगे और इसके बाद enter press करेंगे यह देखे तारगेट पूरा होने के बाद जो extra cell हुई उसमें से maximum cell कितनी कारों की हुई वो हमको पता चल गया है अब जैसा कि अभी आपने देखा कि यह process काफी लंबी है हमने target पूरा होने पर extra हुई cell पता करने के लिए पहले achieved cells और target cells का difference निकाला फिर max formula का उप्योग करके maximum extra cell निकाली तो क्यों न array function का उप्योग करके इस process को छोटा कर दें चलिए देखते हैं कि यह कैसे करेंगे यहाँ से हम यह value हटा देते हैं और अब चूंकि हमको यह काम directly करना है तो हमको यह जो difference हमने निकाला है उसकी जरुरत नहीं है हम इस column को हटा देते हैं यह देखिए यहाँ से हमने extra cell वाला जो column था वो हटा दिया है ऐसा हमने इसलिए किया क्योंकि अब हम array function का उप्योग करके directly पता करेंगे कि maximum extra cell कितनी हुई है उसके लिए यहाँ पर equal to का sign लगा कर max लिखेंगे अब achieved cells वाले column की सभी values को select करेंगे फिर minus का sign लगा करके target cells वाले column की values की range को select करेंगे फिर bracket close करेंगे अब यहाँ पर हमको enter press नहीं करना है क्योंकि हम max formula को array function में बदलना चाह रहे हैं तो उसके लिए हमें control shift और enter keys को एक साथ प्रेस करना होगा यह देखिए यहाँ पर हमें वही संक्या मिल गई है जो इस वीडियो में हमने पहले लंबी प्रक्रिया द्वारा निकाली थी और आप देख सकते हैं कि उपर formula बार में max formula के आसपास यह curly brackets लग गए हैं इसका मतलब यह कि max formula array function की तरह काम कर रहा है Vlookup formula का उप्योग करके आप किसी बड़े database में से एक विशेश value को ढून सकते हैं पर यदि आपको एक ही समय में एक से ज्यादा values ढूननी हों तो Vlookup formula को array function में बदला जा सकता है चलिए आपको एक उदारण देखर समझा देते हैं यहाँ पर हमने एक stationary shop की sales का data लिया है जिसमें employees का नाम उन्होंने कौन सा product बेचा है कितना बेचा है और कब बेचा है यह सब लिखा हुआ है अब यदि यह check करना है कि किसी particular employee जिसका नाम कार्तिक है उसने कौन सा product कितना और कब बेचा है तो इतने बड़े database में से manually check करने की बज़ाए Vlookup function की सहायता से यह check किया जा सकता है क्यूंकि इतने बड़े database में से इसे manually check करना काफी ज्यादा समय लेगा चलिए तो हम Vlookup formula लगाते हैं यह देखिए यहाँ पर हमको Vlookup formula लगाना है और जैसा कि हमने आपको बताया था कि यह जो कार्तिक नाम का employee है उसने कौन सा product कितना और कब बेचा है यह हम पूरी जानकारी चाहते हैं तो इसके लिए यहाँ पर हमने name of employee लिख दिया है अब हमको item sold पता करना है यहाँ पर हम Vlookup formula लगाएंगे उसके लिए equal to का sign लगा करके type करेंगे Vlookup यह देखिए यहाँ पर नीचे दिखाई दे रहा है डबल क्लिक करके ही से इसको ले लेंगे यहाँ पर आप Vlookup function का syntax देख सकते हैं इसमें पहला argument है lookup value मतलब हम इस पूरे database में से कौन सी value के लिए data सर्च कर रहे हैं यहाँ पर हम कार्तिक नाम के employee की cells details देखना चाह रहे हैं तो यह name of employee heading के नीचे वाले cell पर जहाँ वो नाम लिखा हुआ है उस पर क्लिक करेंगे कौमा लगाने के बाद second argument table array है इसके लिए हम इस पूरी table को select करेंगे क्योंकि इसी table से हमें data search करना है तो यह heading छोड़ करके हमारी जो पूरी table है इसको हम select कर लेंगे अब कौमा लगाएंगे अगला जो argument है वो है column index number इसमें हमें उस column का number डालना है जहां से data चाहिए यानि item sold by him वाला column जो की second column है तो यहां पर हम डाल देंगे two अब फिर कौमा लगाएंगे फिर exact match के लिए false type करेंगे और उसके बाद bracket close करके enter press करेंगे यह देखिए selected employee ने कौन सा product बेचा है वो यहां पर आ गया है अब हम यह देखना चाहते हैं कि इस employee ने यह item कितना और कब बेचा तो उसके लिए यदि हम इस formula को drag करके आगे वाले sales में copy करते हैं तो यह गलट data शो करेगा इसलिए हम VLOOKUP को direct copy नहीं कर सकते तो हमारे पास दो options हैं या तो हम दो बार VLOOKUP formula लगाएं एक बार quantity जानने के लिए और दूसरी बार cell date जानने के लिए या फिर VLOOKUP को array function में convert करेंगे क्योंकि जब हम VLOOKUP को array में convert करेंगे तो उसकी साहता से हम एक साथ कई columns से value search कर सकते हैं चलिए देखते हैं ये कैसे किया जाता है उसके लिए ये जो details यहाँ पर दी हुई है हम इनको हटा देते हैं अब formula type करने से पहले हम सभी cells को select करेंगे जिसके लिए हम value search करना चाहे हैं मतलब item sold by him quantity of item sold और cell date के नीचे वाले cells को हम select कर लेंगे अब equal to का sign लगा करके VLOOKUP type करेंगे जैसे हम type करना शुरू करेंगे यहाँ पर यह हमको दिखाई देगा यही से double click करके से ले लें bracket के अंदर पहला argument है look up value तो उसके लिए हम name of employee के नीचे वाले cell पर click करेंगे जिसमें हमने employee का नाम लिख रखा है comma लगाने के बाद second argument है table array इसके लिए हम इस पूरी table को फिर से select कर लेंगे क्योंकि हमको data इसी table में से search करना है heading छोड़ करके हमने बाकी पूरी table को select कर लिया है अब कॉमा लगाएंगे इसके बाद third argument है column index number अब चूंकि हमें database में से एक साथ तीन values ढूननी है जो की item sold by him quantity of item sold और sell date है तो curly bracket के अंतरगत इनका column number लिखेंगे तो यहाँ पहले हमने लगाया curly bracket और अब ये सारे column numbers हम लिख देंगे तो ये है column 2 3 और 4 कॉमा लगाके हम इसको लिखेंगे 2,3,4 और अब curly brackets को हम बंद कर देंगे फिर से कॉमा लगाएंगे और फिर exact match ढूनने के लिए हम type करेंगे false अब bracket close कर देंगे और इस VLOOKUP formula को array में convert करने के लिए हम control, shift और enter keys को एक साथ press करेंगे यह देखिए यहाँ पर यह तीनो details हमको एक साथ मिल गई है यहाँ पर यह जो date का format है वो सही नहीं है वो हमें बदलना पड़ेगा क्यूंकि MS Excel by default general format यूज करता है तो हम इसको date format में convert कर देते हैं तो इस तरह से हम एक ही बार में किसी बड़े database में से एक साथ multiple column से value search कर सकते हैं अब यदी हम यहाँ पर नाम change करते हैं कार्तिक की जगह हमने ले लिया किशोर यह देखें जैसे ही हमने यहाँ पर type किया किशोर और enterprise किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किशोर से related data यहाँ पर आ गया है पर एक बात का ध्यान रखें यदी टेबल में look-up value repeat हो रही हो जैसे कि अगर टेबल में look-up value किशोर नाम repeat हो रहा हो तो यह formula पहली entry की ही details देगा दूसरे की नहीं किसी संपत्ति के मूल्य में किसी भी कारण से धीरे धीरे होने वाली स्थाई कमी को depreciation यानि अवमुल्यन कहते हैं उदारण के तौर पर हमने कोई mobile खरीदा जिसकी market price कुछ सालों बाद कम हो जाती है इसके कई कारण हो सकते हैं जैसे कि वर्तमान में mobile का मूल्य कम हो गया हो mobile में किसी कारण तूट-फूट हुई हो mobile बहुत ज्यादा उपयोग में लाया गया हो या फिर उसका model पुराना हो गया हो इत्यादी इस वीडियो में हम आपको DB formula का उपयोग करके एक निश्चत अवधी के लिए किसी संपत्ती या वस्तू का depreciation calculate करना बताएंगे जो fixed declining balance method पर आधारित है इस पद्धती में जो depreciation calculate होता है वो प्रतेक वर्ष के लिए एक ही निश्चतर से होता है और पहले वर्ष में तो depreciation खरीद मूल्य पर होता है पर अगले वर्षों के depreciation की calculation उनके पिछले वर्षों के depreciation को कम करने के बाद जो मुल्य शेश रहता है उस पर की जाती है इस formula से जो salvage value प्राप्त होती है वो हमारी वास्तविक salvage value के आसपास होती है चलिए ये हम आपको एक उधारण देकर समझा देते हैं मान लीजे हमने 5 साल पहले एक mobile phone खरीदा जिसकी कीमत 25,000 रुपए थी अब उसके market value घट करके 5000 हो गई है ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हमने 5 साल तक उसे उप्योग किया तो उसका मुल्य कम हो गया यानि depreciate हो गया चलिए अब हम DB formula के सहता से देखते हैं कि हर साल इस mobile की value कितनी कम हुई यहाँ पर हमने एक table बनाई है जिसमें हमने item के सामने लिखा है mobile जिसकी initial cost 25,000 रुपए थी जो कि 5 साल बाद घट करके 5000 रुपए हो गई इसका मतलब 5000 रुपए हुई salvage value और mobile का life period हुआ 5 साल जैसा कि आप जानते हैं हर formula equal to के sign के साथ शुरू होता है तो पहले हम type करेंगे equal to का sign उसके बाद type करेंगे db यह देखिए यहाँ पर यह suggestion आ गया है double click करके इसको हम यहीं से ले लेंगे अब यहाँ पर सबसे पहला argument है cost तो इसके लिए हम initial cost के सामने जो value लिखी हुई है उस पर click करेंगे अब हम comma लगाएंगे अब अगला argument है salvage value इसके लिए हम इस salvage value पर click करेंगे फिर से comma लगाएंगे और अब है life इसके लिए life period वाली जो value है उस पर click करेंगे अब चुकि mobile की initial cost, salvage value और life period fixed हैं यानी change नहीं होंगे तो इसके लिए हम इन तीनों values को fix कर देंगे और इसको fix करने के लिए हम इनको select करके F4 की press करेंगे यह देखिए यहां सारी values के सामने dollar का निशान लग गया है इसका मतलब यह values fixed हो गई है इन values को fix करने से जब हम formula को drag करके नीचे वाले cells में copy करेंगे तो यह सारी जो fixed values हैं यह नीचे भी same ही रहेंगी यह change नहीं होंगी अब हम फिर से कॉमा लगाएंगे इसके बाद अगला जो argument है वो है period यह जो period है इसमें जिस वर्ष के लिए हम depreciation निकाल रहे हैं वो वर्ष select करना होगा mobile खरीदने के बाद पहले वर्ष के लिए एक, दूसरे के लिए दो और इसी तरह आगे के वर्षों के लिए numbers चुनना होंगे इसलिए हम period को fix नहीं करेंगे ताकि जब हम formula को नीचे drag करके copy करेंगे तो जिस वर्ष का depreciation निकालना है वो वर्ष अपने आप select हो जाएगा यहाँ पर हम चुन रहे हैं 1 अब हम bracket close कर देंगे और enter press करेंगे यह देखिए पहले साल में mobile की value इतनी कम हुई है अब हम अगले चार वर्षों के लिए भी depreciation value निकाल लेते हैं उसके लिए पहले वर्ष की depreciation value पर click करके mouse को यहाँ corner पर रख करके नीचे drag कर देंगे यह formula copy हो गया और उसके साथ ही अगले सालों की भी depreciation value मिल गई है यहाँ पर यह decimal के बाद की जो digits हैं इसको हम कम कर देते हैं अब हम इन values को जोड़ करके देखते हैं कि total depreciation कितना हुआ इन सब को select करके हमने auto sum किया तो यह देखिए हमारा जो total depreciation है वो इतना हुआ है अब यह देखने के लिए कि जो हमने salvage value निकाली थी वो सही है या नहीं उसके लिए हम जो initial cost है उसमें से total depreciation value हमारी जो आई है उसको हम खटा देते हैं इसमें से हमने minus कर दिया इस value को तो यह देखिए यहाँ पर जो difference आया है वो लगभग 5000 रुपए का है इसका मतलब हमने यह जो depreciation value यहाँ पर निकाली वो सही है अब हम यह देखना चाहते हैं कि प्रतिवर्ष कितने प्रतिशत depreciation लगा तो उसके लिए equal to का sign लगा करके पहले साल जितना depreciation हुआ है उसको select करेंगे और उसमें हम भाग देंगे initial cost का यानि जो हमारा खरीद मुल्य था 25,000 रुपए उसका भाग दे करके हम percent का निशान लगाएंगे अब जैसे ही हम enterprise करेंगे तो यह देखिए यहाँ पर 27.5% यह हमारा result आया है इसका मतलब यह हुआ कि प्रतिवर्ष 27.5% depreciation लगा है चलिए अब हम यह confirm कर लेते हैं कि क्या हर साल यही depreciation लगा है या फिर हर वर्ष अलग-अलग percent के हिसाब से depreciation कटा है इसके लिए यहाँ पर हमने एक table बनाई है यहाँ पर है हमारा जो item है यानि mobile की initial cost 25,000 रुपए और यह है पहले साल के लिए rate of depreciation जो है 27.5% अब हमको depreciation amount पता करना है तो उसके लिए हम यहाँ formula लगाएंगे पहले equal to का sign टाइप करेंगे उसके बाद जो value है उसमें हम गुणा करेंगे rate of depreciation का और उसके बाद यहाँ पर हम percent का sign लगा देंगे और enter press करेंगे तो यह देखें depreciation amount आ गया 6875 रुपए अब हमको value after depreciation पता करना है जो की हमारी अगले साल की value होगी उसके लिए यहाँ पर पहले हम equal to का sign लगाएंगे उसके बाद हम value में से जो depreciation amount है उसको घटा देंगे तो यह हमने value select की उसके बाद minus का निशान लगा करके हम depreciation amount को select करेंगे और फिर enter press करेंगे तो यह देखिए depreciation कटने के बाद जो value आई है वो है 18,125 रुपए और depreciation के बाद यह जो value हमें मिली है अगले साल के लिए यह हमारी value बन जाएगी तो यह यहाँ पर आजाए इसके लिए हम equal to का निशान लगाएंगे इसको select कर लेंगे और enter press कर देंगे यह देखिए यहाँ पर यह value आगई है और अब हम इसको नीचे तक copy कर लेंगे यह सभी जगर जो formula हैं इसको सबको हम नीचे तक copy कर लेंगे और यहाँ पर decimal के बाद के जो numbers हैं उनको हम घटा देते हैं यह देखिए यहाँ पर अब हम देख सकते हैं कि जो rate of depreciation है वो पाचों साल के लिए same है और हम इसको जो depreciation amount है उसको total करके भी देख लेते हैं अब यहाँ पर देखिए यह जो depreciation amount आया है इसको पुरा total करने के बाद और पहले जो हमने depreciation amount निकाला था excel के formula की मदद से यह देखिए दोनों same है इसका मतलब यह हुआ कि हर साल के लिए जो rate of depreciation है वो same है वो 27.5% ही है तो manually भी अब हमने इसको confirm कर लिया सिनेरियो यानी परिद्रिश्य Excel हमें अलग-अलग परिद्रिश्य देखने की सुविधा प्रदान करता है असल में यह हमें बताता है कि अगर data में कोई बदलाव करें तो उसके अनुसार परिणाम पर क्या प्रभाव पड़ेगा आसान शब्दों में कहा जाए तो scenario manager डेटा के एक से अधिक versions को compare करने के लिए सबसे बहतर विकल्प है इसके साहता से एक से अधिक scenarios को एक ही worksheet पर save किया जा सकता है और समय आने पर अलग-अलग result देखने के लिए उनका comparison किया जा सकता है scenario manager द्वारा data का आखलन करके विभिन परिणामों के अधार पर लोगों को सही निर्णा लेने में मदद मिल सकती है चलिए एक उधारन देकर आपको समझा देते हैं कि Excel में scenario manager कैसे काम करता है मान लिजिए XYZ Tours and Travels एक टूरिंग कमपनी है और इसके किसी client ने कमपनी के agent को कहा कि मेरा budget 50-55,000 रुपए का है और उसके हिसाब से मुझे कोई अच्छे packages बताईए तो agent ने scenario manager का उप्योग करते हुए तीन packages बनाए वो किस तरह से बनाए वो आपको बता देते हैं नवंबर महिने का मुंबई का तीन रात और चार दिन का package है इसमें sightseeing के लिए 10,000 रुपए pick and drop के लिए 5,000 रुपए dinner, lunch, breakfast के लिए 15,000 रुपए hotel में stay के लिए 20,000 रुपए का budget है इस तरह से ये जो पूरा package है वो है 50,000 रुपए का अब जो दूसरे packages हैं उनका budget बढ़ भी सकता है और घड़ भी सकता है package में जो अलग-अलग facilities की cost है वो कितनी कम हो सकती है या कितनी बढ़ सकती है और उसके हिसाब से total budget पर क्या प्रभाव पड़ेगा ये देखने के लिए हम scenario create करते हैं scenario create करने के लिए हम data tab में जाकर के what if analysis option में जाएंगे और यहां से हम scenario manager पर click करेंगे यहां पर हम add option पर click करेंगे अब यहां सबसे पहले हमें scenario का नाम देना होगा अब चुकि जो हम scenario create कर रहे हैं वो हमारा दूसरा package है एक package हमने यहां पर बता दिया और अब हम दूसरा package create कर रहे हैं जो की goa का है तो यहां हमने इसको नाम दे दिया टूरिंग package for goa यह three nights और four days का package है scenario का नाम देने के बाद यहां changing cells वाले box में click करके पहले यह जो cell यहां पर selected है इसको हम हटा देंगे इसको हम यहां से थोड़ा इधर ले आते हैं अब यहां पर हम उन cells को select करेंगे जिन में हम बदलाव चाहते हैं इसके लिए हमको city से ले करके यह जो total budget वाली cell है जिसमें total budget लिखा हुआ है इनको select करना है अगर आपका data एक साथ हो तो आप उनको सीधे ड्रैक करके select कर सकते हैं चूंकि हमारे data में यह बीच में एक row खाली है इसलिए हम इसको control की press करके और फिर click करके बाकी जो भी cells हम को चाहिए उनको हम select कर रहे हैं यह हमने जो भी cells हमको चाहिए थी वो यहाँ पर select कर ली है यहाँ पर हमने यह जो values हैं इनके साथ-साथ जो heading हैं उन cells को भी select किया है ताकि packages का comparison करते समय हमको heading भी नजर आए और packages को compare करने में आसानी हो अब comment box में click करके यहाँ पर हम scenario का vivrant डालेंगे और comment डालने के बाद ok पर click कर देंगे ok पर click करते ही scenario values का dialogue box खुल जाएगा जिसमें हर changing cell के लिए एक अलग box होगा यहाँ पर हम अपने हिसाब से values को edit कर सकते हैं जैसे city जो है वो अब गोवा है तो हमने इसको कर दिया गोवा और अब मुंबई वाला जो package था उसकी facilities की value में मान लिजिए एक एक हजार की बढ़ोतरी हो गई है तो हम हर value में एक एक हजार रुपए बढ़ा देते हैं तो यह जो sightseeing का budget है इसको हमने दस हजार से बढ़ा कर कर दिया ग्यारह हजार पिक अप एंड ड्रॉप का जो budget है वो पाँच हजार से बढ़कर हो गया छे हजार रुपए दिनर, लंच और ब्रेकफरस्ट इसका budget पंद्रह हजार की जगह अब हो गया है इसका budget पंद्रह हजार की जगह अब हो गया है 21,000 अब हम मुखे पर क्लिक करेंगे यह देखिए यह हमारा पहला scenario create हो गया है अब चूंकि हमें दो scenarios बनाने हैं तो हम एक और scenario बनाने के लिए फिर से add पर क्लिक करेंगे यहाँ पर भी पहले हम scenario का नाम देंगे अब यह जो हमारा है वो third package है जो की लोनावला का है तो इसको हमने नाम दे दिया touring package for लोनावला अब यहाँ पर जो changing cells हैं जैसा हमने आपको पहले बताया था वापस से हम जिन भी values में हमको change करना है उनको select कर लेंगे अब यहाँ पर हम scenario का विवरेंट डाल देंगे comments वाले box में यह हमारा लोनावला package है November के लिए अब हम OK पर click करेंगे यह यहाँ पर scenario values वाला dialogue box आ गया है अब हमको जो भी values edit करना है वो हम edit कर देंगे सबसे पहले city इसको मुंबई की जगह हम कर देंगे लोनावला और इस third package के लिए जो हमारा पहला package था मुंबई वाला उसकी जो भी facilities हैं उसमें से हम एक हजार रुपए घटा देंगे जैसे side scene के लिए 10,000 की बजाए अब हम कर देंगे इसका budget 9,000 रुपए pick up and drop पाँच हजार की जगह हो जाएगा चार हजार दिनर लंच और ब्रेकफ़स्ट चौदा हजार स्टे इन होटेल उनीश हजार यह सारी facilities में हमने 11,000 रुपए घटा दिये हैं और अब हम OK पर क्लिक कर देंगे यह देखें यहां पर हमारा दूसरा scenario भी create हो गया है इस तरह से अब हमारे पास तीन packages हैं एक मुंबई का November मंत का package एक गोवा का package और एक लोनावला का package यह सभी November मंत के लिए हैं अब हम हमारे यह जो दोनों scenarios है यानि गोवा और लोनावला का जो package है इसको मुंबई package के साथ compare करना चाहते हैं और देखना चाहते हैं कि बजट पे क्या फरक पड़ेगा तो comparison को एक screen पर देखने के लिए अब हम summary पर click करेंगे budget वाली cell पर click करेंगे अब हम okay पर click करेंगे यह देखिए यहाँ पर scenario summary आ गई है current value में मुंबई वाले package की सभी facilities और सारी values यहाँ पर हैं साथ ही goa package और लोनावला package की भी सभी facilities और उनकी जो values हैं वो यहाँ पर दी हुई है इस summary से आसानी से packages का comparison किया जा सकता है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नौवेंबर मन्त का मुंबई का जो package है वो 6,000 का है गोवा का package चौपन हजार रुपय का है और लोनावला का जो package है वो 46,000 रुपय का है अब हम एक और scenario create करना चाहते हैं जिसमें की इनके साथ साथ मतलब यह जो नौवेंबर के तीन packages हैं इनके साथ December मन्त में जो मुंबई package की cost होगी वो भी यहाँ पर दिख जाए और इस summary के साथ merge हो जाए यहाँ पर हम आपको एक जरूरी बात बता दें कि जब भी हमारा data अलग-अलग sheets पर होता है तो उनके scenarios को compare करने के लिए हमें उन्हें merge करना पड़ता है जैसे कि यहाँ हमारे पास दूसरी sheet पर December मन्त के लिए भी 3 nights 4 days का एक package है मुंबई का इसके लिए हम scenario create कर लेते हैं scenario create करने के लिए जैसा कि हमने आपको पहले बताया था data tab में what if analysis पर जाएंगे यहाँ से हम scenario manager पर click करेंगे और यहाँ add पर click करके scenario को नाम दे देंगे मुंबई package for December अब changing cells वाले box में click करके यहाँ जो cell daily उसको clear कर देंगे और अब हम table से cells select करेंगे जिन जिन cells में हमको changes करना है उन cells को हम select कर लेंगे city तो मुंबई ही रहेगी इसलिए हम बाकी जो facilities वाली cells हैं उनको select कर रहे हैं यहाँ पर scenario का vivrant डाल देंगे और इसके बाद हम ok पर click कर देंगे यह यहाँ पर scenario values वाला dialogue box open हो गया है अब यहाँ पर हमें actually values में कोई change नहीं करना है क्योंकि यह December month के package की actual values हैं इसलिए हम ok पर click कर देंगे अब यह देखें यहाँ पर December month के लिए Mumbai के package का एक अलग scenario create हो गया है इस scenario को हमें November month के सभी scenarios के साथ compare करना है तो इसके लिए हमें इस scenario को उन scenarios के साथ merge करना पड़ेगा क्योंकि यह जो scenario है actually यह अलग sheet पर बना है इसको उन scenarios के साथ merge करने के लिए हम इस window को close कर देंगे और हम package one पर चलेंगे यहाँ से वापस हम what if analysis से scenario manager पर जाएंगे यहाँ पर यह दो scenarios जो हमने पहले बनाये थे वो दिख रहे हैं और अब हम merge पर click करेंगे अब यहाँ से हमने जिस भी sheet पर अभी नया scenario बनाया है उस sheet को हमको select करना होगा हमने package for month December वाली sheet पर नया scenario बनाया है तो हम इस पर click करेंगे और अब ok पर click कर देंगे यह देखे ok पर click करते ही December month का Mumbai package का जो नया scenario हमने बनाया था वो भी यहाँ पर आ गया है अब हम इन सभी scenarios को compare कर लेते हैं और यह comparison एक ही screen पर देखने के लिए हम summary पर click करेंगे result cells के लिए total budget वाली cell पर click करेंगे और फिर ok पर click करेंगे यह देखे यहाँ पर नई sheet पर scenario summary 2 के नाम से नई scenario summary आ गई है इसमें November month के यह तीनों packages है Mumbai, Goa और Lonaula के लिए और यहाँ पर अब December का जो Mumbai package है वो भी इसके अंदर जुड़ गया है और इन सब को आप एक साथ compare कर सकते हैं यहाँ से थोड़ा चोटा करके हम इसको देख सकते हैं यह देखिए यह November month के तीनों packages और यह इसमें December month का जो Mumbai का package जो हमने जोड़ा है यह सब अब एक साथ दिखाई दे रहे हैं अब अगर आपको किसी भी scenario में कोई change करना हो तो वो भी आप कर सकते हैं इसके लिए जिस भी sheet के scenario में आप बदलाव करना चाहते हैं उस sheet पर जाएं जैसे हम यह November month की sheet पर गए अब फिर what if analysis से scenario manager option पर जाएं यहाँ scenario manager वाली window में यहाँ पर आपके बनाए हुए scenarios की list दिखाई देगी इसमें से जिस भी scenario को आप change करना चाहते हैं उसे select करके edit पर click करें यह हमने लोनावला वाला जो touring package है इसका जो scenario है उसको select किया अब edit पर click करेंगे अब यदि आप scenario name में कोई change करना चाहते हैं तो यहाँ से वो कर सकते हैं या फिर अगर आप कोई comment बदलना चाहते हैं तो यहाँ से वो comment भी change कर सकते हैं और अगर आप इन values में कोई change करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले यहाँ पर ok पर click करें ok पर click करते ही यह scenario values वाली window open हो गई है अब इसमें से आप अगर values में कोई बदलाव करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं जैसे यहाँ पर हमने sightseeing का जो budget है वो जो 9,000 था उसको वापस बदल कर कर दिया 10,000 और भी कोई changes करना है तो वो करके हम ok पर click करेंगे अब अगर आप summary देखना चाहें तो आप summary पर click करके यहाँ पर result sales में result वाली जो cell है उसको चुने और फिर आप summary देख सकते हैं देखें यहाँ पर हमने sightseeing का budget जो 9,000 था उसको बढ़ा करके 1,000 रुपए वापस 10,000 कर दिया है तो यह जो हमारा budget था वो 46,000 का था यह अब बढ़कर के 47,000 हो गया है अब अगर आपको कोई scenario delete करना है तो आप वो भी कर सकते हैं यह वापस हम जी sheet पर हमने scenarios बनाये थे उस पर गए what if analysis पर जाकर हमने scenario manager select किया यहाँ देखिए यह तीनो scenarios नजर आ रहे हैं इसमें से जिस भी scenario को delete करना हो उसको select करके delete option पर click कर दें यह हमने December वाला जो scenario है उसको select किया और अब हम delete पर click करेंगे यह देखिए यहाँ से December मन्त वाला जो package था उसका जो scenario बनाया था वो delete हो गया है अब हमने जो भी changes किये हैं या scenario delete किया है उसका scenario summary पर क्या प्रभाव पड़ा वो देखने के लिए हम वापस summary पर click करेंगे result self select करेंगे और ok पर click कर देंगे यह देखिए December मन्त के मुंबई package का जो scenario था वो हट गया है हुआ हुआ है